खोलते, बंद करते देखा, फिर ईयरपीस खोलते देखा, और जब वो वापस उसकी चूड़ी चढ़ा रहा था तो पानी लेकर लेखू आ गया था। फिर फिर बस उसका काम खत्म। उसके फारिग होने के बाद अनिल नौकर से मुखातिब हुआ, तूने फोन चेक किया था? हाँ जी। लेखू बोला, उसके सामने चेक किया था, बढ़िया चल रहा था। पहले भी बढ़िया चल रहा था? साब, मिनट मिनट तो चेक नहीं किया था, हो सकता है बीच में बिगड़ गया हो या, जैसा सेठ जी ने बोला, रिसीवर क्रेडल से सरक गया हो। डॉकेट साइन किया था? डॉकेट। जो तू कहता है मैकेनिक ने आते ही तेरे को दिखाया था। Complaint docket. फोन ठीक हो जाए तो मैकेनिक लोग जिस पर सब्सक्राइबर से साइन कराते हैं और यह तस्दीक करते हैं कि फोन ठीक हो गया था, साइन किया था। नहीं। क्यों? उसने मेरे को साइन करने को बोला ही नहीं था। भूल गया होगा। करनानी बोला। तो लौट के आता। एहसान भुन भुनाया। क्या पता आए, अभी तो दिन चढ़ा है, क्या पता आए। फोन दिखा। अनिल एकाएक उठ खड़ा हुआ। लेखू उसे विशाल ड्राइंग रूम के दूसरे सिरे पर लेकर गया जहां की वाल कैबिनेट पर फोन रखा था। अनिल ने बेस यूनिट की तरफ फौरी तवज्जो दिए बिना पहले रिसीवर क्रेडल पर से उठाया और माउथपीस खोलने की कोशिश की, जो कि उससे न क्योंकि उसे खबर नहीं थी कि माउथपीस के भीतर लॉकिंग होती थी जिसे रिलीज करने का खास तरीका होता था जिसकी जानकारी प्रशिक्षित टेक्नीशियंस को ही होती थी। हार मानकर उसने ईयरपीस पर जोर आजमाइश की तो चूड़ी फौरन घूम गई। पूरी चूड़ियां घुमाकर उसने रिसीवर पर से ईयरपीस अलग किया और उसे कैबिनेट पर एक तरफ रखा। फिर उसकी पैनी निगाह खुले रिसीवर पर वहां पड़ी जहां से उसने ईयरपीस हटाया था। भीतर मिनिएचर ट्रांसमीटर मौजूद था। उसने एहसान को करीब बुलाया और ट्रांसमीटर दिखाया। मैकेनिक बोगस था। एहसान बड़बड़ाया। ये भी कोई पूछने की बात है। अनिल बोला, एक ही काम से आया, ट्रांसमीटर फिट करने। हाँ, ताकि फोन पर बात हो तो सुनी जा सके, ताकि सारे ड्राइंग रूम में क्या सारे पेंटहाउस में होती कोई भी बात सुनी जा सके। ओ, क्या बात है साईं लोगों? करनानी ने उच्च स्वर में पूछा, खुसर पुसर क्यों होने लगी?
अभी बोलते हैं, बाप। एहसान का स्वर मेजबान के लिए ऊँचा हुआ पोड़ीदार से मुखारिब होते वक्त पहले की तरह दब गया। सूर्या अपार्टमेंट्स और वहाँ की लैंडलाइन का हाल पता करके आ, पता करके आ कि क्या फर्जी मैकेनिक वहाँ भी पहुँचा था। मैं इधर ठहरता है, बरोबर? अनिल ने सहमति में सिर हिलाया। जल्दी लौटना, कूल कैब अभी भी नीचे ही है वेटिंग में। अनिल ने वक्त जाया न किया, तत्काल वो वहाँ से विदा हो गया। एहसान वापस करनानी के सामने आकर बैठा। क्या बात थी उधर? करनानी उत्सुक भाव से बोला, फोन में फिर कोई प्रॉब्लम? हाँ। एहसान संजीदगी से बोला। क्या? अभी मेरा जोड़ीदार वापस आके बोलता है। किधर गया? किधर से वापस आके बोलता है? वो बोलेगा ना, तब तक मेरी बात सुनो। बोलो। तुम्हारे को सोमवार की वारदात की खबर है। कालसेकर बोला ना। इस वास्ते मेरी बात सुनो, सोमवार की लूट के बाद अगली सुबह बोले कालसेकर से मिला था और उससे लूट की बाबत पूछताछ की थी। तो मशवरा किया था तो सोमवार रात की वारदात की उसने अनोखी थ्योरी पेश की थी। बोलता था रोकड़ा लूटने जैसी कोई वारदात हुई ही नहीं थी। जो दो भीड़ू कलेक्शन के लिए आए थे, रोकड़ा कब्जे में देखा तो उनकी नीयत बद हो गई। उन्होंने रोकड़ा खुद हजम कर लिया और खुद ही एक दूसरे को ठोका ताकि वो लूट की वारदात लगती। झूलेलाल, इतनी दूर की सोच ली। पिछली रात की वारदात की बाबत तुम इस लाइन पर कोई दावा खड़ा करना मानता है? तुम्हारे तीन आदमियों ने कलेक्शन का पचास लाख रुपया आपस में बांट लिया और लूट साबित करने के लिए खुद आपस में एक दूसरे को मार लगाई। हाँ। अरे, अभी तो तेरा साथी बोल के गया कि जो किया, पुलिस ने किया जो कि नकली थी। तेरा साथी अभी खुद बोला कि कलेक्टर्स के लीडर ने जो रात अकेला इधर घुसा था। अबरार बोगस। जो भी नाम था उसका, तेरा साथी बोलता था कि पुलिस के सामने उसने तेरे से ऊपर के साईं से बात की थी और वो मामला संभालने के लिए आधी रात को थाने भी पहुँचा था। बाप, या तो अबरार बोगस को वैसी काल के लिए मजबूर किया गया था या काल करने वाला अबरार बोगस था ही नहीं। कोई पुलिस नहीं थी, असली क्या नकली क्या, कोई पुलिस नहीं थी, खाली कहानी की माल खुद हजम कर जाने के लिए। तुम्हारे को जमती है ये स्टोरी?
वो तीनों मर तो नहीं गए। यही तो बोला न कि अस्पताल में है। अक्कल की बात ये होती, साईं, कि पहले उनसे सवाल करते और फिर मेरे से ये स्टोरी करते। ये स्टोरी तुम्हारे को मुमकिन जान पड़ती है। जब कालसेकर ने ये स्टोरी की थी तो वो तुम्हें कबूल हो गई थी? नहीं। तो मेरे को कैसे कबूल होगी? चंदे को लेकर कल जो भी ड्रिल हुई, वो बहुत खुफिया थी, किसी को उसकी कानों कान खबर नहीं हो सकती थी, फिर भी हुई, कैसे हुई? मेरे को क्या मालूम कैसे हुई? तुम्हारे मिस्टर बिग ने चंदा मांगा। मैंने देना मंजूर किया और जैसे हुक्म हुआ, वैसे दिया। इतना कर चकने के बाद मेरा कहीं कोई रोल नहीं था, आगे जो हुआ, वो तुम जानो। तभी अनिल विनायक लौट आया, दोनों की निगाह मिली तो अनिल ने चिंतित भाव से सहमति में सिर हिलाया, अनिल उसके पहलू में बैठ गया तो। एहसान फिर मेजबान की तरफ मुखातिब हुआ। कलेक्शन की बाबत खबर इधर से लीक हुई। फेंकता है, साईं। एहसान ने जोड़ीदार को इशारा किया। अनिल लाइन पर से फोन उठाकर वहां ले आया। उसने ईयरपीस की चूड़ियां उसे रिसीवर से अलग किया और भीतर मौजूद ट्रांसमीटर निकालकर घुमाकर करनानी को दिखाया। ये ट्रांसमीटर है, वो बोला जो अब साफ जाहिर है कि वो नकली टेलीफोन मैकेनिक यहाँ फोन में लगा कर गया, जहाँ ये ट्रांसमीटर हो, वहाँ ऐसे ही एक रिसीवर के जरिए इसके इर्द गिर्द आधा किलोमीटर तक की हर बात सुनी जा सकती है। सुनी गई है। एहसान बोला। झूलेलाल। करनानी के मुंह से निकला, इतना बड़ा फ्रॉड। माधव मेहता के साथ भी हुआ अनिल बोला, उसके लैंडलाइन फोन में भी ऐसा ही ट्रांसमीटर फिट पाया गया था और वो उसी फर्जी टेलीफोन मैकेनिक का कारनामा था जो पहले इसी नापाक काम के लिए आपके यहाँ आया था। यूं दुश्मनों को एहसान बोला कल रोकड़े की चंदे के रोकड़े की दो जगह से डिलीवरी की खबर लगी। उन्होंने हमारे कलेक्टर्स पर घात लगाई, शिवाजी चौक चैम्बर के रास्ते में उनको थाम कर रोकड़ा भी लूट लिया और तीनों कलेक्टर्स को बेतहाशा मार भी लगाई। मार क्यों?
बदला लेने के लिए। अनिल बोला, कभी उन दुश्मनों को शिवाजी चौक पर बेतहाशा मार पड़ी थी, उसका बदला लेने के लिए। इसका तो ये मतलब हुआ कि तुम लोगों को दुश्मन की खबर है, शिनाख्त अभी सिर्फ अंदाजा है। एहसान जल्दी से बोला, आखिर तो पता लगा ही लोगे। ये तो नहीं हो सकता न कि मिस्टर बिग की ऑर्गेनाइजेशन इतना भी न कर सके। देखेंगे। अभी मेरे को क्या हुक्म है? कुबेर भाई तुम्हारे से बात करना मांगता होएगा। करें, जहां बोलेंगे हाजिर हो जाऊंगा। माधव मेहता से भी। दोनों इकट्ठे हाजिर हो जाएंगे। मैं बोलेगा। एहसान उठ खड़ा हुआ, फोन का प्लग उसकी सॉकेट में वापस लगा लेना। दोनों वहां से रुखसत हुए। दो शक्तिशाली ट्रांसमीटर्स से साथ जो उनके किसी काम के नहीं थे क्योंकि वो नहीं जानते थे वो किस रिसीवर के साथ ट्यून्ड थे और रिसीवर का मुकाम कहाँ था। दो बजे के बाद कुबेर पुजारी शिवाजी चौक पहुंचा। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। उसने जिससे मिलना होता था उसे वो तलब करता था, लेकिन इस बार न सिर्फ वो खुद पहुंचा था, बिना खबर किए पहुंचा था, उसके साथ उससे एक कदम पीछे चलता उमर सुल्तान था। बॉस को आया देखकर अनिल विनायक और एहसान कुरला स्प्रिंग लगे गुड्डों की तरह उछलकर खड़े हुए। दोनों ने पुजारी का अभिवादन किया और मेज के पीछे से निकलकर मेज के सामने पहुंचे। कुबेर पुजारी खामोशी से एक एग्जीक्यूटिव चेयर पर बैठा। उसने उमर सुल्तान को इकलौती विजिटर्स चेयर पर बैठने का इशारा किया। अनिल और एहसान के लिए ये पर्याप्त इशारा था कि उनकी कोई खास खातिर होने वाली थी। स्टेबल का ग्लास नया मालूम होता है। पुजारी सहज भाव से बोला, सर। एहसान अदब से बोला, परसों फरियादी बन के एक दीवाना घुस आया, पद्मा तो कहती है नशे में भी था। दिन चढ़ते ही। अब क्या बोले सर, यहाँ हर तरह के लोग आते हैं। मेरा सवाल शीशे की बाबत था। उसी ने तोड़ा, जैसी मदद वो चाहता था उसे समझाया कि वो हम नहीं कर सकते थे। बात को समझने की जगह भड़क गया। यहाँ पड़ा पीतल का फूलदान उठाकर टेबल पर दे मारा, शीशा चूर चूर हो गया। सवाल किया, ऐसा क्यों किया? वो बोला, मन की भड़ास निकाली। फिर तुमने क्या किया? एहसान ने जवाब न दिया। उसने बेचैनी से पहलू बदला। फिर तुमने अपने मन की भड़ास निकाली। नो।
सर, वो वायलेंट हो सकता था इसलिए। उसे मार मार के अधमरा किया और यहाँ से बाहर फेंकवा दिया, राइट? सर, मैंने बोला न, वो वायलेंट हो सकता था, बोला, हो नहीं गया था। हो ही गया था, सर, फूलदान मार के शीशा तोड़ दिया, बोलता था फूलदान से मेरा मुँह तोड़ना माँगता था पर शीशा तोड़कर सब्र किया, अनिल से पूछिए। वो इस वक्त मैं किससे बात करता है? सॉरी, सर। दिनदहाड़े सरेरा चौक में पड़ा था, इतने बुरे हाल में कि उठ के खड़ा नहीं हो सकता था, इतना मारना था। सर, रात हमारे आदमियों को क्या कम मारा गया? अभी तक तीनों अस्पताल में हैं। वो जानते हैं वो किस कारोबार में है। अपने हर अंजाम के लिए तैयार रहना भी जानते हैं, कभी मरते हैं, कभी मारते हैं, ऐसा ही है ये कारोबारा क्या? हाँ हाँ। तुम्हारे आदमियों को फरियादी ने मारा था। नहीं। तो उसका हवाला किस लिए? फरियादी क्यों कर जिम्मेदार हुआ उनके बुरे अंजाम के लिए? एहसान खामोश रहा, उसने बेचैनी से पहलू बदला। कुम्हार का गुस्सा गधे पर, कभी सुनी है ये मसल? हाँ। समझ में आती है। हाँ। यानी अपने आदमियों की धुनाई का गुस्सा फरियादी को धुन कर उतारा। सर, वो बात नहीं। वो बात नहीं तो अपने आदमियों की धुनाई का हवाला क्यों दिया? एहसान से जवाब देते न बना। जिन लोगों ने हमारे आदमियों को धुना, तुम उनकी खोजक पर निकालकर उन्हें हमारे आदमियों से ज़्यादा धुनकर आए होते तो कोई बात थी? सर, वो अभी सुबह का तो वाकया है, सुबह ही तो हमें उसकी खब लगी। वक्त मिलेगा तो वो भी करके दिखाएँगे। कुछ नहीं कर पाओगे, सरकारी अफसर हो गए हो, कुर्सी तोड़ने की आदत पड़ गई है, इसलिए कुछ कर दिखाना कहाँ मुमकिन रहा है तुम्हारे लिए? सर, ऐसा नहीं है। तो कैसा है? जानते हो, समझते हो या भूल गए कि दो बार हमारे आदमियों पर वार हुआ, ऐसा नफीस वार हुआ जिसका तसव्वुर मुहाल है, कल को ऐसा वार मेरे पर हो सकता है, मैं किसी बुरे अंजाम तक पहुँच सकता हूँ, किसी बुरे अंजाम तक पहुँच सकते हैं। मिस्टर बिग वो भी? क्या पता लगता है? एहसान खामोश हो गया।
बहरहाल बात उस फरियादी की हो रही थी जिसे तुमने अधमरा करके यहाँ से बाहर फिंकवाया, वो यहाँ हमारे ट्रस्ट के ऑफिस के दरवाजे के आगे मर गया होता, पुलिस को अपना बयान दर्ज करा के मर गया होता तो फौजदारी भुगत लेते। सर, इतना नहीं माँ ठोका था। कैसे मालूम? तुम्हारे पास कोई पैमाना है नापने का कि कोई कितना ठुका था? एहसान से जवाब देते न बना, वो बार बार थूक निगलने लगा। बात लंबी चलेगी। पुजारी बोला, अपने लिए बाहर से कुर्सी लेकर आओ। वो अनिल की ओर घूमा, तुम भी। उस काम के लिए बॉस चाहता तो चपरासी को भी आदेश दे सकता था, लेकिन जाहिर था कि उसने जानबूझकर ऐसा नहीं किया था। अपने माथत पर अपनी नाखुशी जाहिर करने का ये भी एक तरीका था। दोनों कुर्सी उठा लाए, लेकिन बैठने का हुक्म जानबूझकर गैरमामूली देरी के बाद हुआ। बैठो, आखिर पुजारी बोला। दोनों उमर सुल्तान के बाजू में कुर्सी लगाकर बैठे। वो फरियादी, पुजारी बोला, जिसको ठोका। नाम मालूम? सर, मालूम तो था, खेद प्रकाश करता एहसान बोला, लेकिन लोकर। अनिल विनायक दबे स्वर में बोला, हनुमंतराव लोकर। ओके लोकर, तुम्हारे से बेताशा मार खाने के बाद वो कूपर कंपाउंड पहुंच गया, मालूम? एहसान चौंका, उसका सिर स्वयमेव इनकार में हिला। तो कैसे मालूम सर? फिर अनायास उसके मुंह से निकला, कैब ड्राइवर को बोला कूपर कंपाउंड जाने का, चपरासी ने उसे कैब में लादा था तो सुना था। ओ, लेकिन सर, वहां अब क्या रखा है? कुछ रखा ही होगा जो उस बुरे हाल में घर या अस्पताल जाने की जगह कर कंपाउंड जाने को तरजीह दी। क्यों गया वो वहां? क्या बोलूं सर, मेरे को तो कोई वजह सूझती नहीं। तुम्हारे को? उसने अनिल से पूछा। अनिल एकाएक सवाल पूछे जाने से गड़बड़ाया, जल्दी से उसने इनकार में सिर हिलाया। मेरे को मुतवातर शिकायतें मिली हैं कि पुजारी नाखुश लहजे से बोला, यहाँ आने वाले फरियादियों से गलत नाजायज व्यवहार होता है। फरियादी की कैसी भी हैसियत हो, चपरासी से लेकर खुद तुम्हारे तक कोई उससे अदब से पेश नहीं आता। सबको समझाया जा चुका है फरियादियों की हमारे लिए क्या अहमियत है, कैसे हमने अपने ट्रस्ट के किसी खास फायदे के लिए उनका इस्तेमाल करना है। किसी को डांट कर भगाया जाता है तो किसी को दुत्कार कर लोकर जैसे बदनसीबों को जानवर की तरह मार लगाकर।
सर एहसान बोला, ऐसा नहीं है। थोबड़ा बंद। पुजारी इतनी जोर से गरजा कि एहसान के जिस्म में सिर से पाव तक सिहरन दौड़ गई। जब बोलने को बोला जाए तब बोलने का, अभी मैं बात करता है क्या? जी सर। तुम्हें जवाब देने की जल्दी है तो मैं पूछता हूँ सवाल जो मैंने अभी कहा उसके बारे में क्या कहते हो? मैंने गलत कहा कि यहाँ फरियादियों से बदसलूकी होती है, उनके साथ हकारत से पेश आया जाता है, यूं जाहिर किया जाता है जैसे कोई फरियादी न हो, धर्मशाला के लिए चंदा मांगने वाला हो। मुश्किल से ही कोई फरियादी यहाँ से राजी जाता है। सर, इजाजत लेके बोलता हूँ, गुस्ताखी की माफी मांग के अर्ज करता हूँ, वाप ही का हुक्म है फरियादियों को डिस्करेज किया जाए, तमाम के तमाम को। तमाम को तो नहीं, फिर डिस्करेज कैसे करते हो? ऐसी बदसलूकी से पेश आकर कि उसकी दोबारा यहाँ कदम रखने की हिम्मत न हो। किसी को ट्रस्ट के मौजूदा निज़ाम से शिकायत हो, वो अपनी शिकायत को जुबान पर लाए तो यूं आपे से बाहर होकर दिखाते हो जैसे कोई दुश्मन सामने बैठा हो। फिर उसकी जुर्रत का अपने स्टाइल से उसको मजा चखाते हो। न नहीं नहीं सर, अब क्या बोलूं? नहीं बोलने का, अभी खामोश ही रहने का। वो उमर सुल्तान से बोला, रिसेप्शनिस्ट को बुला, चपरासी को बुला। ये काम बॉस घंटी बजाकर कर सकता था, लेकिन सुल्तान को हुक्म दिया। सुल्तान बाहर गया और वापस लौटा। रिसेप्शनिस्ट पद्मा और चपरासी झिझकते सकुचाते वहां पहुंचे। कुबेर पुजारी से उनका वास्ता पहली बार जो पड़ रहा था। तुम्हारा नाम पद्मा है, पुजारी बोला, और तुम्हारा? मम्मानक। चपरासी हकलाया। ठीक बोलो, साफ बोलो। मानक। मैं एक सवाल पूछूंगा जो तुम्हारे बारे में होगा, लेकिन जवाब तुमने नहीं देना, जवाब पद्मा देगी। तुम जवाब सुनोगे और उसकी तस्दीक करोगे या उससे इनकार करोगे, समझ गए? जी जी हाँ। तुम्हारे पद्मा की तरफ घूमा, साथ यही काम रिवर्स में होगा। वो तुम्हारी बाबत सवाल होगा, जवाब मानक देगा, समझ गई तुम भी? यस सर। पद्मा बोली। लंबी लंबी नहीं छोड़ने का, जा दुरुस्त है उसकी हामी भरने का, जो दुरुस्त नहीं है उसकी बाबत सफाइयां देने नहीं लग जाने का कि क्यों दुरुस्त नहीं है। ओके? Yes sir.
कोई भी होशियारी दिखाने की कोशिश की तो इसी वक्त डिसमिस की जाओगी, कोई और बड़ी सजा भी मिल सकती है। और बड़ी सजा। पद्मा मुश्किल से बोल पाई। जिसका हमारा ये ओहदेदार, उसने एहसान की तरफ इशारा किया, स्पेशलिस्ट है। पद्मा और भयभीत दिखाई देने लगी। एहसान ने बेचैनी से पहलू बदला, होठों पर जुबान फेरी। कोई फरियादी यहाँ आता है, पुजारी ने पद्मा से सवाल किया, तो क्या मानक उसके साथ अदब से पेश आता है? भयभीत भाव से उसने इनकार में सिर हिलाया, मुंडी नहीं हिलाने का, मुंह से जवाब देने का। नहीं। वेटिंग एरिया में उसे कुर्सी पेश करता है। नहीं। कोई पानी वानी पूछता है। नहीं। वो रुखसत होता है तो उसके लिए दरवाजा खोलता है। नहीं। पुजारी चौरासी की तरफ घूमा, अब पद्मा की बाबत सवाल है, लेकिन जवाब तेरे को देने का, बरोबर? चपरासी के तब तक होश उड़े हुए थे। मुंडी हिलाने पर उसने पद्मा को फटकार पड़ती देखी थी, इसलिए बड़ी मुश्किल से उसने हाँ मह से निकाली। फरियादी रिसेप्शन पर पहुंचता है तो पद्मा उसके साथ अदब से पेश आती, गुड मॉर्निंग सर बोलती है। How may I help you sir बोलती है। नहीं। फरियादी को फॉर्म देती है तो फॉर्म एक्सप्लेन करती है। नहीं। क्या करती है? जवाब देने से पहले उसने सहम कर पद्मा की तरफ देखा जो खुद सहमी हुई थी। क्या करती है? पुजारी ने सख्ती से अपना सवाल दोहराया। फॉर्म देती है और बोलती है, इधर नहीं खड़ा होने का, उधर जाकर भरो। कैसे बोलती है? अदब से? नहीं, डांट कर फटकार लगा करा। फॉर्म में कोई गलती हो तो फरियादी की खैर नहीं, उसकी गलती पर, नादानी पर बुरे से बुरा बोल बोलती है। सुना तुमने? पुजारी पद्मा से बोला। सर, जब हमें, पद्मा हिम्मत करके बोली, रिजवी साहब का हुक्म है कि अमूमन फरियादियों को डिस्करेज करना है तो डिस्करेज ऐसे करते हैं।
हमें हुक्म है, चपरासी ने भी हिम्मत की कि फरियादियों को ज्यादा भाव नहीं देने का, उनके साथ रुखाई से पेश आने का। ऐसा हुक्म है। हाँ जी। एहसान का या अनिल का? एहसान भाई का। पुजारी ने एहसान की तरफ देखा, क्या कहते हो? फिर पूछा। सर एहसान फंसे कंठ से बोला, कुछ कहने सुनने में कमी बेशी हुई लगती है। क्यों होने दी? जो कहना था साफ क्यों न कहा? कमी बेशी की गुंजाइश क्यों छोड़ी? एहसान से जवाब देते न बना। बाहर जाओ। पुजारी ने रिसेप्शनिस्ट और चपरासी को हुक्म दिया। फौरन दोनों वहां से हवा हुए। यहाँ का निजाम बिल्कुल ठीक नहीं चल रहा। पुजारी अब एहसान से मुखातिब था, और इसको बिगाड़ने वाले तुम हो, मैंने बहुत नोटिस लिया है तुम्हारा, उसके बाद ही यहाँ आया हूँ। पत्थरबाजी की वारदात से ही जाहिर हो गया था कि तुम्हारे बस का कुछ नहीं। क्यों हुई पत्थरबाजी की वारदात? क्योंकि करने वालों को तुम्हारी बमिजाजी का भरपूर मजा चखना पड़ा। उन्हें इतना जलील किया कि भड़क कर जो उन्हें अपने बस का लगा वो उन्होंने किया। चार जनों ने अपने मन की भड़ास यहाँ ऑफिस पर पत्थर बरसा कर निकाली। पता नहीं तुम्हारे दुत्कारे हुए कितने और थे जो तौहीन का गम खाकर खामोश बैठ गए। परसों की वारदात ही तुम्हारे चंगेजी मिजाज का काफी से ज्यादा सबूत है। सर, मैं क्या करता? वो शख्स वायलेंट हो उठा था, मेरे पर हमला करने वाला था। तोप से? जी। तोप थी उसके पास? एहसान के मुंह से बोल न फूटा। एक मामूली आदमी के हमले से तुम्हें खतरा था, जिसे तुमने रुई की तरह धुना तो अपने बचाव में जिससे उंगली न हिलाई गई, उससे तुम्हें खतरा था। कैसा खतरा था? तुम्हारा उतना बुरा हाल कर देता जितना तुमने उसका किया। सर, गुस्ताखी माफ, आप नाहक उसकी हिमायत कर रहे हैं। वो शख्स पहुंचते ही वायलेंट हो उठा था। नहीं सर, पहुंचते ही तो नहीं। आया ही भड़के मिजाज के साथ था। न नहीं तो बाद में क्यों भड़का? जवाब नदारद। नहीं सूझता जवाब।
कहते नहीं बनता कि तुमने भड़काया, उसे इतना जलील किया कि वो अपना आपा खो बैठा, लेकिन फिर भी उसने अपना गुस्सा शीशे पर उतारा, तुम्हारे पर न उतारा, फिर भी तुम्हारा दावा है कि वो तुम्हारे पर हमला करने वाला था, ऐसा हमला करने वाला था जिससे अपना बचाव करने के भी तुम नाकाबिल थे, तुम्हें अंदेशा था, बल्कि दहशत थी कि उसका हमला तुम्हें मार ही डालता। हमले से खौफ खाए तुम्हारे जोड़ीदार के भी ऐसे हाथ पांव फूल जाते कि वो तुम्हें बचा भी न पाता, ठीक? एहसान से जवाब देते न बना। भाईगिरी के जिस धंधे में हम हैं, उसके भी कुछ रूल होते हैं, कुछ पाबंदियां होती हैं। अंधी ताकत हाथ में आ जाए तो अंधे की तरह ही इस्तेमाल नहीं की जाती, हाथ में हथौड़ा आ जाए तो जो सामने पड़ जाए वही की। ऐसे मिजाज से काम करोगे तो कौन आएगा यहाँ? पहले फरियालियों की भीड़ हो रही थी, इतनी की रूल बनाना पड़ा कि एक दिन में पांच से ज्यादा नहीं, अब अक्सर पांच भी पूरे नहीं होते, आखिर क्या होगा? सारे जने बैठकर उन्हीं लोगों का इंतजार करोगे जिन्हें यहाँ से खुशामदीद की जगह फटकार हासिल होती थी, कोई नहीं आएगा, घर घर बुलाने जाओगे तो भी नहीं आएगा, जिनकी आस ही टूट गई, वो भला क्यों आएंगे? नतीजन ट्रस्ट के इस ऑफिस को जब ताला लगाने की नौबत आ जाएगी तो कौन जिम्मेदार होगा? एहसान ने बेचैनी से पहलू बदला। नहीं है जवाब तुम्हारे पास, मालूम मेरे को। खैर, अब लूट की उन दो वारदातों पर आओ जो कल और सोमवार को हुई, कैसे हुई? किसने अंजाम दिया? सर, अनिल कहता है। मैंने सवाल अनिल से किया। सर, उन वारदातों के लिए पत्थरबाज ही जिम्मेदार जान पड़ते हैं। पत्थरबाज, यानी कि यहां से खता खाकर भड़के हुए फरियाई? हाँ। पत्थरबाजी करके इस ऑफिस में तोड़फोड़ मचा के उन्होंने अपने मन की भड़ास निकाल तो ली थी। फिर किस लिए भड़के हुए थे? सर, वो चार ही तो नहीं थे। चार तो सामने आए थे जिन्होंने पत्थरबाजी का हौसला दिखाया था, उन जैसे और भी तो थे। थे? होंगे ही। यहाँ सब कारोबार अंदाजों से चलता है। एहसान को फिर चुप हो जाना पड़ा। तुम क्या कहते हो? पुजारी अनिल विनायक की ओर घूमा। इस बारे में तुम क्या कहते हो जिसका रौब तुम्हारे जोड़ीदार पर गालिब हो भी चुका है? अनिल विनायक ने डरते डरते अपनी थ्योरी बयान की।
क्या कहने? वो खामोश हुआ तो पुजारी व्यंग्यपूर्ण भाव से बोला, पत्थरबाजों ने यूनियन बना ली। चार से चालीस हो गए, चालीस से चार सौ हो गए और सरपरस्ती के लिए किसी ताकतवर अंडरवर्ल्ड डॉन के पास पहुँच गए। हाथी का मुकाबला करने लायक बनने के लिए चींटी ने दूसरे हाथी से मदद की अर्जी लगाई ताकि उसमें चींटी में दुश्मन हाथी के मुकाबले होने का हौसला और सलाहियात पैदा हो पाती। ये है तुम्हारी थ्योरी की समरी थी। अनिल ने फंसे कंठ से हाँ उचरी। सब बंडल। बकवास। ऐसी कोई यूनियन नहीं, ऐसे कोई पत्थरबाज नहीं, उनका ऐसा कोई मिजाज मंसूबा नहीं कि कल की और सोमवार की वारदातों को अंजाम देने का ख्याल करते। वो चार ही थे जो चार से चालीस क्या भी नहीं हुए थे। उन चार जनों ने जो किया था, इसलिए किया था कि यहाँ से हासिल बदसलूकी ने भड़काया था, न कि वो खुद भड़के थे। वो वन टाइम वेंचर थी, यहाँ पत्थर बरसा कर उनका गुस्सा उतर जाता, बात खत्म हो जाती, लेकिन तुमने उनको तुम्हारी ज़ुबान में मजा चखा कर बात को बढ़ा दिया, इतना बढ़ा दिया कि पुलिस को दखलंदाज होना पड़ा और उन्हें गिरफ्तार करके थाने ले जाना पड़ा। कोई कंप्लेंट न हुई, कोई केस न बना, इसलिए उन्हें छोड़ देना पड़ा। इतने पर वो किस्सा खत्म था। आगे उनकी बाबत लूट की दो वारदातों के बाद अनिल ने जो थ्योरी गढ़ी और तुमने जिसकी हामी भरी, वो सब बेबुनियाद है। उमर ने खुद इस बात की तस्दीक की है। तुम्हारी राय पर पत्थरबाजी की वारदात से एक हफ्ता और पीछे जाकर भी तस्दीक की है कि जैसी यूनियन का हौवा तुम लोगों ने खड़ा किया, उसका कोई वजूद नहीं। उन बिखरे हुए नाउम्मीद फरियादियों ने कोई गंठजोड़ खड़ा न किया जो ताकत बताने और हमारा माल लूट लेने लायक हौसलामंद होता। अब फाइनल बात यह है कि अनिल की थ्योरी बंडल है और अब मुकम्मल तौर से खारिज है। कोई ऐतराज? दोनों के सिर इनकार में हिले। गनीमत है, पुजारी आगे बढ़ा, अनिल की थ्योरी के हक में तुम दोनों ने उस पर्ची का हवाला न दिया जो वैगनार में हमारे पिटे हुए मोहरों पर नत्थी पाई गई थी और जो लूट के तमाम वाक़े को पत्थरबाजों की वारदात बताती थी। वो पर्ची फ्रॉड था, ब्लफ था जो ब्लेम पत्थरबाजों पर शिफ्ट करने के लिए खेला गया था। अनिल की पत्थरबाजों वाली थ्योरी से कौन वाकिफ था? दोनों एक दूसरे का मुँह देखने लगे। जवाब दो। पुजारी गुर्राया। हम दोनों के सिवा कोई नहीं। एहसान दबे स्वर में बोला। पक्की बात? हाँ, पर बाद में उमर भाई भी।
बाद में बाद में, मैं शुरुआती बात करता है। सॉरी। अभी बोलो, ये बात तुम दो जनों से बाहर कैसे गई? दोनों के पास जवाब नहीं था। मालूम करो। पुजारी सख्ती से बोला, मालूम करो किसी ने ये इतनी खुफिया बात, जो सिर्फ दो जनों के बीच थी, कैसे जानी और आगे कहाँ पहुंचाई। ये एक बड़ा काम होगा जो तुम करोगे, क्योंकि इससे ये बात भी जाहिर होगी कि कल और सोमवार की घात लगाकर हुई लूट के पीछे कौन लोग थे। आई बात समझ में पड़ा कुछ मगज में? दोनों समवेत स्वर में हाँ बोले। इस सिलसिले में अगर कूपर कंपाउंड की तरफ तवज्जो दोगे तो जल्दी कुछ कर गुजरोगे, और खरदार जो कहा कि अब वहां क्या रखा है। दोनों ने बेचैनी से पहलू बदला। तरस आता है मुझे तुम्हारी अक्ल पर कि ये मुद्दा मेरे उठाने से पहले तुम लोगों को कूपर कंपाउंड का ख्याल तक न आया। तुम्हारी जगह मैं होता तो सबसे पहले कूपर कंपाउंड के बारे में ही सोचता, भले ही नतीजा ये निकलता कि वहां की शह से कुछ हुआ होना मुमकिन नहीं था। तुम्हारी तो एक ही तोता रटंत है, वहां क्या रखा है? नहीं रखा, तस्दीक की कि वहां कुछ नहीं रखा। न नहीं, क्योंकि कूपर कंपाउंड का ख्याल ही न आया। ठीक? हाँ। उस जगह को भूल गए जहां से बखिया के और उसके एम्पायर के खिलाफ जंग लड़ी गई थी। उस जगह को अहमियत न दी जहां से कंपनी का नामोनिशान हमेशा के लिए मिटा देने वाली सुनामी उठी थी। शर्म आनी चाहिए, कोई कुछ न बोला। अब जो मैं कहने जा रहा हूँ उसकी तरफ खास तवज्जो दो, या तो मेरे कहे मुताबिक कूपर कंपाउंड की तरफ खास तवज्जो दो या पत्थरबाजों के अलावा कोई दुश्मन सुझाओ जिसने दो बार हमारा रोकड़ा लूटने की जुर्रत की। सर, आपकी हर बात दुरुस्त है, लेकिन मेरी अभी भी यही अर्ज है कि कूपर कंपाउंड में कुछ नहीं रखा। वहां की ताकत का धुरा पहले तुकाराम था जो मर गया, फिर सोहल था जो यकायक हमेशा के लिए मुंबई छोड़ गया, बाकी अब वहां क्या रखा है? जो चला जाए वह लौट तो सकता नहीं। ठीक। आपका मतलब है सोहल लौट आया होगा? नहीं, मेरा ये मतलब नहीं। मेरे पास ये बड़ा बोल बोलने की कोई बुनियाद नहीं कि सोहल लौट आया होगा, क्योंकि अंडरवर्ल्ड में ये बात पूरे एतबार और भरोसे से कही जाती है कि सोहल हमेशा के लिए मुंबई छोड़कर किसी नामालूम जगह चला गया था और उसके लौटने की न इधर कोई खबर है न जाती तौर पर मुझे उम्मीद है कि वो लौट आया होगा। ऐसे लौट आना होता, इतनी जल्दी लौट आना होता तो जाने की ही क्या जरूरत थी।
ये ऐलान करके जाने की क्या ज़रूरत थी कि एक बार का गया वो कभी लौट कर नहीं आएगा? वही तो। लेकिन अब जब तुम्हें एहसान, खास तौर से तुम्हें कूपर कंपाउंड की तरफ़ तवज्जो देने का हुक्म है तो सोहल की सूंघ लगती हो तो लगाने में कोई हर्ज है? नहीं। यूँ वहाँ सोहल की हाजिरी की नहीं तो गैर हाजिरी की तो तस्दीक होगी या वो भी नहीं होगी? वो वो तो होगी। मुझे मंजूर होगा वो नतीजा, अब कोई और मसला हो तो बोलो। और कोई नहीं। पक्की बात? हाँ। तो फिर मेरी सुनो, यहाँ की ड्यूटी के लिए तुम नाकाबिल ओहदेदार साबित हुए हो, इसलिए अभी इसी मिनट से तुम्हें यहाँ की ड्यूटी से आज़ाद किया जाता है। एहसान जैसे आसमान से गिरा, आप वो यूँ बोला जैसे जो सुना उस पर यकीन न आ रहा हो। मुझे यहाँ से हमेशा के लिए हटा रहे हैं। नहीं, एक घंटे बाद बहाल करने के लिए, या जास्ती है, एक घंटा। आधा घंटा करे मैं उसे। ससौरी। बात करता है हठेला। मैं क्या करूँगा? फील्ड वर्क करोगे, अभी इतने काम बताए तो हैं तुम्हें। अनिल मेरे साथ होगा न? नहीं। एहसान को और भी बड़ा झटका लगा। ये यहाँ पहले की तरह उमर सुल्तान के साथ काम करेगा। सर, हमारी जोड़ी बनी हुई है, हमेशा हमने एक साथ काम किया है। फील्ड में कुछ करके दिखाओ, जोड़ी फिर बन जाएगी। अनिल की जगह अनिल जैसा कोई साथ। अभी नहीं। कोई मदद? जो जरूरी समझोगे, हाजिर पाओगे। आपको बोलना होगा। सुल्तान को। ओ, सुल्तान को। ये उसके लिए और भी तौहीन की बात थी। पुजारी एकाएक उठ खड़ा हुआ। माथत भी फौरन उठे। पुजारी मेज के पीछे से निकलकर उनके करीब पहुंचा। जाने से पहले वो गंभीरता से बोला, एक आखिरी बात, एक पते की बात सबक के तौर पर कहना चाहता हूँ, अगरचे कि किसी के मिजाज में आए, ड्रामन को कभी कमजोर न समझो, कभी भाव न खाओ कि फला तुम्हारे सामने क्या चीज है, तुम तो बहुत ताकतवर हो, कुछ भी कर सकते हो, यही सोच बनाए खोगे तो अपने बुरे अंजाम तक, बल्कि आखिरी अंजाम तक जल्दी पहुंचोगे। वो घूमा और बाहर को बढ़ चला। सिर्फ सुल्तान उसके साथ चला।
पुजारी की आधे घंटे की विजिट ने एहसान को अंदर बाहर से हिला दिया था। सबसे बड़ा झटका उसे ये लगा था कि अब अनिल विनायक उसका जोड़ीदार नहीं रहने वाला था। पास्कल्स बार धारावी में एकरेजी के इलाके में था। उसकी एक खास तरह की क्लाइंटेल थी जिसकी वजह से आसपास से ही नहीं, फासले से भी ग्राहक वहां आते थे। मालिक पास्कल का ड्यूटी फ्री विस्की हासिल करने का कोई साधन था जिसकी वजह से उस जैसे मध्यम दर्जे के बारों के मुकाबले में वहां ड्रिंक्स रेट कम थे। दूसरे कॉलगर्ल्स की आमद पर वहां कोई पाबंदी नहीं थी, इसलिए लेट आवर्स में बार की रौनक और बढ़ जाती थी। पास्कल खुद इस बात पर घाघ की तरह निगाह रखता था कि वहां से ऑपरेट करने वाली लड़कियां डिसेंट हों, डिस्क्रीट हों और लिमिटेड हों। उस घड़ी शाम के साढ़े सात बजे थे जबकि विमल ने वहां कदम रखा। इरफान के सदके उसे पूर्व सूचना थी कि एहसान कुरला बार में मौजूद था। तब बैक अप के तौर पर इरफान और शोहाब दोनों उसके साथ थे, लेकिन उन्होंने विमल से पाँच मिनट बाद भीतर कदम रखना था। दोनों ने तस्दीक की थी कि एहसान कुरला उन्हें नहीं पहचानता था। उन्हें यकीन था वो दोनों कभी उसके रूबरू नहीं हुए थे। बार का हाल उस घड़ी भी मेहमानों से भरा हुआ था। विमल की सतर्क निगाह टेबल टू टेबल घूमी तो एक टेबल पर उसे एहसान दिखाई दिया जो उस घड़ी तीन जनों की सोबत में था और चारों का ड्रिंक्स पर जोर था। विमल के चेहरे पर तब फ्रेंच कट दाढ़ी मूछ थी, आंखों पर बड़े बड़े लेंसों वाला चश्मा और सिर पर चौड़े रिम वाला फैशनेबल हैट था। फासले से ही उसे दिखाई दे गया था कि एहसान की टेबल पर एक चेयर खाली थी, न होती तो बाजरिया वेटर उसे वहां चेयर का इंतजाम करना पड़ता। मेजों के बीच से गुजरता विमल वहां पहुंचा। बेतकल्लुफ वो खाली कुर्सी पर बैठ गया। मेरी हो कौन? एहसान का एक साथी बोला जो नीली जीन्स, काली टी शर्ट और टी शर्ट पर कॉलर वाली लाल चेक की कमीज पहने था जिसके आगे के सारे बटन खुले थे। दोस्त दोस्त इधर क्या करता है? अभी कुछ नहीं करता, कुछ करने दोगे तो करूंगा। सीट की फीस भरोगे? फीस? कैसी फीस? सबके लिए ड्रिंक ऑर्डर करोगे? जो बिल भरो समझ लो वो फीस। मंजूर पहले ही बोला, आते ही बोला।
ऑर्डर करेगा हसान मुंह बिगाड़ कर बोला, ड्रिंक लेगा और उठ के चल देगा। लाल कमीज ने संदिग्ध भाव से विमल को देखा। मैं एडवांस पेमेंट करता है। फिर क्या वांदा है? अभी वेटर आता है, ड्रिंक्स ऑर्डर करना, पेमेंट करना और फिर हमारे साथ चीयर्स बोलना। वो तो तुम बोल चुके। विमल ने सबके विस्की के गिलासों की तरफ इशारा किया। वांदा नहीं, दोस्त बोला न, दोस्त के साथ फिर बोलेंगे। ओके, हैट क्यों लगाए हैं? उतार के मेज पर रख। एटिकेट का सवाल है। दूसरा, शायद पढ़ा लिखा, साथी बोला, नहीं उतार सकता। विमल बोला, एटिकेट मेरे को मालूम पर मेरा पर्सनल प्रॉब्लम, इस वास्ते नहीं उतार सकता। What personal problem? नहीं बोल सकता। पर्सनल प्रॉब्लम गई तेल लेने। उसने एकाएक हैट के रिम को हाथ मारा तो हैट विमल के सिर से उतर कर नीचे फर्श पर जा गिरा। सबने देखा वो सिर से गंजा था। ईसा भाई विगवाला का बनाया गंजा विग विमल का आजमाया हुआ था, उससे उसे कभी धोखा नहीं हुआ था, कोई नहीं कह सकता था कि वो विग था। ओ सॉरी, पढ़ा लिखा बोला, अब मुझे क्या पता था। नहीं पता था तो नहीं पता था। विमल बोला, अब मालूम पड़ गया न। न, मेरे को हैट क्यों नहीं उतारने का था। सॉरी, पहन ले यार। अभी अच्छी तरह मेरे गंजेपन का मजाक उड़ा लो, फिर पहन लेता हूँ। काला चश्मा। तीसरा, नीली टी शर्ट वाला बोला, रात को कौन लगाता है? उसकी भी कोई स्टोरी? विमल खामोश रहा। नीली टी शर्ट ने हाथ बढ़ाकर खुद उसका चश्मा उतार लिया। सबने देखा विमल की आंखें बटेर की तरह लाल थी। नीली टी शर्ट बौखला गया। उसने फौरन चश्मा वापस विमल की आंखों पर चढ़ा दिया। बोले तो लाल कमीज बोला, आके बैठा था तो बड़ी हद चालीस का जान पड़ता था, हैट के नीचे से टकली खोपड़ी निकली तो अब दस साल बड़ा लगता है। मैं अड़तीस का हूँ, विमल बोला। होगा यार, हमने उम्र से क्या लेना है, जिक्र तो तुम्ही ने छेड़ा। तभी वेटर उनकी टेबल पर पहुंचा। पूछने पर पता लगा वो ब्लेंडर्स प्राइड पी रहे थे। मैं अपने लिए विमल बोला, कोई और ब्रांड ऑर्डर करे तो कोई वांदा? सबने इनकार में सिर हिलाया।
विमल ने चार लार्ज ब्लैंडर्स प्राइड और एक लार्ज ग्लैनफिडिक का ऑर्डर टाइम्स दिया और वेटर को खास ताकीद की कि उस राउंड का बिल साथ लेकर आए। एहसान को छोड़कर बाकी एक दूसरे का मुँह देखते यूँ मुस्कराने लगे जैसे तब शाने के पूरी तरह से फंस गए होने की तस्दीक हो गई थी। एहसान बहुत ही बुरे मूड में लग रहा था, चेहरे पर फटकार बरस रही थी और नहीं लगता था कि घूंट लगा कर भी उसके मिजाज में कोई फर्क आया था। दोस्तों के साथ बार में था लेकिन तवज्जो का रुख कहीं और ही जान पड़ता था। दोस्त इतने कमीने थे, एहसान तो था ही कि किसी ने भी फर्श पर गिरे पड़े हैट को उठाकर वापस विमल के हवाले करने की कोशिश नहीं की थी। वेटर ड्रिंक्स के साथ लौटा, वो सर्व करने लगा तो लाल कमीज ने उसके हाथ से ट्रे ले ली, ले क्या ली, छीन ली। मैं सर्व करता हूँ, लाल कमीज बोला। साहब, वेटर व्यग्र भाव से बोला, मेरे को मालूम की। हमेरे को भी मालूम, तू पेमेंट ले। विमल ने पेमेंट के लिए जेब से दो हजार के नोटों का इतना मोटा पुलंदा निकाला कि सबकी एहसान की भी आंखें फट पड़ी। विमल ने बिल पर निगाह डाली तो पाया चौदह सौ रुपए का बिल था। उसने वो पुलंदा जेब में वापस रखा और जेब से वैसा ही दूसरा पुलंदा पर नोटों का निकाला। उसमें से तीन नोट अलग किए और खुशी से रुखसत किया। आखिर बार का एक फेरा भर लगाने की एवज में उसे सौ रुपए टिप मिली, पाँच सौ के थी। लाल कमीज के इशारे पर सबने, खुद उसने भी, अपने मौजूदा जाम निपटाए। फिर उसने नए पांच गिलास आवंटित किए। विमल अपना गिलास उठाकर नाक तक लेकर गया। ये ग्लैनफिडिक नहीं है, वो तत्काल बोला। कैसे मालूम? लाल कमीज बोला। जब ग्लैनफिडिक पीना शुरू करेगा तो समझेगा कैसे मालूम। अरे भाव क्यों खाता है, खुद मालूम कर ले कौन से गिलास में तेरा ब्रांड है। विमल ने वही किया। ग्लैनफिडिक लाल कमीज के सामने पड़े गिलास में थी। विमल ने घूर कर उसे देखा। लाल कमीज बेशर्मी से हंसा। विमल ने गिलास तब्दील किए। चीयर्स। फिर अपना गिलास ऊंचा करता बोला। सबने चीयर्स बोला। एहसान ने यूं जैसे एहसान कर रहा हो। अक्सर इधर आता है भीड़? पढ़े लिखे ने पूछा। नहीं, विमल इत्मीनान से बोला, लेकिन अब आया करूंगा। ऐसा क्यों? इतने अच्छे दोस्त जो मिल गए। ओ बढ़िया।
विमल कनखी आँखों से नोट कर रहा था कि एहसान ने अपने जाम की बहुत छोटी सी चुस्की मारी थी और उसे यूँ वापस मेज पर रखा था जैसे वो उसे बदमजा लगा हो। निश्चय ही वो बहुत बुरे मूड में था, इतने कि फिलहाल विस्की भी कोई मदद नहीं कर रही थी। पढ़े लिखे पर से ध्यान हटाकर विमल एहसान की तरफ आकृष्ट हुआ। मूड ठीक नहीं तुम्हारा, वो एहसान से बोला। नाम बोले तो मैं होता तो एहसान दस हुज्जत करता कि उसने उसके मूड से वो नाम क्या पूछता था वगैरह, लेकिन तब वो अनमने भाव से बोला, अच्छे मूड क्या लेना था। एहसान। मैं गिरीशा, विमल बोला। बोले तो भीड़ू तेरा मूड ठीक करे मैं। तू? हाँ। क्या करेगा? कैसे करेगा? अभी एक गेम करेगा ना? तू जीत गया तो बाग बाग हो जाएगा। कैसा गेम? विमल ने जेब से एक चमचम सिक्का बरामद किया और एहसान को उलट पलट कर दिखाया। सोने का है। फिर बोला, दस ग्राम का, तेईस कैरेट का, कीमत पचास हजार, ये सिक्का ये मैंने तेरे जाम में डाला। एहसान हड़बड़ाया, सिक्का अब उसके सामने पड़े जाम के बॉटम में था। ये ये क्या किया? उसके मुंह से निकला। बैटिंग मेरा शौक है, शगल है एहसान भाई, अभी मेरी तेरे से बैट है कि अपने सामने पड़ा ड्रिंक तू फिनिश नहीं कर पाएगा। येड़ा कर पाया तो सिक्का तेरा। एहसान और हड़बड़ाया, स्वयमेव उसकी निगाह गिलास पर झुक गई। सोने का नहीं होगा, वो बोला। कोई परखने का तरीका हो तो परख लेना, लेकिन बैट के बाद। बैट दोहरा के बोले तो ये ड्रिंक तू फिनिश नहीं कर पाएगा। कर पाया तो कॉइन मेरा? हाँ। न कर पाया तो? तो मैं क्या हारेगा, तू क्या जीतेगा? तो अगला राउंड तू ऑर्डर करना और पेमेंट करना। यानी चौदह सौ के बदले में पचास हजार की शर्त। हाँ। क्यों? क्योंकि ऐसी बैट्स की थ्रिल्स में मुझे बेतहाशा मजा आता है, रगों में खून की रफ्तार बढ़ जाती है। क्या कहने, मैं ड्रिंक फिनिश क्यों नहीं कर पाएगा? ये तू जाने, तेरा काम जाने, मैं कुछ नहीं बता सकता। ड्रिंक खत्म होने को होगा तो ग्लास मेरे हाथ से छीन लेगा। नॉनसेंस। तेरे साथ तीन भीड़, इन्हें खबरदार करके रखना। ठीक है। देखता है क्या भेद है तेरी बैट में।
एक बात और है। वो भी बोल। एक सांस में न पीना घूट घूट करके पीना वरना सिक्का निगल जाएगा। ठीक है। उसने हाथ बढ़ाकर जाम उठाया, थोड़ी देर उसे उंगलियों में घुमाया, भीतर झांका, फिर खामखा झिझकते हुए एक घूंट पिया। उसने अपने दोस्तों की तरफ देखा, होंठ चटकाए और एक घूंट और पिया। केवल विमल ने नोट किया, उसकी निगाह गहराने लगी थी और चेहरे का रंग बदरंग होने लगा था। उसने एक ही घूंट और पिया। गिलास उसने यूं हाथ से रखा कि ठक से गिलास का पेंदा मेज से टकराया, उसकी आंखें बंद होने लगी, सिर धीरे धीरे यूं झुकने लगा कि आखिर माथा मेज से जा लगा। तीनों दोस्त असमंजस के भाव से उसकी तरफ देखने लगे। विमल ने एक बार में अपना गिलास खाली किया और उठ खड़ा हुआ, मैं जीता। दो उंगलियों से एहसान के गिलास से सिक्का निकालता वो बोला, इसे क्या हुआ? लाल कमीज बोला, कुछ नहीं हुआ, क्या होना है? खाली शर्त हारा, ड्रिंक फिनिश न कर सका। रुक जा, तू अभी नहीं जा सकता। तभी इरफान शोहाब वहां पहुंच गए, चलें? शोहाब बोला, शर्त का फैसला हो गया? इरफान बोला, हाँ। विमल बोला, ड्रिंक फिनिश न कर सका, हार कर ड्रिंक्स का राउंड मंगाना था, चौदह सौ का बिल भरना था कि नींद आ गई, खर्चे की जिम्मेदारी से बच गया, चलो। तू नहीं जा सकता। लाल कमीज ने उसकी बाह थाम ली। बाह विमल ने न छुड़ाई, इरफान ने छुड़ाई और यूं छुड़ाई कि लाल कमीज की बाह कंधे से उखाड़ देने में कसर न छोड़ी। कौन रोकेगा? वो कड़क कर बोला। लाल कमीज ही नहीं, बाकी दो भी सहम गए। विमल ने तब भी फर्श पर पड़ा अपना हैट उठाया, उसे थोड़ा झाड़ा और सिर पर टिका लिया। अभी उठ जाएगा। विमल ने मीठे स्वर में लाल कमीज को तसल्ली दी, न उठा तो उठ ही जाएगा, गुड नाइट। तीनों को मुंह बाएं बैठा छोड़कर इरफान शोहाब के साथ विमल वहां से रुखसत हुआ। सिक्का सच में सोने का था, उस पर ऐसे घुलनशील जहर की कोटिंग थी जो एकाएक नहीं, धीरे धीरे असर करता था, स्लो पॉइजन कहलाता था।
क्या होगा उसका? कैब चलाता इरफान रास्ते में बोला, शोहाब उसके बाजू में पैसेंजर सीट पर था और विमल पीछे था, क्या होगा? विमल लापरवाही से बोला, दोस्त अस्पताल ले जाएँगे तो कुछ नहीं होगा, नादान निकले, नालायक निकले, यही सोचते रहे कि चन्न है तो भी मरेगा तो नहीं, लेकिन बहाल काफी अरसा रहेगा। ठीक। यानी शोहाब बोला, जान लेने का कोई इरादा नहीं था। अभी नहीं, अभी जो हुआ वो उसके लिए वार्निंग था और एहसान कुरला जैसे मवाली ऐसी वार्निंग को बाखूबी समझते हैं, लेकिन आइंदा उसका मिजाज न बदला तो कुत्ता खाएगा। अरे उठ जाने देना था खजूर को, इरफान बोला। इरफान भाई, खून का बदला खून होता है, लोकर जिंदा है, सही सलामत है। ऐसा था तो हम वैसे ही उसे लोकर जितना ठोक देते। इतना ड्रामा करने की क्या जरूरत थी? मुझे ड्रामा पसंद है, ड्रामे का देखने वालों पर असर होता है, ठोक देते बराबर, लेकिन क्या मजमा लगा के ठोकते? इरफान फिर न बोला। तभी विमल के मोबाइल पर सिग्नल आया। शंघाई मून की होस्टेस शेफाली का एसएमएस दर्ज था। Red table cloth table makes an appearance. Vimal ने मैसेज की बाबत साथियों को बताया। जाएगा? इरफान ने पूछा। ये भी कोई पूछने की बात है। तीन दिन से इसी दिन का तो इंतजार था। इरफान ने घड़ी देखी, साढ़े आठ बजने को थे। अभी? वो बोला। अभी कैसे? विमल बोला, ड्रेस चेंज करनी होगी, पिछली बार वाला। जेम्स दयाल जैसा हुलिया बनाना होगा, पहले चैम्बूर चल। वहां तो जा ही रहे हैं, बढ़िया। शोहाब ने अपनी रात पाली पर निकलना है, रोके इसे? कोई जरूरत नहीं। एक से दो भले होंगे न दो, एक तू एक मैं। मेरा मतलब था बैकअप में दो भले, शोहाब को जाने दें, विक्टर को बुला लें। अरे नहीं जरूरत, तेरी मर्जी। साढ़े नौ बजे विमल शंघाई मून पहुंचा, अपने पिछली बार वाले जेम्स दयाल के बहुरूप में।
कोई फर्क था तो ये कि पिछली बार उसकी जीन्स और पीक कैप का रंग काला था, इस बार नीला था। स्टीवर्ड कौशिक ने उसे तत्काल पहचाना, वो लपकता हुआ उसके रूबरू हुआ। वेलकम सर. वो फरमाइशी मुस्कुराहट से मुंह सजाता बोला, थैंक यू. विमल बोला, so you recognised me. Yes sir, you were here on Wednesday evening. Yes, right. बाद में शेफाली ने मुझे आपका नाम भी बताया, mister James Dayal, isn't it? Yes, by the way, मेरा क्रेडिट कार्ड आज भी घर रह गया है। नो प्रॉब्लम सर, पर आप आज भी अकेले हैं? हाँ, लेकिन आज मुझे मेरी डेट ने डिच नहीं किया, मर्जी से अकेला है आज। तन्हाई का मूड है। होता है ऐसा कभी कभी। लीड मीट कैश काउंटर। जरूरत नहीं सर, आप अब नॉन कस्टमर हैं। आइए आपको टेबल पर लेके चलता हूँ। Thank you. इस बार बिना फरमाइश के स्टीवर्ड ने उसे ऐसी टेबल पर पहुंचाया जो डांस फ्लोर के करीब थी। विमल ने पहले की तरह उसकी मुट्ठी में दो सौ का नोट सरकाया। Drink as usual sir. Steward बोला। यस, विमल बोला, Glenfiddich with water and ice. I remember sir, your drink is coming up right away. Steward ने उसे वेटर के हवाले किया और रुखसत हो गया। वेटर ने ड्रिंक सर्व किया। विमल ने अचरज से नोट किया कि इस बार पोटैटो चिप्स के कटोरे के साथ पीनट्स की जगह काजू का कटोरा था। वेटर रुखसत हुआ तो उसने सबसे पहले डांस फ्लोर के गिर्द की तमाम टेबलों पर बारी बारी निगाह डाली। सब ऑक्यूपाइड थी, सिर्फ एक खाली टेबल थी जिस पर उसकी निगाह अटकी। वो बाकी टेबल से साइज में जुदा थी, उस पर सिर्फ दो कुर्सियां थी और टेबल पर लाल मेजपोश बिछा हुआ था। गुड। उसने विस्की की एक चुस्की ली, फिर उसकी निगाह पैन होती सारे हाल में घूमी। शेफाली उसे कहीं दिखाई न दी। होगी कहीं, उसने मन ही मन सोचा, उसे पहुंचा देखेगी तो आ जाएगी। बैंड बज रहा था लेकिन डांस फ्लोर उस घड़ी खाली था, यानी पैड्स का अभी वर्टिकल सैक्स का मूड नहीं बना था। वो प्रतीक्षा करता रहा। हल्लो। मखमली आवाज से उसकी तंद्रा टूटी। हल्लो शेफाली। उसके मुंह से निकला। वो हंसी, बिलौरी हंसी।
विमल ने सिर उठाया तो पाया वो शेफाली नहीं थी। I was expecting Shefali. वो बोला। मेरे में कोई कमी पाई? वो बोली। नहीं माय डियर, बिल्कुल नहीं, लेकिन शेफाली बिजी है, नहीं आ सकती। बाद में? मुमकिन है। I'll wait for her, thank you. उसने कोई बुरा न माना, जैसे इठलाती आई थी वैसे इठलाती लौट गई। All part of a game Vimal ने मन ही मन सोचा, नथिंग पर्सनल ओनली प्रोफेशन। उसका इंतजार जारी रहा। सवा दस बज गए। वेटर ने उसका गिलास खाली देखा तो उसके करीब पहुंचा। विमल ने रिपीट का ऑर्डर दिया, जो कि तुरंत सर्व हुआ। कहाँ थी शेफाली? नए जाम की तरफ तवज्जो देते उसने सोचा उस जैसे किसी तन्हा कस्टमर के साथ हाल में तो कहीं दिखाई नहीं दे रही थी, या शायद हाल बहुत बड़ा होने की वजह से वहां मौजूद सारे कस्टमर उसे नहीं दिखाई। उसे फोन का ख्याल आया, उसने मोबाइल निकालकर उसका फोन बजाया। This phone is temporarily switched off की घोषणा सुनाई दी। तभी उसे जो नज़ारा दिखाई दिया, उसने ड्रिंक की तरफ से उसकी तवज्जो हटा दी। दो वेटर स्पेशल टेबल के करीब पहुंचे। एक ने लाल कपड़ा मेज पर से उठा के तह किया और टेबल संभाली। दूसरे ने दोनों हाथों से दो कुर्सियां उठाईं और चुपचाप वो वहां से रुखसत हो गए। क्या माजरा था? क्या मतलब था उस हरकत का? इसके सिवाय और क्या हो सकता था कि मिस्टर क्वीन की वहां आमद का प्रोग्राम कैंसिल हो गया था। शेफाली इस बाबत शायद कुछ बता पाती, लेकिन वो उपलब्ध नहीं थी। जमशेद कड़ावाला से दरियाफ्त करता तो पहला सवाल यही होता कि उसे मालूम कैसे था कि उस शाम मिस्टर क्वीन वहां आने वाले थे। क्या करे वो? तभी स्टीवर्ड कौशिक उसके करीब पहुंचा। उसके हाथ में एक मोबाइल फोन था जो उसने विमल की तरफ बढ़ाया। सर, वो बोला, कोई आपसे बात करना चाहता है। इस फोन पर? विमल की भवें उठीं। यस सर। इस फोन पर मेरे लिए कॉल का क्या मतलब? सर, कॉल आपके फोन पर आ सकती है, आप नंबर दीजिए, अभी आएगी।
विमल ने कुछ क्षण सोचा, फिर हाथ बढ़ाकर स्टीवर्ड से फोन ले लिया। उसने उसे कान से लगाया और सावधान स्वर में बोला, हल्लो। आप हैं जो मिस्टर क्वीन से मिलना चाहते हैं। एक मधुर स्त्री स्वर उसके कान में पड़ा। हाँ। विमल पूर्ववत सावधान स्वर से बोला, यहाँ आ जाइए, मुलाकात हो जाएगी। यहाँ कहाँ? जुहू रोड, बंगला नंबर सात, लाइन कट गई। टाइम्स विमल ने इनकमिंग कॉल का नंबर जानने की कोशिश की, लेकिन स्टीवर्ड ने फोन पहले ही उसके हाथ से ले लिया। थैंक यू सरारा, वो मधुर स्वर में बोला, एंजॉय your drink का thanks for wise suggestion. Vimal बोला, आज शेफाली नहीं दिखाई दे रही? मुझे भी नहीं दिखाई दे रही। वो घूमा और लंबे डग भरता वहां से विदा हो गया। अब वहां कुछ नहीं रखा था, कर्टियस स्टाफ एकाएक बेरुखी से पेश आने लगा था। विमल ने बिल मंगवाया, उसे चुकता किया, अपना गिलास खाली किया और बाहर का रास्ता पकड़ा। पिछली बार की तरह उसको नतमस्तक होकर दरवाजा खोलने के लिए स्टीवर्ड वहां मौजूद नहीं था। वो बाहर निकला, यार्ड की पार्किंग में उसने इरफान को तलाश किया और उसके साथ उसके पहलू में कैब में बैठा। बाप, पीछू बैठ। इरफान बोला, तू पैसेंजर। अब छोड़ न। विमल तनिक झुंझलाए स्वर में बोला, वो तकल्लुफ आती बार का था। बोले तो ओके, जल्दी आ गया। जो सोचा था वो न हुआ, इसलिए। क्या हुआ? विमल ने बताया। ओ। विमल खामोश हुआ तो इरफान बोला जाएगा। तू बोला। फंदा है। मेरे को भी यही जान पड़ता है। बुधवार को तो शेफाली नाम की होस्टेस ने इतना कोऑपरेट करके दिखाया, जो वादा किया उस पर आज खरा उतर कर भी दिखाया। मैं यहाँ पहुंचा तो सब उल्टा, लाल मेजपोश वाली टेबल दिखाई दी। लेकिन इंतजार के बावजूद उसको आकुपाई करने वाला कोई न आया। न मेरी वहां मौजूदगी के दौरान मेरे को होस्टेस शेफाली दिखाई दी, न उसका मोबाइल लगा। फिर लाल मेजपोश वाली टेबल भी गायब हो गई। गायब हो गई? मेरा मतलब है मेरी आंखों के सामने उठा ली गई, क्योंकि आने वाला किसी वजह से नहीं आया था।
क्योंकि आने वाला कोई था ही नहीं, वो लाल मेजपोश वाली मेज मुझे भरमाने के लिए सजाई गई थी। उसको हटा के यूँ ज़ाहिर किया गया था कि मेज के स्पेशल आकुपेंट ने आना तो था लेकिन किसी वजह से नहीं आ सका था। फिर वो मिस्टीरियस कॉल आई कि मेरे को मिस्टर क्वीन से मिलना माँगता था तो मैं जुहू रोड, बंगला नंबर सात पहुंचू। इरफान, तेरी तरह मेरी अक्ल भी यही कहती है कि ट्रैप है। तो खत्म कर किस्सा, मत जा। एक चक्कर लगाने का, वहाँ का माहौल भांपने का इरादा फिर भी है। क्या हाथ आएगा? आएगा? देखेंगे। जब खुद कबूल करता है, ट्रैप है तो फंसने जाएगा खास करके। एहतियात बरतूँगा तो वो नौबत नहीं आएगी। अरे, किस बात की एहतियात बरतेगा? बंगले की शक्ल एहतियात से देखेगा? तू चल ना। एक राउंड मार आने में क्या हर्ज है? इसीलिए बोला था, विक्टर को बुला ले। अरे, मौलाना चंगेजी, जब एक जना कुछ नहीं कर सकेगा तो दो के किए भी कुछ नहीं होगा, क्या? मालिक है, बाप, तेरी मर्ज़ी, पन कहना मान, पीछे फिर भी बैठ, विमल कैब से निकलकर पीछे बैठा। दो सौ चौसठ कैब यार्ड से निकली और अपनी मंजिल के लिए रवाना हुई, जुहू रोड का सफ़र खामोशी से कटा। दोनों ने सड़क के पार से बंगला नंबर सात का मुआयना किया। वो एक बड़े प्लॉट में बना बंगला था जिसके सामने की दीवार के साथ लगा सिर्फ़ एक बल्ब जल रहा था, जिसके लिए बंगले के विशाल फ्रंट यार्ड को रोशन कर पाना मुमकिन नहीं था। भीतर दो तीन खिड़कियों के भारी पर्दों के पीछे रोशनी थी, लेकिन वो खिड़कियों को रोशन करने के लिए ही काफ़ी थी, बाहर उसकी पहुँच नहीं थी। विशाल एक मंजिला इमारत की छत पर उसके मिडल में एक विशाल चौकोर चबूतरा सा था जिसके नीचे फर्श पर रंगीन शीशों वाली खिड़कियाँ थी। उन खिड़कियों की फ्रंट और दाएँ पहलू पर तो साफ़ हाजिरी थी। सिमेट्री के लिए उनका बाएँ और पीछे होना भी लाजमी जान पड़ता था। चबूतरे की छत पर फाइबर ग्लास का एक डोम था जो यूँ स्थापित था कि छत के सिरों तक पहुँचा होने की जगह छत के बीच में बना जान पड़ता था, यानी छत की मुंडेर और उसके बीच में संकरा सा परकोटा था। खिड़कियाँ और डोम बहुत कम रोशन थे, बस इतने की सड़क पर से उनके वजूद की हाजिरी लग जाती। शायद डोम के नीचे गोल हाल था, जो बंगले के कॉलोनियल आर्किटेक्ट के हिसाब से ड्राइंग रूम ही हो सकता था, जिसमें इतनी रोशनी उस घड़ी नहीं थी कि डोम तक पहुँच पाती।
दाईं तरफ बंगले का लोहे का दो पल्लों वाला इतना बड़ा आउटर गेट था कि उसमें से बड़ी से बड़ी गाड़ी गुजर सकती थी। आगे उतना ही चौड़ा ड्राइववे था जो बंगले के आखिर तक वहां पहुंचता था जहां एक बहुत बड़ा शटर लगा दिखाई दे रहा था और उसके पीछे निश्चित रूप से गैराज था। उसके ऊपर खिड़कियों वाले कमरे थे जिन तक गैराज के कोने से फायर एस्केप जैसी गोल सीढ़ियां पहुंचती थी। ऐसी जगह सर्वेंट क्वार्टर ही हो सकती थी, लेकिन ऊपर उस घड़ी बिल्कुल अंधेरा था। आयरन गेट के बाएं बाजू में बाहर की तरफ एक वॉचमैन बॉक्स था। वो उस घड़ी रोशन था जिससे लगता था भीतर कोई मौजूद था। बंगले के बाईं तरफ एक अंधेरी गली थी जिसकी तरफ विमल ने खास तवज्जो दी। पुराना बना बंगला है, इरफान धीरे से बोला, इसीलिए बनावट में पुराने ने अंदाज का है, तब का बना जान पड़ता है। जब जो उजाड़ जगह थी और यहाँ जमीन बहुत सस्ती थी, तब व्यापारियों ने, फिल्म स्टार्स ने यहाँ बड़े बड़े प्लॉट खरीदे थे। कुछ ने जुहू बसने लगने पर मुनाफा कमाने के लिए प्लॉट बेच दिए थे, कुछ ने तब बंगले खड़े कर लिए थे। सब तो पुराने जैसा कि हमारे सामने वाला है स्टाइल के नहीं दिखाई देते। बिक के, टूट के कई फिर बने, इसलिए। ठीक। जैसे आसपास के बंगले रोशन हैं, वैसे इसमें रोशनी का माहौल क्यों नहीं है? कम लोग रहते होंगे। शाम के रूटीन कामकाज से जल्दी निपट जाते होंगे। अर्ली स्लीपर होंगे। क्या बोला बाप? जल्दी सो, जल्दी जागो वाले मिजाज के होंगे। हो सकता है। ट्रैप वाला कोई हाल दिखाई तो नहीं देता। दिखाई दे जाएगा तो फंसेगा कैसे? ये बात तो ठीक कही तूने। अब बंगले के बाएं बाजू में अंधेरी गली है, उसमें चल, इरफान ने आदेश का पालन किया। वो डबल रोड थी जिसके बीच में ऊंचा डिवाइडर था। परली सड़क पर पहुंचने के लिए आगे से घूमकर आना जरूरी था। कैब गली में दाखिल होने लगी तो इरफान ने इंजन बंद कर दिया और हेडलाइट्स ऑफ कर दी। कैब निशब्द लुढ़कती हुई गली के मिडल में जाकर स्थिर हुई। विमल ने इरफान को इशारा किया। दोनों खामोशी से बाहर निकले और सावधानी से निशब्द चलते बंगले के परले सिरे तक पहुंचे और पिछवाड़े की ओर की संकरी गली में घूम कर आए। सर्वत्र सन्नाटा था, कहीं कोई कुत्ता भी नहीं भौंक रहा था। वैसे ही चुपचाप वो वापस कैब तक पहुंचे।
तब विमल ने इरफान को अपने खतरनाक इरादे से आगाह किया, सोच ले, बाप। इरफान चिंतापूर्ण भाव से बोला, जो बोला है, सोच के ही बोला है। विमल बोला, ठीक है फिर। दिख रहा है कि बंगले की मुंडेर ऊँची है, टैक्सी की छत पर चढ़कर भी उस तक मेरे हाथ नहीं पहुँचेंगे। हम दोनों को टैक्सी की छत पर पहुँचना होगा, छत बैठ तो नहीं जाएगी। नहीं बाप, फिएट है, आजकल की पापड़ छत नहीं है। गुड, तेरे को मेरे को उठाकर ऊपर हुलना होगा, तभी मेरे हाथ मुंडेर तक पहुँचेंगे। बरोबर। पन छत पर पहुंचकर करेगा क्या? डोम के रोशनदानों में से किसी से भीतर झांकूँगा। हासिल? अभी क्या पता सामने आएगा। इरफान खामोश हो गया। पांच मिनट बाद विमल बंगले की छत पर था। उसने इरफान को टैक्सी की छत पर न टिकने का इशारा किया तो इरफान टैक्सी के भीतर जा बैठा। विमल ने देखा छत की मुंडेर और डोम के बीच का परकोटा कोई बारह फुट चौड़ा था और अंधेरा और सुनसान था। दबे पाव उसने डोम तक जो खिड़की सामने थी, सावधानी से उसने उसमें से नीचे झांका तो पाया कि पहुंच बनाई। नीचे एक बहुत स्टाइलिश गोल ड्राइंग रूम था जिसकी डबल हाइट की छत वो चौतरफा खिड़कियों वाला डोम था। ड्राइंग रूम रोशन था और उसमें एक महिला और एक पुरुष अगल बगल बैठे थे। दोनों के सामने एक टेबल थी जिस पर ड्रिंक्स का सब साजो सामान मौजूद था। पुरुष का गिलास उसके हाथ में था, महिला का उसके सामने रखा था। वो ऐन उनके ऊपर था इसलिए उसे उन दोनों के सिर ही दिखाई दे रहे थे। उनकी उम्र या शक्ल सूरत का अंदाजा लगा पाना मुमकिन नहीं था। हर खिड़की के दो पल्ले थे जो फ्रेम से जाहिर होता था कि भीतर को खुलते थे। उसने हैंडल घुमाकर एक पल्ले को धीरे से बाल बाल करके भीतर को सरकाया। पल्ला चौखट से अलग होकर थोड़ा परे सरक गया। उसने जेब से एक ट्रांसमीटर बरामद किया जो लंबे धागे के सिरे के साथ बंधा हुआ था। खिड़की के पल्ले और चौखट के बीच बनी कोई एक इंच की झिरी में से उसने ट्रांसमीटर को नीचे लटकाया और धागे को धीरे धीरे ढील देनी शुरू की। ट्रांसमीटर यूं नीचे आधे रास्ते पहुंचा तो उसने उसे और ढील देना बंद कर दिया और कान में ईयरप्लग जैसा रिसीवर फिट किया।
नीचे से आती वार्तालाप की आवाजें उसे साफ सुनाई देने लगी। क्या ख्याल है? महिला कह रही थी, आएगा। आवाज की खनक से वो कोई नौजवान लड़की जान पड़ती थी, उम्मीद तो है। पुरुष बोला, कब तक इंतजार करोगी? जब तक आजिज नहीं आ जाऊंगा। इतना इम्पोर्टेंट है तुम्हारे लिए उससे मिलना? हाँ। क्यों? जमशेद कड़ावाला की रिपोर्ट के मुताबिक उसकी पहुंच में जो है आठ किलो प्योर अनकट हेरोइन है। मेरा इरादा उसको थामने का है और उससे हेरोइन छीन लेने का है। ऐसा यकीनन तुम हेरोइन के लालच में तो नहीं करोगे। जरूर कोई और प्लान है तुम्हारे जेहन में। सही पहचाना। वैसे तो दस करोड़ की हेरोइन का लालच जो है भी अपने आप में कोई कम नहीं, लेकिन मेरे जेहन में जो है उसका दूसरा इस्तेमाल है। क्या? जो काम मैं नहीं कर सकता वो मैं जो है उससे करवाऊंगा, उससे सौदा टाइम्स करूंगा कि वो मेरा काम करेगा, मैं उसकी हेरोइन लौटाऊंगा या उसकी सेल का जो है इंतजाम उसे करके दूंगा जैसा कि वो चाहता है। इतने बखेड़ों की जरूरत क्या है? अपना काम खुद क्यों नहीं करते हो? नहीं कर सकता और तेरे को समझा भी नहीं सकता जो है कि क्यों नहीं कर सकता। ऐसी क्या बात है? है कोई बात जो तेरे को नहीं बताई जा सकती? मैं ये जो है काम खुद नहीं कर सकता, एंड दैट्स फाइनल। लेकिन अगर कोई दूसरा जो है इस काम को अंजाम देने का बीड़ा उठाए तो मैं उसकी हरचंद मदद करूंगा। जो आ रहा है उसे ब्लैकमेल करोगे अपने काम की खातिर? फिलहाल तो यही इरादा है। क्या करोगे? कैसे करोगे? कड़ावाला पर वो पुरअसरार जाहिर कर चुका है कि हेरोइन के किसी इमीडिएट डील का वो जो है खुद तमन्नाई है, वो डील मैं उससे करूंगा जो रेट वो मांगेगा। थोड़ी हील हुज्जत के बाद मैं उसे कबूल कर लूंगा। जब डील के कंक्लूजन का वक्त आएगा, इस हाथ दे उस हाथ ले का वक्त आएगा तो टाइम्स हेरोइन जो है मैं उससे छीन लूंगा, जो कि कोई मुश्किल काम नहीं होगा। वो इधर अकेला है, क्या करेगा अकेला? दस करोड़ की हेरोइन का गम खाएगा या मेरे इसरार पर जो है मेरा काम करना कबूल करेगा?
दूसरी ऑप्शन ही कबूल करेगा, लेकिन उस ऑप्शन के तहत जो उसे करना होगा वो कर सकेगा। जब उसे हर मुमकिन मदद हासिल होगी तो क्यों नहीं कर सकेगा? मदद तुम्हारे से जाहिर है मदद कर सकते हो, मदद जो करोगे उसे खुद अमली जामा नहीं पहना सकते। अब एक ही बात के पीछे न पड़ी रह वन मुझे जो है गुस्सा आ जाएगा। एक बार कहा, हजार बार कहा, ये काम हरगिज हरगिज मैं जो है खुद नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? तू मेरी जान है, फिर भी तुझे नहीं बता सकता। अब फिर जो है वजह जानने की जिद की तो पेंदा ठोक दूंगा। Sorry darling, sorry from core of my heart. दिखा। क्या? अपने हार्ट की कोर। वो जोर से हंसी, अश्लील हंसी। एक बार ये मौजूदा बखेड़ा निपट जाए, फिर जो जी में आए देखना। ठीक है। डील के तहत अपने हिस्से का काम करता अगर वो पकड़ा गया? पकड़ा ही जाएगा, फिर निकल भागने की कोशिश में जो है जान से जाएगा। तो ये इरादे हैं? हाँ, लेकिन जो सोचा है वो तभी अमल में आएगा जबकि उसके यहाँ कदम पड़ेंगे। अभी तक उसे आ नहीं जाना चाहिए था। आ जाएगा, कहीं ट्रैफिक में फंस गया होगा। मैं तो बोर हो गई, मेरे से इंतजार नहीं होता। तेरे से कुछ भी नहीं होता, हार्ट की कोर भी जो है नहीं दिखाई जाती। कोर देखनी है या वो इठलाई कोर के बहाने वो ग्लोबल कंटेनर देखना है जिसमें हार्ट का मुकाम होता है। हार्ट की कोर का मुकाम होता है। वो हंसा। साली लुच्ची। फिर प्रशंसात्मक स्वर में बोला। युवती ने हंसी में उसका साथ दिया, फिर जैसे उसको रिझाने के लिए दोनों हाथ सिर से ऊपर उठाकर धनुष की तरह जिस्म को खम देकर जोर से अंगड़ाई ली, यूं उसका सिर स्वयमेव ही ऊपर को उठ गया। वो ऊपर क्या है? एकाएक वो बोली, कहाँ? पुरुष ने तनिक सकपकाते हुए पूछा। ऐन हमारे सिरों के ऊपर। क्या है? मैं तुमसे पूछ रही हूँ, कुछ हवा में लटका सा जान पड़ रहा है। मकड़ी है। इतनी छोटी नहीं होती मकड़ी।
उसका बच्चा होगा। अपनी लार से जो है, यूँ ही लटकता है। डोंट टॉक नॉनसेंस. ऊपर एक खिड़की का एक पल्ला खुला है, उसी में से धागे से बंधा कुछ लटक रहा है, ऊपर कोई है। पुरुष को युवती की बात पर एतबार आता न लगा। कालिया। नित्या। एकाएक युवती उच्च स्वर में बोली, ऊपर कोई है, दौड़कर ऊपर जाओ, जो दिखाई दे, उसे शूट कर दो, जो होगा, साहब भुगत लेंगे। पुरुष ने सहमति में सिर हिलाया। विमल को सीढ़ियों पर धम्म धम्म पड़ते भारी कदमों की आवाज़ सुनाई दी। उसने फुर्ती से धागा वापस खींचा, ट्रांसमीटर समेत उसे जेब के हवाले किया और खिड़की को पूर्ववत बंद किया। वो उठकर सीधा हुआ। उसने व्याकुल भाव से परे मंडेर की तरफ़ देखा। सीढ़ियों पर पड़ते कदमों की आवाज़ बता रही थी कि कोई छत पर पहुँचा कि पहुँचा। मुंडेर तक पहुँचने का ख्याल छोड़कर तुरंत वो खिड़कियों वाले चबूतरे की छत पर चढ़ गया और डोम और छत के सिरे के बीच की परकोटे जैसी कोई दो ढाई फुट चौड़ी राहदारी में औंधे मुँह लेट गया। सीढ़ियाँ दाईं ओर थी। भड़ाक से उनके दहाने का दरवाज़ा खुला। रोशनी की एक आयत उसके सामने चौड़ी छत पर पड़ी। फिर दो आदमियों ने वहाँ कदम रखा। रोशनी का साधन क्योंकि उनके पीछे था, इसलिए वो हिलते डुलते काले साए ही जान पड़ते थे। उस हाल में विमल उनके हाथ न देख पाया, लेकिन जब नीचे मौजूद औरत का जो दिखाई दे, उसे शूट कर देने का हुक्म था तो उनमें से एक का या दोनों का हथियारबंद होना लाजमी था। दोनों कुछ क्षण ठिठके खड़े माहौल का जायजा लेते रहे, फिर एक डोम के दाएँ से और दूसरा बाएँ से आगे बढ़ा। वो फर्श पर पड़ती रोशनी की आयत से बाहर निकले तो छत के फर्श से प्रतिबिंबित होती रोशनी में विमल को लगा कि दोनों के हाथों में गन थी। फिर जैसे वो सावधानी से कदम कदम आगे बढ़ते रहे, वैसे विमल संकरी छत पर उनसे विपरीत दिशा में आगे रेंगता रहा। यूँ वो छत के खुले दरवाजे के सामने तक पहुँच गया। वो गर्दन घुमाकर दाएँ वाले गनर की तस्दीक कर सकता था कि वो अभी चौड़ी छत पर लंबाई के रुख ही था या आगे मोड़ काट गया था। वो कुछ क्षण उसे चौड़ी छत के आखिरी सिरे पर दिखाई दिया, फिर दिखना बंद हो गया। विमल संकरी छत पर से निशब्द नीचे चौड़ी छत पर कूद गया। अब उसके सामने फर्श पर पड़ती रोशनी की आयत थी और सीढ़ियों का खुला दरवाज़ा था। रोशनी की आयत से बचता वो दरवाजे के बाजू की दीवार तक पहुँचा। आगे आर या पार जैसा काम था।
दोनों गनर्स में से किसी को वो सीढ़ियों के दहाने पर दिखाई दे जाता तो निशानेबाजी के लिहाज से उसका दर्जा सिटिंग डक का होता, दूसरा कोई चारा नहीं था। उसने सावधानी से पीछे देखते आगे कदम बढ़ाया, दरवाजे की चौखट पर पहुँचा और निशब्द सीढ़ियाँ उतर गया। ज़ाहिर था कि पुरुष ने या महिला ने अपने गनर्स को मॉनिटर करने के लिए उनके पीछे आना ज़रूरी नहीं समझा था। उसने अपने सामने देखा तो खुद का एक बहुत बड़े बरामद में पाया जिसमें कई बंद दरवाजे थे। उनमें से एक दरवाज़ा अधखुला था, रोशन था और ज़रूर वही डोम के नीचे के गोल ड्राइंग रूम का था। बड़े बरामदे के सामने एक लॉन था जिसके बाएँ कोने में बंगले का लोहे का आयरन गेट था। आयरन गेट के बाजू में वॉचमैन बॉक्स के भीतर कोई था या नहीं, कहना मुहाल था। वहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करना आत्मघाती कदम होता। औरत का प्यादों को हुक्म अभी भी उसके कानों में गूंज रहा था जो दिखाई दे, उसे शूट कर दो। वॉचमैन बॉक्स में कोई वॉचमैन होता और बाकी दो मवालियों के अंदाज से हथियारबंद होता और वो विमल को वहाँ से बाहर निकला जाता देखता तो यकीनन उस पर गोली चला देता, फिर जो होता, साहब भुगत लेते। वैसे भी उसे याद आया, जब वो इरफान के साथ बाहर सड़क पर था तो उसे एहसास हुआ था कि रोशन वॉचमैन बॉक्स में कोई था कोई था, इसीलिए बॉक्स रोशन था। उसने अपने कपड़े व्यवस्थित किए और मज़बूत कदमों से चलता रोशन दरवाजे पर पहुँचा। वो दोनों वैसे ही वहाँ विराजमान थे जैसे उसने उन्हें ऊपर रोशनदान से देखा था, अलबत्ता अब ड्रिंक्स की तरफ़ उनकी कोई तवज्जो नहीं थी। विमल ने पूर्ण आत्मविश्वास के साथ भीतर कदम रखा और चहकता सा बोला, hello. Sorry, I am late. दोनों बुरी तरह से चौंके। उन्होंने मुँह बाएँ आगंतुक की ओर देखा, जाम में फंस गया, इसलिए लेट हो गया। तुम महिला के मुँह से निकला तुम। जेम्स दयाल। भीतर कैसे आए? आउटर गेट खुला था, उसके एक पिलर पर मेरे को कालबेल का बटन दिखाई दिया। मैंने कालबेल बजाई तो कोई गेट पर न आया, वॉचमैन का बॉक्स भी मैंने खाली पाया, वो किसी काम से छत पर गया था। सभी ऊपर पहुँचे दो गनर्स में से एक वॉचमैन था, वॉचमैन बॉक्स खाली था, मैं भीतर आ गया, भीतर आकर कोई है कि पुकार लगाई। तो न सुनाई दी, वो पुरुष की तरफ़ घूमी क्यों? जी, पुरुष ने इकार में सिर हिलाया।
फिर मैंने ये दरवाज़ा भी खुला पाया जिसमें मैंने अभी यहाँ कदम रखा। हो here I am James Dayal at your service. दोनों ने फिर एक दूसरे का मुँह देखा। क्या बात है? विमल हैरानी जताता बोला, मेरे को फोन करके किसी तीन यहाँ आने को बोला बोला, अगर मैं मिस्टर क्वीन से मिलना चाहता था तो मैं यहाँ आ जाऊँ, मैं मिलना चाहता था, मैं यहाँ आ गया। काल कैसे पहुँची थी तुम्हारे पास? महिला बोली। परख रही थी, इम्तहान ले रही थी। मेरे पास नहीं पहुँची थी। स्टीवर्ड कौशिक ने मेरे को एक मोबाइल सौंपा था और बोला था उस पर मेरे लिए काल थी। तुम वो आदमी हो जो बुधवार रात को शंघाई मून में जमशेद कड़ावाला से मिले थे? हाँ। जेम्स दयाल। अभी बोला न मैं। जेम्स दयाल। फिर खामोशी छा गई। मैं विमल शुष्क स्वर में बोला, इधर खड़ा होने को आया, महिला हड़बड़ाई नहीं नहीं, please come take a seat. Thank you. Vimal संतुलित कदमों से चलता आगे बढ़ा और उनके सामने उन जैसे एक अर्धवृत्ताकार सोफे पर बैठा। तब उसने गौर से दोनों का मुआयना किया। खासतौर से महिला का जो कि मुजस्सम हुस्न की मिसाल थी, उसे बनाते वक्त खुदा ज़रूर ही उस पर खास मेहरबान रहा था। मजाल थी कि नक्श से शिक तक कहीं भी कोई नक्श होता। आवर ग्लास फिगर की मलिका वो कद में कम से कम पौने छह फुट थी, बैठी हुई थी, फिर भी कद का अंदाजा उसकी फुट लंबी गर्दन से हो रहा था। नयन नक्श ऐसे थे कि फिल्म अभिनेत्रियों को शर्मिंदा करती जान पड़ती थी। रेशमी भूरे बाल चेहरे की खूबसूरती को दोबाला करते जान पड़ते थे। स्लीवलेस लोकट ब्लाउज के साथ शिफॉन की साड़ी पहने थी और गले, कानों, कलाइयों में सुरुचिपूर्ण कीमती जेवर पहने थी। पुरुष विमल की खुद की उम्र से थोड़ा ही बड़ा था, जो पोशाक और रखरखाव में महिला जैसा ही मॉडर्न, फैशनेबल और शौकीन जान पड़ता था। वो सफ़ेद लिनन के किसी आला टेलर के बनाए सूट के साथ लाल टाई लगाए था और वैसे ही लाल रुमाल की तिकोण उसके कोट की ऊपरी जेब में मौजूद थी। टाई में क्लिप लगाने का रिवाज कब का रुखसत हो चुका था, पर वो टाई में डायमंड स्टडेड सोने का क्लिप लगाए था। उसके पैरों में सूट से मैच करते पेटेंट लेदर के सफ़ेद जूते थे, जिन्हें वो सफ़ेद जुर्राबों के साथ पहने था। उसकी बाईं कलाई में रोलेक्स की घड़ी थी और दाईं कलाई में सोने का जंजीर के डिजाइन का भारी आइडेंटिटी ब्रेसलेट था।
विमल को वो बाराती डिस्प्ले खटका। दोनों के कपड़े घर बैठ के पहनने वाले नहीं थे। ऐसी सजधज में कोई तभी दिखाई देता था जब कहीं जाने की तैयारी हो या कहीं से लौटकर आया हो। मिस्टर दयाल, बिग ब्रेस्ट बोली, would you join us for a drink? I won't mind, madam. Vimal बोला, लेकिन पहले मुझे पता लगे कि मैं किनके साथ ये फन हासिल करने जा रहा हूँ। तो इससे पहले महिला जवाब में कुछ कह पाती, दो लंबेंगे कड़ियल जवान, जो शक्ल से ही मवाली लग रहे थे, भीतर आए। मैडम, एक बोला ऊपर तो वो एकाएक खामोश हो गया। प्रत्यक्षतः खामोशी की ताकीद करता कोई गुप्त इशारा उसे मिला था। न मी महिला अपने स्थान से उठती बोली, please make a drink for yourself. Excuse पुरुष भी उसके साथ उठा। दाना मुख्यद्वार की ओर बढ़े जिससे जरा भीतर वो दोनों खड़े थे। वो प्रवेशद्वार से आधे रास्ते में थे कि दोनों मवाली बाहर निकल गए। फिर पुरुष और महिला भी उनके पीछे चले तो चारों निगाह से ओझल हो गए। प्रवेशद्वार का एक पट तब भी खुला था। बंद पट के पहलू में हुसैन की एक पेंटिंग टंगी हुई थी जो विमल के वहां मौजूद होने का माकूल बहाना था। वो उठकर बंद पट के करीब पहुंचा। उसे एहसास हुआ कि वो चारों द्वार के परली तरफ उससे ज्यादा दूर नहीं थे। अब बोल, कालिया। उसे महिला की आवाज सुनाई दी। मैडम, ऊपर कोई नहीं था। कालिया के नाम से पुकारा जाने वाला शख्स बोला। था ही नहीं या तुम दोनों के ऊपर पहुंचने से पहले निकल गया? था ही नहीं, सारे रोशनदान भी मजबूती से बंद थे और नहीं लगता था कि कोई खोला गया था। तो वो धागा, उससे बंधी कोई काली सी चीज, ऐसा कुछ भी वहां नहीं था। मैं बोले तो आपको वहम हुआ। शट अप, जाओ अपना काम करो। दरवाजे से सोफा सेट्स का बहुत फासला था। बाहर से वार्तालाप के एकाएक समापन का जो इशारा मिला था, उसे पाने के बाद वो अपनी सीट तक नहीं पहुंच सकता था। वो आधे रास्ते में ही होता तो दरवाजे पर से देख लिया जाता। लिहाजा वो परी तल्लीनता से हुसैन की पेंटिंग का मुआयना करने लगा। हल्लो। उसे युवती का नाराज स्वर सुनाई दिया, what are you doing here? I was admiring Husain, ma'am. Vimal उसकी तरफ घूमकर मीठे स्वर में बोला, तुम्हें मैंने उधर बैठकर अपने लिए ड्रिंक बनाने को बोला था। यस मैम, लेकिन हुसैन की पेंटिंग पर निगाह पड़ी तो मैं अपने आप को रोक न सका। पेंटिंग को करीब से देखने से I just could not resist the temptation to have a close look.
इतने फासले से पहचान लिया कि पेंटिंग हुसैन की थी? ये फासला तो कुछ भी नहीं, हुसैन के वर्क को तो मैं मील से पहचान सकता है। बड़े गुणी आदमी हो, ज्ञानी भी, फिर भी स्मगलिंग के कारोबार में हो। इंसानी जरूरियात किसी को किसी भी नामुराद कारोबार में धकेल सकती हैं। हम कम लेट्स सिट. तीनों फिर पहले की तरह बैठे। इस बार युवती ने उसके लिए ड्रिंक तैयार किया। विमल ने ड्रिंक कबूल किया और गिलास उठाकर चीयर्स का इशारा किया। उन दोनों ने भी मेज पर तिरस्कृत से पड़े अपने गिलास उठाए। कुछ क्षण खामोशी रही। मैं एक बात अर्ज करने की गुस्ताखी करना चाहता हूँ, युवती की भवें उठीं। मैं यहाँ ड्रिंक के लिए नहीं आया था, मुझे जहाँ से यहाँ आने को बोला गया था, वहाँ ये काम मैं बड़ा अच्छा अच्छा कर रहा था। मुझे फोन पर बोला गया था कि अगर मैंने मिस्टर क्वीन से मिलना हो तो मैं यहाँ आ जाऊँ, मैं हाजिर हूँ, बराए मेहरबानी करवाइए मुलाकात मिस्टर क्वीन से। I am sorry mister Dayal. युवती खेद प्रकट करती बोली, आज ये काम मुमकिन नहीं हो पाएगा, दैट्स ट्रज। खुद बुलाया और खुद ही मुलाकात में फच्चर डाल दिया। हालात ही ऐसे बन गए कि बाय दी वे फोन मुझे आपने किया था? हाँ। May I know your name? I am Mrs Jadhav. Mrs sure you are not kidding? वो हँसी, खुश होती हँसी, कॉम्प्लीमेंट जो मिला था, विमल ने पुरुष की तरफ देखा। And he is my husband. Hello mister Jadhav. Hello yourself. वो भावहीन लहजे से बोला। आप हालात के बारे में कुछ कह रही थी। विमल युवती की ओर घूमा, कैसे बन गए? वो क्या है कि युवती बोली, आपकी तरह मिस्टर क्वीन ने भी यहाँ फासले से आना था। उनके पहुँचने से पहले यहाँ कुछ ऐसा वाकया हुआ कि फॉर सिक्योरिटी रीजंस हमें उनको खबरदार करना पड़ा कि वो अपना यहाँ आना कैंसिल कर दें। क्या हुआ? यहाँ कोई चोर घुस आया जो कि असासिन भी हो सकता था। मिस्टर क्वीन की जान लेने के लिए? हाँ। मिस्टर क्वीन इतनी खतरनाक जिंदगी जीते हैं कि उनको हर वक्त जान का खतरा होता है। यही समझ लीजिए। चोर पकड़ा गया।
नहीं, लेकिन हैरानी है कि निकल भागने में कामयाब हो गया। आई सी तो इस वजह से मिस्टर क्वीन का यहाँ आना कैंसिल हो गया। जी हाँ। और मेरा आना बेकार गया। इस बार तो ऐसा ही हुआ लेकिन मुलाकात का इंतज़ाम फिर कर दिया। जाएगा। फिर कब? जल्दी ही, दरअसल वो चोर, जिसको हम असासिन समझ रहे हैं, हमें सस्पेंस में डाल रहा है, इसलिए फ़िलहाल मुलाकात की बाबत कुछ न करना ही मुनासिब कदम जान पड़ता है। आई सी, कुछ करना कब मुनासिब कदम जान पड़ेगा? उसने उस बात पर विचार किया, निगाहों में पुरुष से भी मशवरा किया, खबर आप तक पहुँच जाएगी। फिर बोली, कैसे? विमल ने पूछा। कड़ावाला के ज़रिए उससे कांटेक्ट बनाए रख के। लिहाजा आइंदा मुलाकात होगी तो कड़ावाला की मार्फत होगी। नहीं भाई, कड़ावाला से तुम्हें मुलाकात के शेड्यूल की खबर लगेगी, उससे उस बाबत गाहे गाहे पूछताछ करते रहना। जैसे लाल मेजपोश वाली टेबल को निगाह में रखते रहना था। अंदाजन कब मुलाकात का सबब बनेगा? ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, बस तीन या चार दिन। ये ज़्यादा वक्त नहीं? नहीं। इतने बिज़ी रहते हैं, मिस्टर क्वीन। हाँ। लेकिन मेरे को तो अपॉइंटमेंट दे चुके थे। खुद उन्होंने पोस्टपोन की। इस लिहाज से तो मुलाकात में पहले से प्लान मुलाकात में पहले से प्लान मुलाकात में इतना टाइम नहीं लगना चाहिए। मिस्टर क्वीन की कल के लिए या परसों के लिए पहले से कमिटेड और एंगेजमेंट्स हो सकती हैं। साली मवाली को अंबानी साबित करने की कोशिश कर रही थी, हो सकती है, लेकिन कोई एकाध कैंसल भी तो हो सकती है, जैसे अभी मेरी हो रही है। कल किसी क्सल्ड अपॉइंटमेंट की जगह वो मुझे अकोमोडेट कर सकते हैं। उनके ऐसे शेड्यूल्स की इधर खबर नहीं होती। I see by the way, mister Queen की गैंग में क्या हैसियत है? जब मुलाकात होगी तो वो खुद बोलेंगे। कोई बड़ी हैसियत ही होगी। तभी तो इतने बिज़ी रहते हैं। You said इटा। किनसे मिलने में इतने बिज़ी रहते हैं? मेरे जैसे किसी स्मगलर से, किसी एक्सटॉर्शनिस्ट से। मिस्टर दयाल। उसने गुस्से से विमल की बात काटी। नाराज़ होने की क्या बात है? कोई कारपोरेट बिग बॉस तो नहीं है न मिस्टर क्वीन। तुम्हें क्या मालूम? You are right there, I take my words back.
यस, यू डिड राइट. किसी के बारे में ऐसा बेमुरव्वत होकर बोलना आपके लिए प्रॉब्लम खड़ी कर सकता है। I am sorry already. Yes, okay. आपने फरमाया मेरी मिस्टर क्वीन से मुलाकात होगी तो वो खुद बोलेंगे कि गैंग में उनकी क्या हैसियत थी, नो? यसा। आपसे तो हो रही है, मिस्टर जाधव से तो हो रही है। तो आप तो रूबरू हैं, आप तो बता सकती हैं आपकी गैंग में क्या हैसियत है, आपके हस्बैंड की गैंग में क्या हैसियत है। मिस्टर क्वीन के मुकाबले में हमारी हैसियत मामूली है, जिक्र के काबिल नहीं आई सी। मुझे खुशी होती अगरचे कि मिस्टर क्वीन से मेरी मुलाकात जल्दी हो पाती। मुमकिन नहीं। मसलन कल ही, इसी जगह, इसी वक्त। बोला न, मुमकिन नहीं। क्यों मुमकिन नहीं? मिस्टर क्वीन की मुलाकातों की मसरूफियात तो दिन में चलती होंगी न। इतनी रात गए मुलाकात में क्या प्रॉब्लम है? है एक प्रॉब्लम, जुदा किस्म की प्रॉब्लम। क्या? समझो मुहूर्त बिगड़ गया, खीर में मक्खी पड़ गई। यानी मुलाकात आखिर होगी तो किसी नई जगह होगी। करेक्ट? मुलाकात जल्दी हो पाती तो एहसान होता। अब एक ही बात बार बार मत दोहराते जाओ। मैं जितनी देर हेरोइन को ठिकाने लगाने में लगाऊंगा उतना ही माल के पकड़े जाने का रिस्क बढ़ेगा। हमें खुद जल्दी है, आखिर एक ही डील के हवाले बने रहना तो ठीक नहीं होता ना। Okay, I'll wait. The best. एक सवाल पूछ सकता हूँ? पूछो। आपके हस्बैंड अजनबियों से बात करना पसंद नहीं करते? मतलब जब से आया हूँ मेरे से हल्लो के अलावा एक अक्षर नहीं बोले। अच्छा, वो भाई आज ही शाम दाढ़ निकलवा के आए हैं, इसलिए। वो खामोश हो गई। दो मवालियों में से एक भीतर दाखिल हो रहा था। क्या है कालिया? बाहर एक टैक्सी ड्राइवर है। मवाली कालिया बोला। पैसेंजर लेकर आया, पैसेंजर से बात करना मांगता है। युवती ने विमल की तरफ देखा। बोला। विमल अधिकारपूर्ण स्वर में बोला। कालिया गया और इरफान के साथ लौटा।
इरफान ने अपने सामने जनरल अभिवादन उछाला, फिर विमल से बोला, बाप, अगर इधर तुम्हारे को टेम लगने का तो मैं खाना खा के आए। नहीं। विमल ने गिलास खाली किया और उठ खड़ा हुआ, मैं चल रहा हूँ। One for the road, mister Dayal. युवती बोली। No ma'am, one is enough, I already took a couple at your night club. I see. Thank you ma'am, thank you mister Jadhav. पुरुष ने तब भी जवाब न दिया। विमल बाहर की ओर बढ़ा और दरवाजे पर पहुंचकर इरफान के साथ हो लिया। What the hell? पीछे युवती भुनभुनाई, ये क्या किया तुमने? ठीक किया। पुरुष संजीदा लहजे से बोला, उस घड़ी उसकी संजीदा थी। क्या ठीक किया? जिस शख्स से मुलाकात के लिए यहाँ मौजूद थे, जिसके ज़रिए तुम इतनी बड़ी स्कीम कारगर करने वाले थे, तुम्हारे ही लिए वो बुलाया गया तो तुमने मुंह में दही जमा ली। उसने इस बाबत झूठ कहना पड़ा कि तुमने दाढ़ निकलवाई थी। तुम्हें टोका तो मुझे नहीं कहना था। कोई इम्पोर्टेंट मीटिंग के लिए कहीं पहुंचता है तो पहले जो है डेंटिस्ट से दाढ़ निकलवाने जाता है। चलो, वो मेरी गलती सही, मुझे कोई और वजह सोचनी चाहिए थी, लेकिन बात क्यों न की? उसकी हेरोइन छीनने के मंसूबे के तहत पहला कदम क्यों न उठाया? बोलता हूँ, पहले तुम बोलो, ऊपर कोई था या नहीं था? कालिया कहता है नहीं था। तुम्हें उसकी रिपोर्ट से इत्तेफाक है। जब सीढ़ियों के अलावा ऊपर से निकल जाने का कोई रास्ता ही नहीं तो कालिया की बात पर एतबार लाना पड़ा न। वो काली सी चीज जो धागे के सहारे रोशनदान से जो है नीचे लटकी तुमने देखी थी, उसके बारे में क्या कहती हो? उसने कुछ क्षण उस बात पर विचार किया। डोम बहुत ऊंचा है। फिर बोली, नीचे की रोशनी ऊपर तक नहीं पहुंचती और जब कालिया कहता है कि उसने ऊपर की तमाम खिड़कियां बंद पाई थी तो हो सकता है जो मैंने देखा, समझा, वो मेरा वहम हो। खिड़की पूरी न खुली हो, जरा सा उसका पल्ला जो है अपने फ्रेम से सरका हुआ हो तो इतनी हाइट से ऐसा हुआ होना जो है तुझे पता लगेगा। मुश्किल है। कोई धागा नीचे लटकाना हो तो खिड़की जो है कितनी खोलनी पड़ती है, मामूली सी।
फिर भी तारीफ है तेरी तीखी निगाह की कि वो जरा सी खुली खिड़की जो है, तेरे नोटिस में आई। अरे, क्यों कल्पा रहे हो? साफ बोलो, क्या कहना चाहते हो? कह चुका, तुम्हारी तीखी निगाह की तारीफ कर चुका। खिड़की खुली थी? वहां से धागे के सहारे कोई छोटी सी, काली सी चीज नीचे लटकाई गई थी? हाँ। तुम तो कहते थे मकड़ी का बच्चा था, अपनी लार के सहारे नीचे लटक रहा था। अब नहीं कहता। अब क्या कहते हो? ऊपर कोई था और वो उसी का कोई करतब था। कैसा करतब? नहीं मालूम, मेरी समझ से बाहर है। शुक्र है कोई तो चीज है जो तुम्हारी समझ से बाहर है, लेकिन ये समझ के अंदर है कि ऊपर कोई था। हाँ। जब सीढ़ियों के अलावा छत से निकासी का कोई रास्ता ही नहीं तो किधर से निकला? सीढ़ियों से ही निकला। क्या? जब कालिया और नित्या उसे छत पर तलाश कर रहे थे तो उनकी पीठ पीछे सीढ़ियां उतर गया। इतनी दिलेरी! और आकर जो है हमारे सामने बैठ गया। युवती के मुंह से बोल न फुटा, वो भौचक किसी पुरुष का मुंह देखने लगी। उसकी यहाँ एंट्री को रिकंस्ट्रक्ट करके देख, उसकी यहाँ एंट्री का अक्स जो है अपने जेहन पर उबार कर देख, फिर तेरे को एहसास होगा कि वो टैक्सी में उतर कर जो है आउटर गेट से भीतर आया हो ही नहीं सकता था। इस इलाके के रात के सन्नाटे में टैक्सी के यहाँ पहुँचने की, आउटर गेट पर आकर रुकने की जो है आवाज आती है, तुझे आई? उसका सिर स्वयं इनकार में हिला। नहीं आई, क्योंकि वो टैक्सी से उतरकर एक्सपेक्टेड गेस्ट की तरह जो है अपनी आमद की हाजिरी लगाता यहाँ नहीं आया था। छत पर से दबे पाव सीढ़ियां उतर कर यहाँ आया था। पहुंचा कैसे? युवती के मुंह से निकला। तफ्तीश का मुद्दा है। फ्रंट से, रेगुलर एड्रेस से? नहीं, तब कालिया गेट पर था और नित्या जो है बाहर बरामदे में था तो उसकी छत पर अप्रोच अभी समझ से बाहर है। बहुत मुमकिन है बैक अप के साथ आया हो और बैक अप ने उसे छत पर जो है पहुंचाने की कोई जुगत की हो। एक मामूली हेरोइन स्मगलर, एक भगोड़ा हेरोइन स्मगलर बैक अप के साथ इधर आया। उड़कर तो छत पर न पहुंचा। कौशिक कहता था वो नाइट क्लब में अकेला था।
भीतर अकेला था, बाहर का उसे क्या पता। तुम मुझे सस्पेंस में डाल रहे हो। मैं खुद सस्पेंस में हूँ। ओके, वो बैक अप के साथ आया, बैक अप की मदद से छत पर पहुँचा, ऊपर के रोशनदानों के ज़रिए हमारे पर जासूसी करने की कोशिश की क्योंकि वो हमारी बाबत कुछ जानकर, कुछ समझकर मुलाकात के लिए हाजिर होना चाहता था। अब वो कैसे भी हुआ, हाजिर तो हुआ न। स्टीवर्ड कौशिक ने तस्दीक की कि वो वही शख्स था जो बुधवार रात को भी क्लब में आया था और तभी उसे यहाँ बात करने के लिए मोबाइल थमाया था। वो शख्स तुम्हारे सामने बैठा था, उससे अपने मतलब की बात करने में क्या हर्ज था? हर्ज था क्या? वो जो कहता था वो था, वो नहीं था। पहेलियाँ बुझा रहे हो। वो सोहल था। युवती जैसे आसमान से गिरी, उसका मुँह खुले का खुला रह गया। कई क्षण उसका यही हाल रहा, फिर वो संभली और बोली, फेंक रहे हो। तू कुछ भी कह लेकिन जो मैं बोला, वही दुरुस्त है। देखो, सोहल से और उसकी मशहूरी से मैं भी वाकिफ हूँ क्योंकि तुम्हारी सोबत में, तुम लोगों की भद्दी ज़ुबान में गैंगस्टर्स मॉल कहलाती हूँ, मेरे को तो वो किधर से भी सोहल न लगा। हमारे रूबरू होने के मामले में जो दिलेर हरकत उसने की थी, वो सोहल जैसा ही कोई शख्स कर सकता था। छह सात महीने से अंडरवर्ल्ड में अफवाह है कि सोहल हमेशा के लिए मुंबई छोड़ गया था। या वो अफवाह गलत थी या वो जो है, जाके लौट आया था। फिर हमेशा के लिए का क्या मतलब हुआ? गया इसी मंसूबे के साथ होगा लेकिन कोई खास वजह होगी लौट आने की। कंपनी ने कभी सोहल की अंडरवर्ल्ड में तस्वीरें बंटवाई थी जिसके तहत सोहल को पकड़वाने या उसका अतापता बताने वाले या वालों के लिए बड़े बड़े इनामों का ऐलान किया गया था। वैसी एक तस्वीर मैंने भी देखी थी, उसके लिहाज से तो ये जेम्स दयाल किधर से भी सोहल नहीं लगता था। क्योंकि बहुरूप अपनाए था, अंडरवर्ल्ड में सोहल की ये खूबी भी जो है, मशहूर है कि वो भेष बदलने में माहिर है, इस वक्त भी वो जो है, भेष बदले जेम्स दयाल बना हुआ था। कमाल है। तुम कैसे पहचानते हो उसे? कभी रूबरू देखा? एक बार एक बार देखा, कब? कैसे?
पहले ये बात समझ कि वैसी नौबत जो है, मेरे साथ क्यों कर आई। वो क्या है कि मेरा पिता मवाली था, कंपनी के तब के बॉस व्यासशंकर गजरे के निज़ाम में जो है छोटा मोटा ओहदेदार था, मेरी माँ नहीं थी, मुझे जन्म देते ही मर गई थी, मैं अपने पिता की इकलौती औलाद था, क्योंकि मेरे पिता ने दोबारा कभी शादी नहीं की थी, तब मेरे पिता के करीबी क्या दूर दराज के भी कोई रिश्तेदार मुंबई में नहीं रहते थे, इसलिए मेरा पिता हमेशा मेरे को अपने साथ रखता था। गजरे के निज़ाम के दौर में उससे पहले भी चर्च गेट पर जो है, बापू बाल घर नाम का एक यतीम खाना था जिसे नौशरवानजी और फिरोजा नाम के पारसी पति पत्नी चलाते थे, जिनसे सोहल का जो है, कोई ऐसा मुलाजा था कि जब भी सोहल को मुंबई में किसी सेफ पनाहगाह की जरूरत होती थी, वो जो है, उस यतीम खाने में जाकर छुपता था। कंपनी के टॉप बॉस व्यास शंकर गजरे को इस बात की खबर लग गई थी और एक बड़ी फोर्स के साथ जो है, उसने उस अनाथालय पर धावा बोल दिया था। उस बड़ी फोर्स का एक नग जो है, मेरा पिता भी था और उसके हमेशा के दस्तूर की तरह मैं उसके साथ था। कमाल है, तुम्हारे पिता समेत तुम्हें कुछ हो जाता? ऐसी कोई बात तब नहीं थी, क्योंकि सोहल वहां अकेला था और गजरे अपनी पूरी फौज के साथ वहां पहुंचा था। फौज में तुम्हारा पिता ओहदेदार था और तुम उसके साथ थे, यही बोला ना? हाँ। तभी? क्या तभी? तुम्हें ट्रेनिंग दे रहा था अपने जैसा बनाने की। Practical training, on the spot training. क्या बक रही है? पैदाइशी मवाली हो। बकवास न कर, अभी भी हो। बोला न, बकवास न कर। ओके बॉस, आगे। यतीम खाने के कंपाउंड में जबकि सोहल जो है निहत था, बेयारोमददगार गजरे के सामने खड़ा था, तो तब मैंने सोहल की सूरत देखी थी जो मैं आज तक नहीं भूला। इस वजह से तुम्हारा दावा है कि जो शख्स अपने आप को जेम्स दयाल नाम का स्मॉल टाइम हेरोइन स्मगलर बनाना था, जो हमारे साथ ड्रिंक शेयर करके गया, वो सोहल था। हाँ। फ़िक्र करो, तुम्हें ये बात नहीं मालूम थी कि असल में वो सोहल था। तब तुम जेम्स दयाल से जो कारोबारी बात करना चाहते थे, जिसके तहत तुम्हारे इरादे बद थे, वो असल में सोहल से कर रहे होते नहीं? हाँ। सोहल आठ किलो हेरोइन कहाँ से लाता? इस बात का जवाब ये सोच के देना कि अंडरवर्ल्ड का बच्चा बच्चा जानता है कि सोहल ड्रग्स के ट्रेड के खिलाफ है। वो लाजवाब हो गया।
यही तुम मात खा गए, सोहल को पहचान गए थे तो भी से ही बात करते, उस लाइन पर बात करते जिसका खाका तुम्हारे जेहन में था। जेम्स दयाल आठ किलो हेरोइन के साथ उसका सौदा करने लौट आता तो वो जेम्स दयाल, तब तुम करते उसे मजबूर कि पहले वो तुम्हारा वो काम करता जिसे बकौल खुद तुम नहीं कर सकते थे, लेकिन तुम तो मुंह सीके बैठ गए। अरे मेरी चिड़िया, तू मेरी जो है, तब की हालत न समझी, मेरे को तो जो है, इस ख्याल ने ही सकते में ला दिया था कि मेरे सामने सोहल बैठा था। ये वो शख्स कह रहा है जो खुद अपनी निगाह में अंडरवर्ल्ड डॉन है, बड़ा गैंगस्टर है, बकवास न कर, सोहल के सामने बड़ों बड़ों की बोलती बंद हो जाती है। वो हंसी। फिर वो बैक अप के बिना यहाँ नहीं आया हो सकता था। अब सोचता हूँ तो मेरे को तो वो टैक्सी ड्राइवर भी जो है, उसके बैक अप का हिस्सा जान पड़ता था। टैक्सी ड्राइवर नहीं था, सोहल का प्यादा था। क्या पता लगता है? टैक्सी की ड्राइविंग सीट पर जो है, कोई भी जा बैठे तो टैक्सी ड्राइवर ही तो जान पड़ेगा। वो टैक्सी ड्राइवर की वर्दी पहने था। ये फिल्मों की नगरी है, यहाँ ऐसे साजो सामान चुटकियों में मिलते हैं। ठीक, चलो, माना वो सोहल था, जेम्स दयाल के बहुरूप में सोहल था, असल में चाहता क्या था? जवाब हेरोइन के सौदे को फ्रॉड समझ कर देना। क्या जवाब दूं? ये बड़ी mystery है जिसका कोई हल मेरे को जो है नहीं सूझ रहा। क्यों सोहल, जिसके नाम की अंडरवर्ल्ड में तूती बोलती है, जिसने बखिया और उसके एम्पायर को खाक में मिला दिया, यहाँ आया? क्यों वो मिस्टर क्वीन से जो है मिलने को बेकरार था? मेरे को तो बुरे आसार नजर आते हैं। क्या बुरे आसार? वजह कोई भी बने, सोहल जिसके पीछे पड़ जाए उसकी खैर नहीं। तुम्हारा मतलब है बड़ा बाप उसका मुकाला नहीं कर सकेगा? अब है तो नहीं ऐसा, लेकिन क्या पता लगता है। तो क्या करोगे? वेट एंड वॉच वाली पॉलिसी अख्तियार करेंगे और आइंदा जेम्स दयाल जैसी इन्फिल्ट्रेशन की बाबत जो है खबरदार रहेंगे। बिल्कुल सही फैसला किया तुमने। अब ड्रिंक बना, पहले की पी तो पता ही न लगा कहाँ गई। Yes sir, one large coming up right away sir कमाल का है बाप। इरफान प्रशंसात्मक स्वर में बोला, तेरा कोई जोड़ नहीं, तू बेजोड़ है। दोनों टैक्सी में फ्रंट में सवार थे और घर वापसी की राह पर थे। विमल हंसा।
जिस घर में चोरों की तरह घुसा, उसमें घर वालों के साथ बैठा ड्रिंक शेयर कर रेला था। विमल फिर हंसा। अल्लाह, इतनी दिलेरी। एकाएक गले पड़ी मुसीबत भी कभी कभी आदमजात को दिलेर बना देती है। मुसीबत गले पड़ी? हाँ, और ऐसी वैसी नहीं, जान लेकर मानने वाली। मैं छत पर था तो दो ऐसे हथियारबंद मवाली ऊपर आ गए थे जिन्हें जो कोई ऊपर हो, उसे देखते ही शूट कर देने का हुक्म था। कैसे बचा? तमाम किस्सा बयान कर। विमल ने किया। क्या पहेली सरकाई, बाप? वो खामोश हुआ तो इरफान बोला वाला भीड़ तेरे से कोई ऐसा काम करवाना माता था जो वो खुद नहीं कर सकता था, पर उसकी जगह वो काम करने वाले की हर मुमकिन मदद करने को तैयार था। हाँ। ऐसा क्या काम था और क्यों खुद वो उसे नहीं कर सकता था? हालाँकि उसने कत्ल का नाम नहीं लिया था, लेकिन मेरी अक्ल यही कहती है कि वो किसी का कत्ल कराना चाहता था। फिर तो कोई बड़ी बात नहीं कि कत्ल वो खुद नहीं करना चाहता था। क्यों? क्यों नहीं करना चाहता था? वो इतना बड़ा मवाली था, मवालियों के गैंग की बड़ी हस्ती था, कैसे बड़ा बन गया? सरकारी मुलाजमत में था जो वक्त वक्त पर प्रमोशन मिलती गई तो बिग बॉस बन गया। तेरे को क्या मालूम वो बड़ा मवाली था, बिग बॉस था, क्योंकि वो ही मिस्टर क्वीन था। फेंक रहा है, जैसे तूने तमाम किस्सा बयान किया, उस लिहाज से यूँ खामोश बैठा भीड़, जैसे सांप सूंघ गया हो, किसी गैंग का बड़ा बाप नहीं हो सकता था। साथ मौजूद लड़की कहती थी कि उसने दाढ़ निकलवाई थी। बंडल, तू उसे खुद की उम्र से जरा बड़ा भीड़ू बोला, अव्वल तो इतनी कम उम्र में दाढ़ को कुछ होता नहीं, हो तो यही बात तड़पा देती है कि कमउम्री में दाढ़ निकलवानी पड़ी, जिधर की दाढ़ हो, उधर का गाल फूल के बेकरी का पाव हो जाता है, और तू कहता है कि वो तेरे सामने इत्मीनान से बैठा डिरिंग कर रहेला था। वो लड़की ऐसा बोली। झूठ बोली, जब तू कहता है कि वही भीड़ू मिस्टर क्वीन था तो कोई खास वजह थी जो स्पेशल करके तेरे को बुलाने के बावजूद उसने तेरे से स्मगलर जेम्स दयाल से अपने मतलब की कोई बात न की। जब उसके आने से पहले बाई को अपनी स्कीम का खाका खींचकर बताया तो उसको तेरे आने पर तेरे सामने उसे दोहराने में क्या वांदा था?
मालूम नहीं, लेकिन ये बात पक्की है कि मेरे वहाँ पहुँचने पर ही मर्द का ख्याल बदला था, वरना वो दोनों तो बैठे मेरा इंतजार कर रहे थे और मेरे लेट हो जाने पर फिक्रमंद होकर दिखा रहे थे। काम उस आदमी का मुलाकात के लिए मरा वो जा रहा, फिर भी मुलाकात में फच्चर बोल दिया। मेरी तरह मिस्टर क्वीन ने भी फासले से आना था, वो आ रहे थे लेकिन उन्हें रास्ते में खबरदार किया जाना पड़ा था कि वो न आए, मीटिंग को कैंसल जाने, क्योंकि एकाएक वो बंगला सिक्योरिटी रिस्क बन गया था। कैसे सिक्योरिटी रिस्क बन गया था? उस युवती को लगा था कि घर में कोई चोर घुस आया था, ऐसे सिक्योरिटी रिस्क बन गया था। गौरतलब बात है कि एक चोर इतने बड़े मवाली के लिए मिस्टर क्वीन के लिए सिक्योरिटी रिस्क था, जैसे मिस्टर क्वीन शाहरुख था, बिग बी था। जबकि वहाँ दो हथियारबंद प्यादे मौजूद थे जो चोर की तिक्काबोटी एक कर सकते थे। तिक्काबोटी। बाप, भूख लगी है जोर की। मेरे को भी लगी है, जहाँ तेरा दिल करे, रोकना। ठीक। मैंने बीच में टोका, क्या कह रहा था? ये कि वो हाथ के हाथ बनाई हुई कहानी थी, असल में कोई नहीं आने वाला था, जिसने आना था वो आ चुका था, मेरे सामने बैठा था। मिस्टर क्वीन? हाँ। बाहर से आया। उस बंगले में नहीं रहता था। न रहता था, न रहता हो सकता था। बोले तो? वो वहाँ यूँ शान से सूट बूट डांटे बैठा था जैसे किसी बड़ी कंपनी का सीईओ अपने एग्जीक्यूटिव ऑफिस में बैठा हो। रात के वक्त अपने ही घर में कोई यूँ सच के नहीं बैठता, भले ही किसी कितने ही मुअज्जिज मेहमान को रिसीव करना हो। ये इकलौती बात ही जाहिर करने के लिए काफी थी कि वो कहीं बाहर से वहाँ पहुँचा था। मिस्टर क्वीन? हाँ। गैंग का कोई बड़ा ओहदेदार? हाँ। इतने बड़े गैंगस्टर को भी अपने लिए भाड़े का कातिल, सुपारी किलर अरेंज करने में प्रॉब्लम? कोई प्रॉब्लम नहीं, उसका ऐसी कोई कोशिश न करना ही साबित करता है कि टारगेट कोई स्पेशल। उसने दस बार जोर देकर युवती को कहा कि कोई ऐसा काम था जिसे वो खुद नहीं कर सकता था, लेकिन किसी दूसरे को उसके लिए वो काम करने को तैयार कर सकता था, जैसे मेरी हीरोइन कब्जा कर वो मुझे वो काम करने को मजबूर कर सकता था। काम कत्ल।
मेरे को तो यही सूझता है। ये बात भी गौरतलब है कि उसने हर बार कहा कि वो काम वह खुद नहीं कर सकता था। एक बार भी उसके मुँह से ये न निकला कि वो बड़ा गैंगस्टर काम कर सकता था, करना नहीं चाहता था, खुद खुद करना नहीं चाहता था। क्यों? वजह तो वही जानता है। हम। दूसरी घुंडी ये है कि खुद मुझे बुलाया और फिर मेरे से बात न की, ज़ाहिर किया कि वो और वहाँ उसके साथ मौजूद युवती तो गैंग का छोटा मोटा हिस्सा थे, मिस्टर और मिसेस जाधव थे, मिस्टर क्वीन ने तो अभी वहाँ पहुँचना था। था वही मिस्टर क्वीन जो उधर पहले से बैठेला था। मिस्टर जाधव, मेरी अक्ल तो यही गवाही देती है। आगे बोल, दूसरी घुंडी क्या? दूसरी घुंडी ये कि मुझे सामने पाकर ऐसा क्या तेरी ज़ुबान में उसे सांप सूंघ गया था कि जिस मुलाकात की, जिस गुफ्तगू की इतनी शिद्दत से तैयारी किए बैठा था, उसका आगाज़ तक न किया। जब वो दोनों जने अपने प्यादों कालिया और नित्या से बात करने के लिए ड्राइंग रूम से बाहर चले गए थे तो ज़रूर तभी मर्द ने युवती को ब्रीफ किया था कि आइंदा जो करना था, उसी ने करना था और कैसे करना था। युवती काबिल थी, उसने अपना रोल बड़ी दक्षता से निभाया, मुझे यकीन दिलाया कि उसके साथ बैठा मर्द तो उसका खाविंद मिस्टर जाधव था। मुझे उस बात पर कतई एतबार नहीं आया था क्योंकि लड़की मुझे किसी भी सूरत में शादीशुदा नहीं लगी थी। और जाधव नाम भी फर्जी था जो उसने हाथ के हाथ गढ़ लिया था। बोले तो अगर वो भीड़ मिस्टर वीन नहीं था तो इतना टेम उनके साथ गुजार आने के बावजूद तू उनके बारे में कुछ नहीं जानता। कतई कुछ नहीं जानता। इसी वजह से मेरा इरादा कल फिर जुहू के उस बंगले का चक्कर लगाने का है और कुछ खुफिया ताकझांक करके आने का है। वांदा नहीं चलेंगे, आगे और क्या करेगा? मिस्टर क्वीन से फिर मुलाकात का इंतज़ार करेगा? वो मुलाकात अब कभी नहीं होने वाली। तू कहता है शंघाई मून के मैनेजर से तेरे को इस बाबत खबर मिलेगी। मेरे को ऐसा बोला गया था, लेकिन टालने के लिए बोला गया था, जो मुलाकात अभी कैंसल हो गई थी, उसके फिर वाकया होने की बाबत उसने कुछ तो कहना था, कह दिया मैनेजर जमशेद कड़ावाला से दरियाफ्त करता रहूँ, मालूम पड़ जाएगा अगली मीटिंग कब की मुकर्रर हुई। रहेगा दरियाफ्त करता? नहीं, क्योंकि अब मिस्टर क्वीन फिर मेरे रूबरू नहीं होने वाला होगा तो मुझे उसकी जगह मिस्टर जाधव दिखाई देगा, तब मेरा जेम्स दयाल का कैसे उस पर एतबार बनेगा? तो?
तो ये कि जेम्स दयाल वाली कहानी को अब किल करना होगा। शंघाई मून में फिर कदम रखना भी मेरे लिए भारी पड़ सकता है। अब मिस्टर क्वीन तक पहुँच बनाने की कोई नई तरकीब सोचनी होगी। कहीं मिस्टर क्वीन भी कहानी ही न निकल आए। मुझे उम्मीद नहीं, वहाँ की होस्टेस शेफाली की बाबत मैंने तेरे को बताया सिंसियरली मेरे से पेश आई थी। मुझे उम्मीद नहीं कि उसने मेरे से कोई झट बोला हो। ऐसा होता तो लाल मेजपोश वाली टेबल की बाबत वो मेरे को बहुत एसएमएस न करती। यानी मिस्टर क्वीन फर्जी नहीं? नहीं, मैनेजर कड़ावाला से भी इस बात की तस्दीक हुई थी, उसका वजूद है। वो गैंग का बिग बॉस है, लेकिन कितना बिग है, ये तेरे को मालूम नहीं। हाँ, टॉप बॉस हो सकता है। नहीं, टॉप बॉस का काम हक्म देना होता है। उसे किसी से कोई काम कराने की मोहताजी नहीं होती। उसका ये कहना नहीं बनता कि फला काम मैं नहीं कर सकता, उसे कोई दूसरा करे, वो बिना वजह बताए काम किया जाने का हुक्म देगा। ठीक। तो मिस्टर क्वीन टॉप बॉस से नीचे का कोई ओहदेदार? हाँ, पन जास्ती नीचे का नहीं। बोले तो टॉप बॉस के आसपास की हैसियत वाला भीड़ू? हो सकता है। अब बोल, तू बंगले के भीतर कैसे पहुँच गया था? बाप, मेरे को तेरी फिक्र, तू छत पर गया तो उधर तूने बहुत जास्ती टेम लगाया। मैंने फोन इस वास्ते न किया कि घंटी की आवाज से तेरी ऊपर मौजूदगी का राज खुलने का खतरा था। मैं छत पर पहुँच नहीं सकता था क्योंकि इस मामले में जैसे मैंने तेरी हेल्प की थी, मेरी हेल्प करने वाला कोई नहीं था। बहुत परेशान हो उठा तो चुपचाप फ्रंट का चक्कर लगाने निकला। उधर सड़क सुनसान थी और बंगला भी सुनसान ही लगता था, पर जब मैंने चारदीवारी से उचक कर भीतर झांका तो वहीं से वहाँ के गोल कमरे में बैठा मेरे को त दिखाई दिया। चारदीवारी के आगे लॉन था, लॉन के आगे बड़ा बरामदा था, बरामदे के आगे वो गोल कमरा था जिसके दाखिले के रास्ते का एक पट खुला था और आगे वो बहुत बड़ा रोशन गोल कमरा था। फासला इतना था कि मैंने तेरे को तेरी शक्ल से नहीं, तेरी ड्रेस से और स्पेशल करके पीक कैप से पहचाना। तब मेरे को वो स्टोरी करना सूझा जो मैंने मेन गेट पर वॉचमैन बॉक्स में बैठेले भीड़ से किया। वो भीतर खबर करने गया, फिर लौटकर मेरे को साथ ले गया। बाप इरफान ने सड़क पर से नजर हटाकर विमल पर एक तारीफी निगाह डाली, कोई हौसलामंद हो तो तेरे जैसा।
तू उधर गोल कमरे में ऐसे इत्मीनान से बैठेला था जैसे तू बंगले का मालिक था और वो भीड़ और बाई बोले तो मिस्टर और मिसेज जाधव तेरे मेहमान थे। विमल हंसा। तभी कैब की रफ्तार घटने लगी। आगे एक रेस्टोरेंट का साइन बोर्ड चमक रहा था। दस मई, रविवार। दस बजे के करीब विमल इरफान के साथ फिर जुहू रोड पर था। विमल के निर्देश पर इस बार इरफान ने कैब एंड बंगला नंबर सात के बंद आउटर गेट पर लाकर रोकी। सन्नाटा है। इरफान बोला, वॉचमैन बॉक्स खाली है, भीतर भी हलचल के कोई आसार नहीं जान पड़ते। विमल ने सहमति में सिर हिलाया, फिर बोला, कालबेल बजा। इरफान टैक्सी से निकलकर गेट पर पहुंचा। उसने पिलर पर लगा कालबेल का पुश बटन दबाया। भीतर कहीं घंटी बजने की आवाज न आई, लेकिन नतीजा फिर भी सामने आया। गैराज के ऊपर बने रिहायशी पोर्शन का दरवाजा खोलकर गोल सीढ़ियां उतरता एक आदमी दिखाई दिया। लंबे डग भरता वो आउटर गेट के जंगले पर पहुंचा। उसने सवालिया निगाह इरफान पर डाली। घोरपड़े साहब इधर रहता है? इरफान ने पूछा। नहा भाई, वो व्यक्ति बोला, इधर कोई नहीं रहता, ये बंगला तो खाली है। तुम कौन है? मैं इधर केयरटेकर है। क्यों पूछता है? टैक्सी में जो पैसेंजर बैठेला है वो कल रात इधर जुहू रोड आया था और अपने फ्रेंड धोरपड़े साहब से मिला था, पर आज फिर आया तो बंगला नंबर भूल गया, इस वास्ते पता करता था। मेरे को इधर रहते किसी धोरपड़े साहब की खबर नहीं। बंगला खाली क्यों है? तुम काहे वास्ते पूछता है? साहब पूछेगा जो टैक्सी में बैठेला है, क्योंकि उसे लगता है वो इधरीच कल रात आया, कल रात भी बंगला खाली था। नहीं, कल रात तो खाली नहीं था, पर तुम काहे वास्ते? अरे भीड़ू, मेरे को क्या करने का पूछ के। साहब पूछेगा, पुलिस का बड़ा अफसर है, अभी अदब से बात करने का। विमल टैक्सी में बैठा सब सुन रहा था। इरफान का फेंका हिंट पकड़कर वो टैक्सी से बाहर निकला और इरफान के बाजू में आयरन गेट पर पहुंचा। उस घड़ी वो जेम्स दयाल नहीं था, विमल था। मेरी तरफ देखो। पुलिसिया मिजाज का क्यों पकड़ता वो अधिकारपूर्ण स्वर में बोला। केयरटेकर तुरंत मुस्तैद दिखाई देने लगा। बंगला कल आबाद था, आज खाली है, ऐसा क्यों?
रोजाना किराए पर मिलता है, कॉलोनियल स्टाइल का बना बंगला है, फिल्म वालों को शूटिंग के लिए पसंद है, अक्सर इधर फिल्मों की शूटिंग होती है। इस वास्ते अक्सर कभी ऑक्यूपाइड होता है, कभी खाली होता है। जी हाँ। मालिक कौन है? किरण बाला है। किरण बाला फिल्म स्टार। पहले थी, जब था तो बहुत मशहूर भी थी, अब तो कब की फिल्मों से रिटायर हो चुकी है। इस वक्त छिहत्तर साल की है। वो यहाँ नहीं रहती? जी नहीं, वो पुणे में रहती है। बुकिंग्स वगैरह वो ही देखती है। पुणे से ही? नहीं जी, मैं देखता हूँ, पर वो आती जाती रहती है, लेकिन कभी ठहरती नहीं, सुबह आती है, शाम को चली जाती है। बंगला सिर्फ फिल्म वालों को ही किराए पर दिया जाता है? जी हाँ, हैवी डेली चार्जेस है, दूसरा कोई अफोर्ड ही नहीं कर सकता। सिर्फ शूटिंग होती है? जी नहीं, कई बार स्क्रिप्ट पर डिस्कशन के लिए सिटिंग भी यहाँ होती है, जैसे कल हुई थी। कल यहाँ फिल्म स्क्रिप्ट डिस्कस हो रही थी। मेरे को यही बोला गया था। कौन थे इस काम में मशगूल? स्टोरी राइटर थे और उनकी सेक्रेटरी थी। बस। दो बॉडीगार्ड थे। स्टोरी राइटर के लिए? सेक्रेटरी के लिए? स्टोरी राइटर फिल्म का प्रोड्यूसर भी था, उसके लिए। ओ, रात को तुम कहाँ थे? अपने पोर्शन में, गैराज के ऊपर है। रात काफी हलचल थी बंगले में। तुम्हें खबर लगी थी? आपको कैसे मालूम? जवाब दो। नहीं, मैं दस बजे सो जाता हूँ। घूंघ लगा के। उसने जवाब न दिया। कालबेल तुम्हारे पोर्शन में बजी? जी हाँ, तभी तो यहाँ गेट पर पहुंचा। यहाँ एक ही पुश बटन है, बंगले की घंटी कहाँ से बजती है? एक ही पुश बटन से दोनों जगह घंटी बज सकती है, बीच में चेंज ओवर स्विच है, इसलिए। यानी जब बंगला आबाद हो तो घंटी बंगले में बजती है, वन तुम्हारे पोर्शन में बजती है। हाँ। बंगले में क्या हो रहा है, तुम उसकी खबर रखते हो?
जी नहीं, बंगला आबाद हो तो मेरे को तभी भीतर कदम रखने की इजाजत है, जबकि मुझे बुलाया जाए। ऐसा क्यों? शूटिंग डिस्टर्ब होती है, स्क्रिप्ट सेशन हो तो वो डिस्टर्ब होता है। कल के आकुपेंट कब रुखसत हुए? यही कोई बारह बजे के करीब। कैसे मालूम? एक बॉडीगार्ड मेरे को बोलने आया कि सब जा रहे थे। तुम्हें जगाकर? जी हाँ, पीछे सब बंद करना था न। कल के मेहमानों का स्क्रिप्टर राइटर और उसकी सेक्रेटरी का नाम क्या था? साहब का नाम तो मिस्टर राजन था, मैडम का नहीं पता। मिस्टर राजन का पूरा नाम? नहीं पता। Local address? Phone number? नहीं पता। इन बातों की जानकारी किरण मैडम रखती है। मिस्टर राजन के लौटने का कोई शेड्यूल है? स्क्रिप्ट डिस्कशन के लिए या शूटिंग के लिए अभी इस बाबत इधर कोई खबर नहीं। बंगला फर्निश किराए पर दिया जाता है, कभी कोई चोरी चकारी की वारदात नहीं होती? आज तक तो नहीं हुई। Okay, thank you. केयरटेकर ने विमल का सादर अभिवादन किया। विमल और इरफान कैब में सवार हुए। कैब वापसी के सफर पर रवाना हुई। बोले तो? रास्ते में इरफान बोला। कुछ नहीं बोले तो। गहरी सांस लेता विमल बोला, दुश्मन जो रात मौनव्रत धारण किए था मेरी उम्मीद से ज्यादा खबरदार होशियार निकला, अपना कोई ट्रेस पीछे छोड़कर न गया। फर्जी नाम से एक दिन के लिए बंगला किराए पर लिया मेरे से वहां मुलाकात करने के लिए और गायब हो गया। उसका सुराग पाने का एक जरिया निकला था, वो भी डेड एंड बन गया। डेड एंड बोले तो? बंद गली जिससे आगे कोई रास्ता नहीं होता। ओ तू जेकब परेरा करके भीड़ की खबर लाया था जो दिल्ली में मेरे हाथों मरे स्टीवन फेरा की लाइफ में उसका खास बताया जाना था, जिसको शोहाब हैंडल करने वाला था, उसकी बाबत क्या खबर है? अभी तो कोई खबर नहीं। कुछ कर तो रहा है। कर तो रहा ही होगा, पर बोले तो उसकी नौकरी है ना, उस वजह से उसको टेम थोड़ा मिलता है कुछ करने को। ओ तू बोले तो वो नौकरी छोड़ दे? नहीं, लेकिन दुश्मन के गैंग के बिग बॉस तक पहुंचने की अब वही एक लीड है हमारे सामने। मैं बात करता हूँ उससे। ठीक है।
सुबह ग्यारह बजे का टाइम था जबकि हनीफ गोगा की शिवाजी चौक पर के ट्रस्ट के ऑफिस में उमर सुल्तान और अनिल विनायक के सामने पेशी हुई। वो इतवार का दिन था पर ट्रस्ट का कार्यकारी दिवस था। रिसेप्शन पर चार फरियादी साढ़े ग्यारह बजने का इंतजार करते मौजूद थे। वो वक्त आने में अभी आधा घंटा बाकी था, इसलिए भीतर ऑफिस में दोनों ओहदेदारों के सामने हनीफ गोगा मौजूद था। हनीफ गोगा। सुल्तान इतने कर्कश स्वर में बोला कि हनीफ का दिल डूबने लगा, यही नाम है ना? हाँ जी। वो नर्वस भाव से बोला। कब से गैंग में है? यही कोई साल होने को आ रहा है। कौन सिफारिश किया? एहसान भाई। कैसे जानता था? पहले भाड़े का ऑटो चलाता था। एहसान भाई भरोसा करता था, फैमिली को किधर भेजना हो तो मेरे साथ अकेले भेज देता था। ऐसा कई मर्तबा हुआ था, इसलिए मुलाजा बन गया था। मैं अक्सर एहसान भाई से दरख्वास्त करता था कि वो मुझे अपनी सरपरस्ती में ले लेते। आखिर दरख्वास्त कबूल हुई? तू गैंग में आ गया? हाँ जी। ऑटो में क्या प्रॉब्लम थी? बाप, आपको मालूम, अक्खी मुंबई में तो ऑटो चलता नहीं, आधी में चलता है। ऑटो वालों की भरमार है, इस वास्ते सवारी कम ही मिलती थी। इस वास्ते गैंग में आना माता था। हाँ। ये कैसे मालूम था कि एहसान भाई गैंग में था? एक मर्तबा एहसान भाई और उसने अनिल की तरफ इशारा किया, ये मेरे ऑटो में बैठे थे क्योंकि टैक्सी नहीं मिल रही थी। तब दोनों में कुछ ऐसी बातें हुई थी जिनसे मेरे को अंदाजा लगा था कि वो वो बेचैनी का इजहार करता वो खामोश हो गया। कान पतले हैं तेरे, दूसरों की बात सुनने का पुराना चस्का है। क्या? बाप जानबूझ करके तो नहीं सुनता, कुछ अपने आप ही सुनाई दे जाए तो क्या करे मैं? अच्छा सवाल है, पर जवाब मालूम तेरे को। क्या बोला बाप? जो सुने उसे कूपर कंपाउंड पहुंचाए, ये बोला। मैं मैं कूपर का कंपाउंड? हाँ, तू तू कूपर कंपाउंड क्या? बाप, मैं समझा नहीं।
अभी समझा नहीं तो हकलाता है, समझ जाएगा तो क्या होगा? बोलती अखी बंद हो जाएगी खाली या इदरीच मरा पड़ा होगा सदमे से। हनीफ सिर से पाव तक कांप गया, उसके गले की घंटी जोर से उछली। अनिल समझाता है, गौर से सुन और समझ। मेरा मुंह नहीं देखने का, मुंडी अनिल की तरफ कर। हनीफ ने भयभीत भाव से अनिल की तरफ देखा। मंगलवार सुबह तू मेरे को और एहसान भाई को वैगनार पर मैरीन ड्राइव ताज ज्वेलर्स के शोरूम पर लेके गया था, याद आया? हनीफ ने कठिन भाव से गर्दन ऊपर नीचे हिलाई। वापसी में हमेरे को शिवाजी चौक जाने का था, एहसान भाई तेरे को ऐसा बोला था, ये भी बोला था कि गाड़ी उड़ाने का नहीं था क्योंकि हम दोनों को बात करने का था इम्पोर्टेंट करके, ये भी याद आया? हनीफ ने फिर गर्दन हिलाकर हामी भरी। मुंडी नहीं हिलाने का हर बार। सुल्तान डपट कर बोला, मुंह से बोल। हाँ हाँ। तब मेरे और एहसान भाई में जो डायलॉग हुआ था वो तेरी मौजूदगी में हुआ था क्योंकि तू ड्राइवर था, गाड़ी चलाता था। बोले तो ये हमेरा मिस्टेक, हमेरे को खड़ी कार में, तेरे को कार से बाहर भेजकर बात करने का था, पर एहसान भाई ने परवाह इस वास्ते न की क्योंकि तू तू था गैंग का वफादार प्यादा, जो कि तू न निकला। बाप, हनीफ दयनीय भाव से बोला, ऐसा नहीं है, ऐसी है, अभी बात आगे सुन, क्या सुसुनता है बाप? तब हम दोनों के बीच पत्थरबाजों की बाबत बातचीत हुई थी कि उन्होंने एकजुट होकर गैंग खड़ा कर लिया था और वो लोग हमेरे खिलाफ काम करने लगे थे और पूरी कामयाबी से हमेरे माल की लूट की एक वारदात को अंजाम दे भी चुके थे। पत्थरबाजों से ताल्लुक रखती इस बात को मेरे और एहसान भाई के अलावा कोई नहीं जानता था। वो मेरी और सिर्फ मेरी थ्योरी थी जिससे एहसान भाई को पूरी तरह से इत्तफाक भी नहीं था। हनीफ, अब तू मेरे को ये बता कि पत्थरबाजों वाली इतनी खुफिया बात मेरे और एहसान भाई के बीच की बात कूपर कंपाउंड कैसे पहुंच गई? क कैसे पहुंच गई? तू हकला ले, मैं बोलता हूँ कैसे पहुंच गई। क्योंकि तूने पहुंचाई। नहीं, क्योंकि उस बातचीत के दौरान कार में मेरे और एहसान भाई के अलावा सिर्फ तू मौजूद था, क्योंकि तू सब बात सुनता था, सुने बिना रह ही नहीं सकता था क्योंकि तेरे कान पतले हैं। अब बोल, क्या कहता है?
पाप हनीफ दयनीय भाव से बोला, मैं उधर किसको कोई बात पहुंचावा? अक्खी मुंबई को मालूम कि उधर अब कुछ नहीं रखा, इधर तो टाइम्स खास तौर से ऊपर तक सबको मालूम, तभी तो ट्रस्ट इधर खुला, तभी तो। बात को समझता नहीं है। अनिल यूं प्यार से बोला जैसे बच्चे को स्कूल का कोई होमवर्क करा रहा हो, देख, ये पत्थरबाजों के हमेरे खिलाफ हमलावर होने की बात है, जो मेरे मगज में आई थी और एहसान भाई ने सुनी थी, बात वैगनार में हुई थी और उसमें बतौर ड्राइवर तू मौजूद था, तूने वो बात सुनी बरोबर। अभी हाँ या न बोल, सुल्तान पूर्ववत डपट कर बोला, सुनी या न सुनी? बाप, ममेरी तवज्जो कहीं और थी शायद। पांच दिन पहले की बात है, कैसे याद है तेरे को तेरी तवज्जो तब कहा थी? साले खजूर, ये तक तो तेरे को याद दिलाना पड़ा कि मंगलवार सुबह तू कहाँ था, क्या कर रहा था। ऑटो चलाता था तो तेरे को सब सुनाई देता था, चलती कार में ड्राइविंग सीट पर बैठे तेरे को पीछे का कुछ सुनाई न दिया। अभी बोल क्या? तब सुल्तान के स्वर में ऐसा थर था कि हनीफ की घिघी बंद गई। अभी सच बोल, वरना यही मरा पड़ा होगा। बाप, बड़ी मुश्किल से वो बोल पाया, बाबा हर लोग थोबड़ा बंद। हनीफ सहम कर चुप हो गया। सुल्तान ने कालबेल बजाई। चपरासी मानक ने अदब से भीतर कदम रखा। सुल्तान ने मेज के दराज से गन निकाली और उसे अपने सामने मेज पर रखा। इतने से ही हनीफ के चेहरे का खून निचुड़ गया, चेहरा कागज की तरह सफेद निकल आया। मानक गैंग का पुराना प्यादा था जो वहां चपरासी की ड्यूटी करता था। गन देखकर उसके चेहरे पर शिकन तक न आई। बाहर जो फरियादी लोग बैठेले हैं, सुल्तान कठोर भाव से बोला, उनको बोल कल आए, पद्मा को भी बोल छुट्टी करे और बाहर का शटर गिराकर वापस इधर आ। एक लाश संभालने का। मानक जानबूझकर तत्काल रुखसत न हुआ, वो जानता था बॉस का वो ऑर्डर अभी वापस हो जाने वाला था। वही हुआ। बाप, रहम। हनीफ हाथ जोड़ता बोला, रहम। बोले तो? सुल्तान बोला, रहम, अल्लाह के वास्ते रहम। अभी सब याद आ गया? सब वापस आ गया तेरे मगज में? हंग हाँ। मैं गन रखे वापस दराज में? हंग हाँ। मानक जाए? मानक को कहना न पड़ा, वो खुद ही लौट गया। पीछे सुल्तान ने अपलक हनीफ की तरफ देखा।
हनीफ का दिल पहले ही जूते में था, उसने बेचैनी से पहलू बदला, उधर के लिए जासूसी करता था। इस बार सुल्तान कदरन नम्र स्वर में बोला हाँ हाँ। किसने राजी किया? इरफान ने। क्यों? मालूम नहीं। सुल्तान ने खा जाने वाली निगाह उस पर डाली। बाप, दो जहां का मालिक मेरा जामिन, झूठ नहीं बोला। क्यों न पूछी वजह? मुलाजा ही ऐसा था, किसका? तुका का। तू इतना पुराना है इस धंधे में? हाँ जी। तुका का मुलाजा था, बरोबर, जिसने तेरे को पिघलाया, काहे वास्ते था मुलाजा। इधर की कोई जानकारी मांगता था, मैं साफ बोला मैं मामूली भीड़, प्यादा, अव्वल तो मेरी किसी जानकारी तक पहुंच नहीं थी, होती तो छोटी मोटी जानकारी तक ही होती, वो क्या उसके किसी काम की होती। बोला बोलना, देखेंगे। तूने पत्थरबाजों की बाबत बोला? हाँ। पहले क्या क्या बोल चुका था? कुछ भी नहीं, इस एक ही मर्तबा वो नौबत आई। कब? सोमवार को। कौन से सोमवार को? यही जो गुजरा, चार तारीख वाला? हाँ जी। उससे पहले कभी वास्ता न पड़ा? वो कुछ टाइम से टैक्सी चलाता था, कभी कभार ऑन रोड दिखाई दे जाता था तो दुआ सलाम हो जाती थी। तुका का खास, सोहल का खास टैक्सी चलाता है। अब है तो ऐसी टैक्सी ड्राइवर इरफान को इधर की कोई जानकारी काहे वास्ते माता था? बाप, जान की अमान पाऊं तो अर्ज करूं? जो बोलना है। बेफिक्र होके बोला। बोलता था वो पत्थरबाजों का हमदर्द था, सलाहकार था। अभी तो तू बोल के हटा है। अनिल दखलंदाज हुआ कि तेरे को मालूम नहीं इरफान ने क्यों जासूसी के लिए तेरे को राजी किया। वो इस वास्ते डर गया था न। हनीफ बोला यकायक सवाल हुआ। बोलने दे इसे। सुल्तान बोला। अनिल खामोश हो गया। अभी क्या बोला? सुल्तान हनीफ से मुखातिब हुआ, फिर से बोल। दोहरा के बोला।
बाप, मैं बोला, हनीफ ने दोहराया, इरफान बोलता था, वो पत्थरबाजों का हमदर्द था, सलाहकार था। बंडल। पत्थरबाजों का कोई वजूद नहीं, मैं खुद कंफर्म किया। बाप, तुम्हारे को धोखा हुआ। बोले तो। पत्थरबाजों की ये चाल। कोई पता करने आए, तुम्हेरी माफिक भाव दे के पूछने आए तो ऐसी बर्बाद सूरत बना के मिलने का जैसे कल मर जाने वाले हों। सबने आपस में तय किया हुआ था कि कोई भाई कोई बड़ा बाप दरियाफ्त करे या करवाए तो ऐसी पेश आने का। वो साले कच्चा लींबू मेरे से शानपंती में कामयाब हो गए। यकीन नहीं आता। हनीफ अदब से खामोश खड़ा रहा। तेरे को आता है, चिकने? सुल्तान अनिल विनायक की ओर घूमा तेरे को तो आता ही होगा। तेरा तो शुरू से ही इस बात पर जोर था कि हमेरे खिलाफ लूट की दो वारदातें हमेरे से नाउम्मीद, इधर की बदसलूकी की वजह से हमेरे से भड़के हुए फरियारियों ने गिरोह बना कर की थी, गिरोह जो खुद की शनाख्त पत्थरबाज के तौर पर करता था, बरोबर? अब मैं क्या बोले? अनिल असहाय भाव से कंधे उचकाता बोला, मेरी तो किसी ने सुनी नहीं, अभी मैं सुनता है। बोले तो इरफान पत्थरबाजों का सलाहकार, वो इधर की कोई खबरें बाजरिया हनीफ गोगा जानना मांगता था जो पत्थरबाजों के किसी काम आ सकती थी थी। अनिल ने सहमति में सिर हिलाया। अब मेरा सवाल है, इसमें इरफान का क्या फायदा? इरफान को क्या हासिल? वो हमारा सताया हुआ है, कूपर कंपाउंड हमारा सताया हुआ किसी भी तरीके से हमें कोई नुकसान पहुंचता है तो उसको चैन पड़ना लाजमी है। इस मिशन के तहत हमारा हनीफ गोगा इधर उसका जासूस। अब क्या शक है? अब तो ये कबूल कर चुका है। क्या कबूल कर चुका है? कि लूट की वारदात पत्थरबाजों का पत्थरबाजों का ही कारनामा है और इरफान उनका सलाहकार है। हाँ, उसका खास जोड़ीदार शोहाब भी हो सकता है। सुल्तान वापस हनीफ की तरफ घूमा, शोहाब क्या करता है मालूम? नौकरी करता है। हनीफ बोला, जुहू के किसी होटल में मुलाजिम है। किस होटल में? ये तो मालूम नहीं। हाल में कभी कूपर कंपाउंड गया? एक मर्तबा गया, उधर से गुजर रहा था।
घसीट मत बात को, जैसे भी गया गया, क्या देखा वहाँ? कौन लोग रहते हैं आजकल उधर? इरफान और शोहाब के अलावा बोल। कोई नहीं। पक्की करके बोलता है। मेरे को उधर और कोई नहीं दिखाई दिया था, दूसरा होटल। कमाल है। सोहल के सगों में से एक आजकल टैक्सी चलाता है, में नौकरी करता है, फिर वो दोनों सलाहकार और हमदर्द कब को बनते हैं? दोनों काम दिखावे के हो सकते हैं। अनिल धीरे से बोला। टैक्सी चलाना हो सकता है दिखावे का काम, होटल की रेगुलर नौकरी कैसे दिखावे का काम हो सकता है? अनिल ने जवाब न दिया, वो परे देखने लगा। मैं आज ही कूपर कंपाउंड को खड़काने के लिए इंतजाम करता हूँ। वो वापस हनीफ की ओर घूमा। देख, जो जानकारी तूने आगे सरकाई, मोटे तौर पर देखा जाए तो वो पाले के पार किसी काम की नहीं थी, सिवाय इसके कि लूट की जुर्रत करने वालों को हम पत्थरबाज समझने को मजबूर हुए, लेकिन ये तेरी जासूसी के सिलसिले की, हमारे साथ, बिग बॉस के साथ दगाबाजी के सिलसिले की अभी शुरुआत है। जो हरकत तूने की, उसके लिए तेरा बहुत बुरी मौत मरना बनता है। बिग बॉस को तेरी खबर लगेगी, कुबेर पुजारी बॉस को भी तेरी खबर लगेगी तो तेरे को गोटी से लटकाए जाने का हुक्म होगा। हनीफ सिर से पाव तक कांपता दोनों ओहदेदारों को साफ दिखाई दिया। हनीफ गोगा सुल्तान आगे बढ़ा, तेरी जान बच सकती है अगरचे की तू वो काम ईमानदारी से फिर बोलता है, ईमानदारी से करना कबूल करे। पूछ कौन से दो काम? कौन से ददो काम? एक की तेरे को खबर है, क्योंकि वो तेरी खुद की नाकाबिले माफी करतूत है। पहला काम ये है कि आइंदा उस करतूत को नहीं दोहराना, भले ही तेरे सामने पूरी खुदाई तेरी झोली में डालने का लालच लहराया जाए। क्या मैं समझा बाप, ऐसीच करेगा। दूसरा काम सुन, कान खोल के सुन। सुनता है बाप। अभी ये टेम तक जैसे हमेरे पाले में तू उनका जासूस था, अब उनके पाले में तू हमेरा जासूस होगा। तेरे को उधर मेलजोल बढ़ाना होगा और जो इम्पोर्टेंट करके मालूमात उधर से हासिल हो, उनको इधर हमेरे पास लाना होगा। समझ गया बाप? मैं ये सब करेगा तो चक्की के दो पाटों में पिसेगा। साला खजूर। जब एक पार्ट से पिसने का हौसला पहले ही कर चुका तो दो में क्या वांदा है? हनीफ ने बेचैनी से पहलू बदला।
काम में धोखा या कोताही की, दूसरी तरफ के मुलाजे में आके कोई फच्चर डाला तो भी जान बख्शी नहीं। सुल्तान बोला, मैं खुद कमती करेगा तेरे को क्या? बाप, मैं हुक्म के मुताबिक काम करूंगा। बढ़िया, तेरी जिंदगी की डोर मेरे हाथ में है। ये टेम मैं उसको खाली ढील देता है, छोड़ ही नहीं देने का। तू मेरे को जब शानपंती करता दिखाई देगा, मैं डोर वापस खींच लेगा। कोई शानपंती नहीं बाप, जिंदगी दाव पर है, मैं पूरी फरमाबरदारी के साथ काम करूंगा। अपनी खातिर। बरोबर बाप। निकल ले। वाल क्लॉक पर निगाह डालता सुल्तान बोला, बाहर पद्मा को बोल के जाने का पहला फरियादी इधर भेजे। अंदर बाहर से बुरी तरह से हिला हुआ हनीफ गोगा वहां से रुखसत हुआ। शाम ढले विमल की शोहाब से मुलाकात हुई। इरफान तब वहां मौजूद नहीं था, दोपहर से टैक्सी लेकर निकला हुआ था। एक दो छोटी छोटी बातें हैं, शोहाब बोला, अभी सुनना पसंद करेंगे? जरूरा विमल बोला। तो सुनिए, पहली बात तो ये है कि शंघाई मून की होस्टेस शेफाली आज से दो हफ्ते की छुट्टी पर है। एकाएक? पता नहीं, छुट्टी प्री प्लान्ड भी हो सकती है। मुंबई में उसकी रिहाइश की बाबत मालूम करना था। मालूम किया जा सकता था, कोई मुश्किल काम नहीं था, लेकिन फायदा कोई न होता। विमल की भवें उठीं। मुंबई में नहीं है, दोपहर बाद की फ्लाइट से नागपुर चली गई जो कि उसका होम टाउन है। सच में चली गई या ऐसा सुनने में आया? सुनने में ही आया शंघाई मून से, आप वहम में डाल रहे हैं, तो मैं फर्दर कंफर्मेशन की जुगत करूंगा। जरूरत नहीं, मैंने यूं ही व्यवहारिक बात की थी। शंघाई मून में पहुंच कैसे बनाई? मामूली काम था। हॉस्पिटैलिटी बिजनेस में लोग बाग एक दूसरे से कोऑपरेट करते हैं। वहां इतना कहना काफी निकला कि मैं होटल अमृत कॉन्टिनेंटल का सिक्योरिटी ऑफिसर था। यानी जनाब का सिक्योरिटी का अफसर होना काम आया। यही समझ लीजिए। मैनेजर जमशेद कड़ावाला तो अपनी जगह सलामत है या एकाएक उसे भी लंबी छुट्टी पर जाना पड़ गया? ऐसा कुछ नहीं हुआ है।
मिस्टर क्वीन से अपनी मुलाकात के लिए मेरे को उसके कांटेक्ट में रहने को बोला गया था, इसलिए पूछा, वो कांटेक्ट अब आप भूल जाइए, शंघाई मून में अब आपके साथ धोखा हो सकता है। इरफान भी यही कहता था। दुरुस्त कहता था। और एहसान कुरला सलामत है लेकिन अस्पताल में है और इस हालत में है कि हफ़्ते में भी छुट्टी पा जाएगा तो खुशकिस्मत होगा। शुक्र है बच तो गया। मैं नहीं चाहता था वो जान से जाता, बस उतना ही चाहता था जितना तुमने कहा वो भुगत रहा है। साथियों ने अक्ल की फुर्ती दिखाई, फ़ौरन अस्पताल पहुँचाया वरना वही होता जो आप कहते हैं, आप नहीं चाहते थे। उन तीन जवानों की क्या खबर है जिन्हें हमने वैगनार में बेहोश शिवाजी चौ छोड़ा था? खस्ता हाल है, लेकिन अस्पताल से जल्दी छुट्टी पा जाएँगे, कल या बड़ी हद परसों। मालूम पड़ा था कि इस बार मेडिकोलीगल केस बना था, क्या बयान दिया पुलिस को? अभी नहीं दिया, पाखंड कर रहे हैं कि बयान देने के काबिल नहीं। जिनका हुक्का भरते हैं, उनका यही कहने का उनको हुक्म हुआ होगा। ऐसा ही जान पड़ता है। और फ़िलहाल बस। ये सब काम आपने खुद किए। नहीं, सिर्फ़ शंघाई मून वाला काम मैंने खुद किया, बाकी जो किया, आपके मुरीदों ने किया और मेरे को रिपोर्ट किया। बढ़िया। विमल एक क्षण ठिठका, फिर बोला, शोहाब भाई, जैकब टाइम्स परेरा की बाबत कुछ जल्दी हो पाता तो मुझे खुशी होती। उसके बारे में कुछ इम्पोर्ट लीड्स मिली हैं मेरे को, मैं कल आपको यकीनी तौर पर कोई गुड न्यूज़ देता हूँ। गुड। आइल वेटा। रात के नौ बजने को थे। ताज ज्वेलर्स का शोरूम बंद होने की तैयारी में था। स्टाफ छुट्टी करके जा चुका था जबकि भाई लोगों की त्रिमूर्ति के वहाँ कदम पड़े। अनिल विनायक, उमर सुल्तान और उनका बॉस खुद कुबेर पुजारी। कालसेकर उनमें से सिर्फ़ अनिल विनायक से वाकिफ था जिसने दोनों साथियों का परिचय ज्वेलर को दिया। कुबेर पुजारी का बड़े बिल्ड अप के साथ कई क्षण ज्वेलर की ज़ुबान न खुली। आसार अच्छे नज़र नहीं आ रहे थे। वेलकम. आखिर वो सशंक भाव से बोला विराजे।
तीनों उसके सामने विजिटर्स चेयर पर बैठे। बैठते ही अनिल और सुल्तान ने अपनी अपनी कुर्सी पुजारी की कुर्सी से थोड़ा पीछे सरका ली ताकि ज्वेलर पर दोहरा असर हो पाता कि पुजारी इम्पोर्टेंट करके भीड़ था। कैसे आए? ज्वेलर बोला। सवाल तीनों से था पर जवाब के लिए क्यों पुजारी ने पकड़ा, मैं ऐसे कभी किसी के पास नहीं गया। वो रुखाई से बोला, अच्छा। ज्वेलर अनिश्चित भाव से बोला, हाँ, मेरे सामने इम्पोर्टेंट करके मसला है, इस वास्ते आया। मेरे से ताल्लुक रखता? तुम्हारे से भी ताल्लुक रखता। ऐसा क्या मसला है? दो टूक बोले मैं। हाँ जरूरा। सोमवार चार तारीख की जो लूट की वारदात हुई, पन तुम जो किया, ये टेम मेरे को उसकी परवाह नहीं। परवाह नहीं, हाँ यही बोला मैं, परवाह नहीं मेरे को, वजह पूछो। पूछी, बोलो। अभी भाई दो खोखा मांगता है, उसमें सब कवर हो जाएगा, हमेरा नुकसान भी, तुम्हेरी बहरकत भी। दो करोड़ रुपया कल देने का, ककल देने का। बरोबर सुना तुम। मैं दो करोड़ रुपया कहाँ से लाऊंगा? क्यों, क्या हुआ? खड़े पैर कंगाली आ गई। मेरा मतलब है, खड़े पैर दो करोड़ रुपया कहाँ से लाऊंगा? सोचना, अभी रात है, सोचने के वास्ते तुम्हारे पास। देखो, जो कह रहे हो उसका मतलब समझो। क्या समझा? ट्रेडर्स पर आजकल की सख्ती के जमाने में कैश में इतना पैसा किसी के पास नहीं होता। बैंक में तो होता है ना। बैंक से एकमुश्त इतनी बड़ी रकम निकाली जाए तो इनकम टैक्स के महकमे को सख्त जवाबदारी करनी पड़ती है कि वो रकम किस वजह से निकलवाई, कहाँ सर्फ की। मैं क्या ये जवाब दे सकता हूँ कि भाई लोगों की वसूली की मद में सर्फ की? पुजारी ने तुरंत जवाब न दिया। बोले तो फिर बोला, भाई की ये मांग अकेले तुमसे नहीं है, मेरे को पहले से ही अंदाजा था, अंदेशा था, और हीरा करनानी और माधव मेहता से तो होगी ही जिनका मेरी तरह रोकड़ा लुटा बताया जा रहा है, ठीक है। उनके अलावा और भी है। हैं, जानना चाहते हो कौन?
नहीं, लेकिन करनानी और मेहरा को जानता हूँ, इसलिए सवाल है, करनानी कैश पेमेंट लेकर कार बेच सकता है। जवाब ये बात ध्यान में रख कर देना कि देवी कैश ट्रांजैक्शंस पर बड़ी रकमों के नकद लेन देन पर पाबंदी है। कोई कार की पेमेंट नकद ले भी आएगा तो उसको बैंक से ड्राफ्ट बनवा कर लाने को बोला जाएगा या बैंक अकाउंट से ड्राफ्ट बनवाने को बोला जाएगा। मिस्टर पुजारी, ट्रेडर्स पर इनकम टैक्स की बहुत पाबंदियाँ हैं, आजकल कोई नहीं पंगा ले सकता महकमे से। अगर रकम न देने की बुनियाद बना रहे हो तो कान खोल कर सुन लो, अदायगी नहीं टलने वाली। मालूम मेरे को एक बार टालने की कोशिश की थी तो करारा मजा चखने को मिला था। मैं तुम्हारे भाई के हुक्म की उदूली करने की जुर्रत नहीं कर सकता। मरता क्या न करता की तरह इंतजाम करूंगा मैं जैसे तैसे इस बड़ी रकम का, लेकिन वक्त दरकार होगा। कितना? कम से कम एक हफ्ता। नो, दो दिन। कुबेर जी, नहीं हो सकता, हमारी मजबूरी समझो। व्यापारी का आजकल ब्लैकमनी रखना अपनी हालत आ बैल मुझे मार करना है। आज की तारीख में ब्लैकमनी या फिल्म इंडस्ट्री में है, या बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में है, या स्मगलिंग, ब्लैक मार्केटिंग में है, और या फिर तुम जानते ही हो कहाँ है। हफ्ता हरगिज नहीं, तो पांच दिन तो हर हाल में। कुछ क्षण खामोश रहा, फिर बोला, ठीक है, मैं भाई से बात करूंगा, भाई का जो फैसला होगा उसकी खबर तुम्हें मिल जाएगी। हूँ। वो किसकी मार्फत? अनिल विनायक की मार्फत, क्योंकि इससे तुम पहले से वाकिफ हो। ठीक है, इसका जोड़ीदार कुरला कहा गया? कहीं नहीं गया, साथ ही आता पण अनिल बोला, इधर तुम्हारे ऑफिस में मेहमानों के लिए तीन ही कुर्सियां थी। ज्वेलर सकपकाया, उसने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, फिर होंठ भींच लिए। अब एक खास बात, पुजारी बोला, गौर से सुनो, बहुत गौर से सुनो। बोलो। पुजारी ने सुल्तान को इशारा किया। सुल्तान ने एक तहशुदा कागज जेब से निकाला और उसे खोलकर ज्वेलर के सामने रखा। ये, पुजारी बोला, तुम्हारे जैसे सोलह ट्रेडर्स की लिस्ट है, जिनमें से दो को तुम यकीनी तौर पर जानते हो क्योंकि अभी तुमने उनका जिक्र किया था, बाकी तेरह को भी, मुझे यकीन है, तुम जानते ही होगे। बड़े व्यापारी एक दूसरे को जानते ही होते हैं, लिस्ट में सबके नाम, व्यापार, पते, फ़ोन नंबर सब दर्ज हैं। तुमने लिस्ट में दर्ज लोगों को अपने अलावा लिस्ट में दर्ज लोगों को भाई का वो पैगाम पहुंचाना है, जो तुम्हारे तक खुद मैंने पहुंचाया। क्या मतलब क्या मतलब? ज्वेलर अचकचाया मेरे को उनको बोलना है कि भाई को सबसे दो दो करोड़ रुपया माँगता है। हाँ। ये मेरे कहने की बात है। मेरी कौन सुनेगा? सब सुनेंगे। अरे, कोई मेरे को सीरियसली नहीं लेगा। सब समझेंगे मैं मज़ाक कर रहा समझाना सबको तुम सीरियस हो, मज़ाक नहीं कर रहे हो। कमाल है। अजीब हुक्म है। अमल करना चौकसी से। किसी ने मेरी न सुनी? वो मेरी सुनेगा, खब करना। नंबर दो। पुजारी ने फिर सुल्तान की तरफ़ इशारा किया। सुल्तान ने लिस्ट वाला लिफाफा वापस खींचकर उसी पर एक मोबाइल नंबर दर्ज कर दिया। मीटिंग बर्खास्त हुई, बुरे वक्त की तरह आए तीनों वहाँ से रुखसत हुए। शोरूम बंद होते ही घर का रुख करने की जगह कालसेकर ने चैम्बूर का रुख किया और आगे कूपर कंपाउंड पहुँचा। विमल और इरफान से उसकी मुलाकात हुई। ज्वेलर ने संजीदगी से दो जोड़ीदारों के साथ कुबेर पुजारी की शोरूम में विजिट का विस्तृत ज़िक्र किया और उन्हें सोलह व्यापारियों की वो लिस्ट दिखाई जिसमें उसके अलावा हीरा करनानी, कार डीलर और माधव मेहता, फ़िल्म डिस्ट्रीब्यूटर शामिल थे। हम वो खामोश हुआ तो विमल बोला, यानी मवाली अब फटे मुँह से बात कर रहे हैं। क्या बोलूँ? ज्वेलर दयनीय भाव से बोला, मुंबई में भाई लोगों की ऐसी वसूली आम है, मुखालफत दिखाई तो मेरा तो शोरूम ही फोड़ा, कितनों को तो जान से मारा जा चुका है, कितने मुंबई क्या, मुल्क ही छोड़ गए। कैश रकम के इंतज़ाम में वाकई दिक्कत होगी। ज़्यादा नहीं लेकिन शॉर्ट नोटिस मिला तो होगी तो सही। लिस्ट के हवाले से वो लोग जो हुक्म कर गए, मानोगे? हुक्म के मुताबिक फ़ोन कर दूँगा, बाकी वो जाने, उनका काम जाने, क्या उम्मीद करते हैं, सब मान जाएँगे। हाँ, क्योंकि लिस्ट में मेरा, करनानी और मेहता का नाम होने से ये तो निश्चित है कि हम तीनों की तरह वो भी पहले छोटी मांगों के ज़रिए पकाए जा चुके हैं।
मैं कोई जनरल राय दूं तो वो सब मानेंगे? मानेंगे, वाकिफ तो हम सब हैं ही, जिनका एक हाथ दुश्मन हो, वो स्वाभाविक तौर पर दोस्त होते हैं। ओके, लेकिन अब भाई लोग आपका रोल उनके नुमाइंदे का बना गए हैं, तो नुमाइंदे के तौर पर आप ही हो सके तो मेरी दो राय कबूल करें। क्यों नहीं करूंगा? और मैं यहाँ आया किस लिए हूँ? बोलो। आपने पैसा अरेंज करने के लिए हफ्ते का टाइम मांगा, पांच दिन पर आ गए। जब इस बाबत भाई का फैसला सामने आए तो पांच दिन की मोहलत की जिद कीजिएगा, लेकिन चार दिन की मांग से तो बिल्कुल न हिलिएगा, भले ही आपके पास दो करोड़ रुपए नकद अभी हों। मेरी जिद चलेगी? जब यही जिद सोलह जनों की होगी तो यकीनन चलेगी। ठीक, दूसरी बात, आप पुरअसरार उन लोगों को ये कहिए कि बड़ी रकम का मामला है, मांग भाई की तरफ से जारी होनी चाहिए। मैं समझा नहीं। आपको कहना होगा कि ये एहतियात इसलिए बरतनी जरूरी है कि भाई के हवाले से रकम बिचौलिए ही न हजम कर जाएं। ऐसा हो सकता है? न हो भले ही, लेकिन हो क्यों नहीं सकता? भाई को मेरे को फोन करना मंजूर होगा। मामूली काम है, खानापूरी जैसा काम है, क्यों नहीं होगा? आखिर बत्तीस करोड़ की रकम का मामला है। फर्ज करो बिचौलिए वाली थ्योरी अमल में आती है, मेरी जिद मान ली जाती है, मेरे को फोन आता है, भाई बोलता था, जबकि असल में काला चोर बोलता हो तो मेरे को क्या पता लगेगा? मेरे को लगेगा। तो तुम्हें तुम्हें लगेगा? हाँ। कैसे? आपके मोबाइल पर आई भाई की कॉल मैं सुनूंगा। मैं गैंग के एक बहुत ऊंचे मुकाम पर विराजमान मवाली की आवाज पहचानता हूँ क्योंकि उससे रूबरू मिल चुका हूँ, बातें कर चुका हूँ। हर कोई उसे बिग बॉस करार देता था और वह शख्स मिस्टर क्वीन कहलाता था। अगर वही बतौर भाई आपसे फोन पर बात करेगा तो मैं उसकी आवाज पहचान जाऊंगा। तब मैं उससे सीधे सवाल करूंगा कि क्या वो ही गैंग का टॉप बॉस था तो देखेंगे वो क्या जवाब देता है। वो जान गया कि लाइन पर मैं नहीं था तो कैसे जान जाएगा? क्या उसने पहले कभी आपसे बात की? नहीं। तो इस तमाम ड्रिल से मेरे को क्या फायदा होगा? आप यहाँ किस फायदे की उम्मीद से आए थे? ज्वेलर को जवाब न सूझा।
फिर भी फायदा जानना चाहते हैं तो आपको ये फायदा होगा कि दो करोड़ रुपए की अदायगी चार दिन के लिए टल जाएगी। चार दिन बहुत टेम होता है, बाप। इरफान बोला, इस दौरान भाई को दिल का दौरा पड़ सकता है, किसी दूसरे गैंग का ज्यादा जबर भाई उसे शूट कर सकता है, पाकिस्तान हमला कर सकता है, वगैरह। लिहाजा क्या पता चार दिन पूरे होने तक आप रकम की देनदारी से बरी हो जाएं। हम पिछली बार की मुलाकात के बाद से तुम्हारी बाबत मेरे को अंदाजा तो है, फिर भी पूछता हूँ तुम कौन हो? आप कुछ खाना यहीं खाना पसंद करेंगे? मैं समझ गया। वो उठ खड़ा हुआ, चलता हूँ, तुम्हारी हर हिदायत पर अमल करूंगा। आईफोन कौन सा है आपके पास? आई टेन। एक ही कनेक्शन है? एक और है लेकिन उसका नंबर सर्कुलेटेड नहीं है। आईफोन है? नहीं। दैट सूट्स मी फाइन। अपना आई टेन यहाँ छोड़ के जाइए, भाई की कॉल आते ही लौटा देंगे। उसने निःसंकोच आदेश का पालन किया। ग्यारह मई, सोमवार। सुबह के अभी नौ ही बजे थे कि एक इंस्पेक्टर कूपर कंपाउंड पहुंचा। वो उम्र में कोई पैंतालीस साल का था और बाकायदा वर्दी पहने था, खूब हट्टा कट्टा था और सूरत से मवालियों जैसी कठोर शक्ल वाला मराठा जान पड़ता था। आंखों पर पतली कमानियों वाला वैसा काला चश्मा लगाए थे जैसा आजकल पुलिस अधिकारियों का जेवर बना हुआ था। विमल और इरफान संयोग से उस घड़ी बालकनी में बैठे चाय पी रहे थे। नाइट ड्यूटी करके आया शोहाब सो रहा था। पहले इरफान की उस पर निगाह पड़ी। पुलिस वाला। इरफान के मुंह से निकला तीन सितारों वाला। सुबह सवेरे। विमल ने भी नीचे झांका और संजीदगी से सिर हिलाया। क्या मांगता होगा? अभी मालूम पड़ जाएगा। विमल बोला, यहाँ आया है तो होगा तो हमारी ही फिराक में। तब इंस्पेक्टर की ऊपर बालकनी की तरफ निगाह उठी। ए, वो कर्कश स्वर में बोला, नीचे आओ। दोनों नीचे पहुंचे। नीचे वो उन्हें यूं घूरता मिला जैसे नाराजगी जता रहा हो कि उसका हुक्म सुनते ही बालकनी से छलांग मारकर नीचे क्यों नहीं पहुंचे थे। सलाम बोलता है, बाप। इरफान अदब से बोला।
इंस्पेक्टर ने एहसान सा करते हुए एक बार सिर को ऊपर से नीचे हरकत देकर सलाम कबूल किया, फिर घूर कर विमल की तरफ देखा। विमल ने खामोश अभिवादन किया। नाम बोले तो? इंस्पेक्टर सख्ती से इरफान से मुखातिब हुआ। इरफान। पूरा नाम? इरफान अहमद खान चंगेजी। चंगेजी? क्या मतलब? नाम है बाप। अरे नाम का कोई मतलब होता है? होता है पर मालूम नहीं, मतलब बताया नहीं अब्बू ने और किसी से पूछा नहीं। क्या काम करते हो? बेकार के सवाल थे विमल ने महसूस किया जो किसी मसले की बुनियाद के तौर पर नाहक पूछे जा रहे थे। इंस्पेक्टर किसी खास ही वजह से वहां था जिसकी बाबत अपनी मनमाफिक हाजिरी लगा चुकने के बाद वो कुछ उचरता। इरफान ने बताया, ये कौन है? सामने ट्रस्ट का केयरटेकर है, उधरीच रहता है, अभी मेरे साथ सुबह का चाय पीने आया। इधर इंस्पेक्टर ने इरफान की पीठ पीछे इशारा किया, और कौन रहता है? एक भीड़ और है, शोहाब नाम है, जुहू के होटल अमृत में सिक्योरिटी के अफसर की नौकरी करता है। क्या बोला? सिक्योरिटी ऑफिसर की। विमल ने संशोधन किया। उसे बुलाओ। बाप, रात पाली किया, अभी सोता है। उठाओ। इरफान ऊपर गया और आंखें मलते शोहाब के साथ उल्टे पाव वापस लौटा। क्या हुक्म है? शोहाब जम्हाई लेता हुआ बोला। तो इंस्पेक्टर बोला, तुम्हारा नाम शोहाब है? जी हाँ। पूरा नाम? शोहाब अहमद। अहमद। चंगेजी नहीं? नहीं। वजह? इरफान मेरा दोस्त है, मानजाया नहीं है, ये है वजह, आप हुक्म फरमाइए। इधर की बहुत शिकायतें हैं मेरे पास। इंस्पेक्टर रौब से बोला, मालूम पड़ा इधर बहुत लोग जमा होते हैं। आपको हम तीन के अलावा यहाँ कोई दिखाई दिया? या लगा कि कोई होगा, अब नहीं तो पहले जमा होते होंगे। परमानेंट कोई नहीं रहता, कुछ लोग किसी मजबूरी के मारे ओवरनाइट इधर टिकते हैं, बस। मजबूरी क्या?
टैक्सी चलाते हैं, कभी नहीं घर पहुंच पाते जैसे बारिश के मौसम में जो कि आगे आ रहा है तो रात को इधर रुक जाते हैं। अनजान लोग? इरफान के वाकिफ, जोड़ीदार कैब ड्राइवर। सैकड़ों की तादाद में। जनाब, इधर सैकड़ों के लायक गुंजाइश है। हम तीन चार लोग ही ऐसे होते हैं, कभी कभार बरसात में अलबत्ता ज्यादा हो जाते हैं। कितने ज्यादा? आठ दस। ये गैरकानूनी है, टेनेंट वेरिफिकेशन प्रोग्राम के तहत गैरकानूनी है। टेनेंट कौन बोला? ऐसे ओवरनाइट रहने वालों से क्या कोई किराया चार्ज किया जाता है? दोस्त होते हैं वो भीड़ लोग। इरफान बोला, हम पेशा दोस्त होते हैं, फेलो कैब ड्राइवर होते हैं। शोहाब बोला, सब गलत है। इंस्पेक्टर अप्रसन्न भाव से बोला, जिनको तुम लोग यार दोस्त बोलते हो, हो सकता है वो जराइम पेशा लोग हो जिनको कि यहाँ पनाह मिलती है। खाम खा। इरफान तमक कर बोला। शोहाब ने अर्थपूर्ण भाव से उसका कंधा दबाया और विनयशील स्वर में बोला, ऐसा कुछ नहीं है जनाब, फिर भी आपको ऐतराज है तो आइंदा हम उनको इधर नहीं रुकने देंगे। पहले क्यों रुकने देते रहे? अब क्या बोले जनाब? पहले हमें नहीं मालूम था कि हम कोई काबिले ऐतराज काम कर रहे थे। तुम और ये इंस्पेक्टर ने थोड़ी ऊंची करके इरफान की तरफ इशारा किया, इस मकान में रहते हो? जी हाँ। किस हैसियत से? किराएदार है। किसको किराया देते हो? कौन है मकान मालिक? मकान मालिक यहाँ नहीं रहता, सोनपुर रहता है। वो कहाँ है? राजनगर के पास है, वहां से 32 किलोमीटर दूर एक देहाती इलाका है। सोनपुर, जहां उसकी जमींदारी है। राजनगर तो यहां से हजार किलोमीटर दूर है। हाँ। प्रॉपर्टी मुंबई में, मालिक खुद राजनगर में, अभी 32 किलोमीटर और आगे। कैसे मैनेज करता है? नहीं कर पाता, अब बेचने की फिराक में है, ग्राहक ढूंढ रहा है। सोनपुर बैठा। इधर पोचखाना वाला करके एक प्रॉपर्टी डीलर है, उसके जरिए। एडलजी बोमन जी पोचखाना वाला मालूम मेरे को, पारसी प्रॉपर्टी डीलर, बड़ी हैसियत वाला, उससे बात हो चुकी या अभी होनी है।
अभी होनी है, मालिक बरसातों बाद इस काम से इधर आएगा। सब बेच देगा? मेरे ख्याल से सब नहीं। नाम बोले तो? आत्मारामा। माहाना किराया कैसे भरते हो? माहाना नहीं भरते, साल में एक बार भरते हैं, तब मालिक खुद इधर फेरा लगाता है। कब से हो यहाँ? तीन साल से। तीन साल से होटल अमृत की नौकरी में? ये कैब ड्राइवरी में? नहीं, पहले हम दोनों होटल सीव्यू के मुलाजिम थे, वो ढह गया तो मौजूदा काम पकड़े। ये? उसने विमल की तरफ संकेत किया, फिर जवाब मिलने से पहले उसने जोड़ा, खुद बोल। मैं शुरू से ट्रस्ट की नौकरी में हूँ। विमल बोला। मैंने तो सुना है ये तुकाराम करके जो चैरिटेबल ट्रस्ट है, कब का किन्हीं और हाथों में पहुंच चुका है। ठीक सुना है, लेकिन मुंबई में हर किसी को ये बात मालूम नहीं, इसलिए अभी भी इधर जरूरतमंद लोग मदद हासिल होने की उम्मीद में आते हैं। होती है मदद हासिल? कहाँ से होगी, जब आप जानते ही हैं कि सारा सेटअप किन्हीं और हाथों में पहुंच गया हुआ है तो। तो तुम्हारा केयरटेकर का इधर क्या काम है? लोगों को बताना पड़ता है, समझाना पड़ता है कि अब इधर से कोई उम्मीद न रखें। तुम वॉलंटियर हो, फ्री में ये काम करते हो? नहीं, फ्री में तो नहीं करता, यहाँ के कुछ पुराने डोनर हैं जो अभी भी डोनेशन भेजते हैं, वो डोनेशंस ही मेरी तनख्वाह का जरिया है। नाम क्या बोला? नहीं बोला, गिरीश कुमार नाम है। कोई प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी है? ड्राइविंग लाइसेंस था पर अब नहीं है। क्यों? कहा गया? लोकल में कोई पॉकेट मार लिया, पर्स के साथ गया। थाने रपट लिखवाई? गया था लिखवाने, पैसा मांगते थे, पैसे बिना डांट के भगा दिया। अच्छा अच्छा, जास्ती नहीं बोलने का, बैंक अकाउंट भी प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी होता है क्या? बैंक अकाउंट नहीं है।
क्यों? तनख्वाह नकद मिलती है, इसलिए जरूरत नहीं पड़ी। क्यों जरूरत नहीं पड़ी? तनख्वाह से जो बचता है वो पास रखता है। कुछ बचता ही नहीं, मामूली तनख्वाह है, इसलिए नकद मिलती है। कितनी? पंद्रह हजार। बस। बोले तो तनख्वाह नहीं, ऑनरेरियम है। डोनर से यहाँ की आमदनी बंद हो गई तो हो सकता है आइंदा न भी मिले। This is out of order. हर भीड़ के पास कोई न कोई प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी होना जरूरी। मैं नवा ड्राइविंग लाइसेंस बनवाता है न। आप आप ही के थाने आता है। मेरी रिपोर्ट दर्ज करना मेहरबानी होगी। कौन से थाने से हो? पीछे कहाँ से हो? मैं समझा नहीं। अरे मुंबई में किधर से आए? अच्छा, वो दिल्ली से। वहां क्या करते थे? तांगा चलाया था। क्या बोला? तांगा। तांगा चलाता था। जैसे इधर कभी विक्टोरिया होती थी, वैसे उधर तांगा होता था। जैसे इधर विक्टोरिया बंद हो गई, वैसे उधर तांगा बंद हो गया, यानी मैं बेरोजगार हो गया। फिर इधर आ गया। अब तीन साल से इधर हूँ। कोई पढ़ाई लिखाई न की? इंटर पास हूँ। वहां रहते कहाँ थे? होटल ओबराय इंटरकॉन्टिनेंटल में। मजाक मत करो। मजाक तो आप कर रहे हो। कहाँ रहता होगा अकेली जान तांगा चलाने वाला? जहां घोड़ा रहता था वहां मैं रहता था। कहा? तौबा। घुड़साल में। गुस्ताखी माफ जनाब। तो इसमें काबिल एतराज क्या है? गैरकानूनी क्या है? ये मनी लॉन्ड्रिंग का केस हो सकता है, दो नंबर का रोकड़ा ठिकाने लगाने का केस हो सकता है। मालिक को अपने सोर्स ऑफ इनकम की, सोर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट की सफाई देनी होगी। मालिक तुकाराम था, जिसके नाम से उधर उस सामने मकान में चैरिटेबल ट्रस्ट चलता था, जो इंतकाल फरमा गया।
मैंने सुना है तुकाराम का नाम, जो गैंगस्टर होलीमैन था, उसकी जिंदगी में उसका मकान गिरवी था। अभी जिस पारसी प्रॉपर्टी डीलर का मैंने नाम लिया, उसी के पास साठ लाख रुपए में गिरवी था। रुपए पैसे से इतना मोहताज शख्स इतनी प्रॉपर्टी का सारे कंपाउंड का मालिक कैसे बन गया? हम क्या जाने, हम तो महज किराएदार हैं। जब तुकाराम इस दुनिया में नहीं है तो किसके किराएदार हो? कोई वारिस भी तो होगा तुकाराम का, या सारा कंपाउंड ही धर्मार्थ है, चैरिटी के लिए है? ऐसा तो नहीं है। तो कैसा है? कौन है वो शख्स जो बाई इनहेरिटेंस मौजूदा प्रॉपर्टी का मालिक है? जनाब, जरा अपनी याददाश्त पर जोर देने की तकलीफ कीजिए, ये सब आप पूछ चुके हैं, हम बता चुके हैं। आत्माराम नाम है लीगल हायर का, जो कि तुकाराम का सगा भांजा है और तुकाराम का इकलौता जीवित करीबी रिश्तेदार है। आत्माराम तुकाराम की सगी बहन का बेटा है। उसे इधर बुलाओ। जनाब, मैंने बोला न वो। सुना मैं, याद है मेरे को क्या बोला। सोनपुर इंग्लैंड में नहीं है, फ्रांस में नहीं है, हिंदुस्तान में ही है। इधर की ओनरशिप के तमाम कागजात के साथ उसको इधर बुलाओ। उसको इतनी प्राइम प्रॉपर्टी के सोर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट की भी जवाबदारी करनी होगी, भले ही इन्वेस्टमेंट अपनी जिंदगी में उसके स्वर्गवासी मामू ने की हो, मर के कोई ऐसी इंक्वायरी की जिम्मेदारी से बरी नहीं हो जाता। ऐसी इंक्वायरी करना पुलिस का काम नहीं है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का काम है, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का काम है, इकोनॉमिक ऑफेंसेस विंग का काम है, पुलिस का भी काम है। पुलिस का काम मदद मांगी जाने पर इन महकमों में से किसी की मदद करना है, तब मदद करना है जब वो मदद की जरूरत जाने। ज्यादा कानून बघारने की जरूरत नहीं, ये पुलिस का भी काम है। तब है जब किसी ने एफआईआर दर्ज कराई हो। तुम्हें क्या मालूम नहीं कराई? कराई है तो एफआईआर की कॉपी देना। किसको? तुम्हें, जो यहाँ किराएदार हो। केयरटेकर को। ये सामने ट्रस्ट वाले मकान का केयरटेकर है। ये अक्खे कूपर कंपाउंड का केयरटेकर है। सब बंद इमारतों की चाबियां इसके पास रहती हैं। ये दिखाए ऐसा कोई कागज पर्चा जो इसके इस स्टेटस की तस्दीक करता हो। इंस्पेक्टर विमल की ओर घूमा है, तेरे पास ऐसा कोई डॉक्यूमेंट तो लेके आ, मैं ठहरता है इधर।
बाप, ये जैसा बोलेगा इरफान सर्द लहजे से बोला वैसा करेगा, पर पहले मेरे को एक बात का जवाब मांगता है। क्या बात? इंस्पेक्टर भुनभुनाया। किसका भड़वा है? किसी नेता का या किसी भाई का? इंस्पेक्टर का चेहरा लाल होने लगा, उसका हाथ थप्पड़ की तरह घूमा। विमल ने रास्ते में ही हाथ थाम लिया। इंस्पेक्टर ने खरबरपा निगाह विमल पर डाली। हाथ छोड़। वो सांप की तरह फुंफकारा। फौजदारी नहीं। विमल शांति से बोला, अगर तफ्तीश के लिए आए हो तो तफ्तीश करो, फौजदारी नहीं। हाथ छोड़। तमीज से बोलो, छोड़ता हूँ। इंस्पेक्टर कसमसाया, अपनी पुरजोर कोशिश से वो हाथ नहीं छुड़ा सका। हाथ छोड़ो। आखिर बोला, विमल ने हाथ छोड़ दिया। बावर्दी पुलिस अफसर पर हाथ डाला। फौरन वो फिर गरजने लगा। नतीजा गंभीर होगा। तेरा भी। इरफान बोला, अकेला आया, लाश का पता नहीं लगेगा। धमकी देता है? देता है न। गिरफ्तार करके थाने लेके जाऊंगा। अकेला। तीन जनों को। तू एक पुलिस अफसर से ऐसे। भड़वे को पुलिस अफसर तेरे जैसे होते हैं। भाई लोगों का मैला चाटने वाले। पता नहीं, विमल धीरे से बोला, पुलिस वाला है भी या नहीं, शोहाब ने सहमति में सिर हिलाया। जनाब, फिर बोला, आप भी तो कोई प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी दिखाइए ताकि हमें पता लगे कि आप असल में पुलिस इंस्पेक्टर हैं। भाड़े की खाकी वर्दी पहने कोई बहुरूपिये नहीं, जैसा इरफान ने कहा, किसी नेता या भाई के। शटअप। इंस्पेक्टर फिर भड़का। यही बताइए, कौन से थाने से हैं, थाने से हैं, या पुलिस के किसी और महकमे से हैं, और नाम? बोले तो नाम तो वर्दी पर लगी नेम प्लेट पर ही लिखा है। शोहाब ने आगे झुककर नाम पढ़ने की कोशिश की तो इंस्पेक्टर ने वर्दी की दाईं जेब के ऊपर लगी नेम प्लेट उतारकर जेब में रख ली। उसके बाद उसने शोहाब को मुंह खोलने का मौका न दिया। वो कठोर, अधिकारपूर्ण, खास पुलिसिया लहजे से बोला, मेरी बात सुनो गौर से, अभी जो जिसने वाहियात मेरी बाबत बका, मैं उसे नजरअंदाज कर रहा हूँ क्योंकि आइंदा जो कुछ यहाँ होगा उससे उसकी सारी कसर निकल जाएगी। मैं तुम लोगों को दो दिन का वक्त लोगों को देता हूँ।
जो भी इधर का मालिक है, दो दिन के अंदर बमय कागजात यहाँ मौजूद दिखाई दे, वरना प्रॉपर्टी की अटैचमेंट का हुक्म जारी होगा और तुम गुंडा एक्ट के तहत गिरफ्तार किया जाएगा। दस साल की लगेगी, परसों आता हूँ, इसी वक्त बैक अप के साथ, तब तक यहाँ से फरार होना चाहो तो तुम्हें खुली छूट है। उसने मुंह फेरा और लंबे डग भरता वहां से रुखसत हो गया। पता नहीं आया कैसे था। पीछे इरफान बड़बड़ाया, कोई पुलिस की बाइक नहीं, जीप नहीं, कहीं सच में तो नकली नहीं था। नहीं, नकली नहीं था। विमल गंभीरता से बोला, लेकिन तेरे अंदाजे के मुताबिक भाई लोगों का भड़वा बराबर था। भाई लोगों की हिदायत और किसी जरूरत के तहत ही वो वर्दी का रौब दिखाकर हम लोगों को हड़काने आया था। फिर तो आगे भी प्रॉब्लम करेगा। शोहाब चिंतित भाव से बोला। और हम, इरफान भी अब चिंतित दिखाई दिया, आत्माराम कहाँ से लाएंगे, कागजात कहाँ से लाएंगे? आत्माराम तो तुका की जिंदगी में बाप तू ही था, जबकि कंपनी का तब का टॉप बॉस इकबाल सिंह तुका पर चढ़ दौड़ा था और उसे वहां मौजूद तेरे को सोनपुर से आया अपनी बहन का लड़का बताना पड़ा था। अब जबकि तेरे को पहले ही ट्रस्ट का केयरटेकर बताया जा चुका है, तो तू भांजा आत्माराम तो अब बन नहीं सकता। फिर शोहाब बोला, हम उस इंस्पेक्टर का नाम तक नहीं जानते। जानते हैं। विमल शांति से बोला, वर्दी पर नेम प्लेट का जिक्र आखिर में आया था, बाकी टाइम नेम प्लेट वर्दी पर मौजूद थी और उस पर से मैंने उसका नाम पढ़ा था। अच्छा, क्या नाम था? रामदास महाडिक। नाम मालूम है तो ये पता लगा लेना कोई मुश्किल काम नहीं है कि वो कौन से थाने में ड्यूटी करता है। मैं मालूम कर लूंगा। गुड। लेकिन सबसे पहले चैम्बर पुलिस स्टेशन ट्राई करना, क्योंकि वो फासले से आया नहीं हो सकता। वो तो मैं करूंगा, लेकिन जो वार्निंग उछाल के गया उसका क्या होगा? उसके लिए मेरे पास एक तुरूप का पत्ता है, चल के देखता हूँ। हमारे पास दो दिन है, दो दिन तो हम इंतजार कर ही सकते हैं कि हमारी चाल कारगर हुई या नहीं। उम्मीद क्या है? इरफान बोला, होगी। अगर मुंबई के पुलिस कमिश्नर अभी भी जुआरी ही है तो पूरी उम्मीद है कि होगी। वही है। शोहाब बोला, मालूम मेरे को। गुड।
दोपहर के करीब रुआंसी सूरत बनाए हनीफ गोगा कूपर कंपाउंड पहुँचा और इरफान और शोहाब के रूबरू हुआ। क्या हुआ तेरे को? इरफान बोला, अम्मी इंतकाल फरमा गई या अब्बू जान फौत हुए? इरफान भाई, हनीफ सूरत जैसी ही रुआंसी आवाज से बोला, मजाक न करो। क्या हुआ? जान जाते जाते बची। कब? कैसे? कहा? कल शिवाजी चौक पर, वहां के ऑफिस में, जहां कल अनिल विनायक के साथ एहसान भाई की जगह उमर सुल्तान मौजूद था। का खास है। यानी हनीफ को पास्कल के बार में हुए एहसान कुरला के बहाल की कोई खबर नहीं थी। क्या बड़ी बात थी। आखिर हनीफ मामूली प्यादा ही तो था। ऊपर वालों की हर बात की खबर उसे कैसे होती? जान कैसे जाती बची तेरी? प्रत्यक्षता इरफान ने पूछा। उमर सुल्तान गोली मारने लगा था। अरे, ऐसा क्या हो गया था? ठीक से, तफसील से बता। हनीफ ने पिछले रोज का तमाम किस्सा बयान किया। ओ, वो चुप हुआ तो इरफान बोला तो उधर उनकी पकड़ में आ गया कि पिछले मंगलवार वैगनार में अनिल विनायक और एहसान कुरला जो डायलॉग करता था वो तू सुनता था और तूने उसे पत्थरबाजों की स्टोरी को इधर पहुंचाया था। इरफान भाई, सब तुम्हारे मुलाजे की वजह से हुआ। उमर सुल्तान ने मेरे को गोली मारने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। दिन दहाड़े चलते ऑफिस में सबको डिसमिस करके खाली एक चपरासी को छोड़कर जिसको मेरी लाश ठिकाने लगाने का हुक्म हुआ था। बचा कैसे? वापस उनके लिए इधर की जासूसी करना कबूल किया। इरफान ने शोहाब की तरफ देखा। हो सकता है। शोहाब धीरे से बोला, भरता क्या न करता। वही तो। हनीफ का वक्ती तौर पर स्थिर हुआ लहजा फिर रुआसा हुआ। बाकायदा हुक्म हुआ कि मैं जानबख्शी चाहता था तो जैसे मैं उधर की जासूसी करता था वैसे मैं इधर की करूं, मैं हालात को पूरी तरह से नॉर्मल रखूं और यहाँ की खबरें उधर पहुंचाऊं। यहाँ क्या रखा है? शोहाब बोला।
यही बोला मैं। हनीफ व्यग्र भाव से बोला, पर उमर सुल्तान बोला, जब इधर की बात उधर पहुंचाई, इधर वालों के कहने पर उधर पहुंचाई तो कुछ तो रखा ही होगा इधर। शोहाब भाई, इस बात का मेरे पास कोई जवाब नहीं था। शोहाब ने वापस इरफान की ओर देखा। तेरी प्रॉब्लम ये है, इरफान बोला कि तेरे को इधर की जासूसी करने का हुक्म है, तूने जासूसी में कोई कामयाबी दिखानी है, तभी तेरी जान बख्शी होगी, बरोबर? हाँ। रहेगा किसकी तरफ? हमारी तरफ या उनकी तरफ? हनीफ ने आहत भाव से उसकी तरफ देखा। ऐसे न देख, अमली बात है इसलिए सवाल पूछा, दो खसम कर सकेगा? उसने इनकार में सिर हिलाया। तो फैसला कर, मौजूदा हालात के तहत आइंदा किसकी तरफ होगा? तुम्हारी तरफ। वो बेहिचक बोला। शाबाश, मेरे को तेरे पर, तेरी बात पर एतबार। अब तेरा प्रॉब्लम ये है कि उधर अपना क्रेडिट बना के रखने के वास्ते तेरे को इधर की कोई करारी खबर मांगता है जिसे तू उधर परोस सके, क्या? हाँ। मैं करता है तेरी जरूरत पूरी, परसों सुबह इधर आना। परसों। मायूस हो के दिखाने की जरूरत नहीं है, अकल से काम लेने की जरूरत है। अभी से इधर कुछ लेके जाएगा तो वो समझ जाएंगे कि बनाई हुई बात थी, फिर कैसे उधर तेरा क्रेडिट बनेगा? उल्टे शोहाब बोला, डिस्क्रेडिट होगा तेरे नाम की हालात के दबाव में आकर। तूने एक फर्जी बात गढ़ ली और उसके आसरे वाहवाही लूटने की कोशिश की। वो बोलते हैं न, सहज पके सो मीठा होए, मालूम? हाँ हाँ। हनीफ बोला। परसों आना, तेरे लिए एक करारी खबर उधर परोसने के लिए पका कर रखेंगे। ऐसी की, शोहाब बोला, सुनने वाला तेरी जासूसी की तारीफ करे। ऐसी खबर, हनीफ गोगा संदिग्ध भाव से बोला, इधर का नुकसान नहीं करेगी? नहीं करेगी। इरफान बोला, खबर ऐसी होगी कि सुनने वालों को सुनते ही जांच जाएगी, पर हमेरे वास्ते उसका होना न होना एक बराबर होगा। अब राजी? हाँ, तो परसों सुबह न आ सके तो फोन करना, मैं सुबह जरूर। बढ़िया, निकल ले। वो उठ खड़ा हुआ पर रुखसत न हुआ। अब क्या है? इरफान शुष्क लहजे से बोला। मेरे से तुका के ट्रस्ट के बारे में पूछा गया था जो सामने चलता है। चलता था, कैसा भीड़ है तू उनका जो इतना भी नहीं जानता।
तेरे बाप लोगों की वजह ही से तो शोहाब बोला, इधर सब उजड़ गया। आती बार हनीफ बोला, मैंने उधर का दरवाजा खुला देखा था, इस वास्ते पूछा। एक केयरटेकर होता है उधर। ओ, नाम बोले तो? काहे वास्ते? इरफान तीखे स्वर में बोला, क्या करेगा नाम का, कुछ नहीं। वो यूं बोला जैसे बड़बड़ा रहा हो, ऐसी पूछा जाता है। खुदा हाफिज। मुंबई पुलिस कमिश्नर जुआरी की मॉर्निंग में होम मिनिस्टर से मीटिंग थी, जिसकी वजह से अपने ऑफिस पहुंचने से पहले कमिश्नर साहब को सचिवालय पहुंचना पड़ा था, जहां 10 मिनट की मीटिंग के लिए उन्हें ढाई घंटे इंतजार करना पड़ा था। नतीजतन अब दो बजे कमिश्नर साहब फोर्ट में स्थित अपने ऑफिस में पहुंचे थे। आते ही उन्होंने अपने लिए कॉफी का ऑर्डर दिया था, जो वो जानते थे कि कभी कभार ही बढ़िया बनती थी, पर उन्हें यकीन था कि क्योंकि कॉफी कमिश्नर साहब के लिए थी इसलिए उसे बढ़िया बनाने की कोशिश जरूर की जाएगी। उनकी ऑफिशियल मेल उनका पीएस देखता था, जो कि डिप्टी कमिश्नर के रैंक का था, लेकिन पर्सनल मेल कमिश्नर साहब हमेशा खुद देखते थे। मेल देखने का सिलसिला शुरू हुआ तो उन्होंने पाया कि एक मेल कदरन लंबी थी। तब तक पहुंच चुकी कॉफी के साथ उन्होंने छोटी मोटी टेक्स्ट वाली मेल पहले देखी, फिर आखिर में लंबी मेल की तरफ तवज्जो दी थी। लिखा था, परम आदरणीय कमिश्नर जुआरी साहब, सादर प्रणाम के बाद मैं आपको राजा गजेंद्र सिंह की याद दिलाना चाहता हूं, जिनसे आप जब होटल सीव्यू आबाद था तो कई मर्तबा मिले थे, जैसे कि ओरिएंटल होटल्स एंड रिजॉर्ट्स के चेयरमैन रणदीवे की बेटी की शादी में, जैसे नए साल की होटल द्वारा आयोजित पार्टी में जिसमें आप सपत्नीक पधारे थे। मुझे उम्मीद है राजा गजेंद्र सिंह को आप भूले नहीं होंगे, फिर भी उनका परिचय दोहराता हूँ। Raja Gajendra Singh, NRI from Nairobi and the last beacon of the royal family of Patiala and also owner of Hotel Seaview by virtue of a long-term lease from Oriental Hotels and Resorts. Sir, hotel Seaview के नेस्तनाबूद हो जाने के बाद राजा साहब की बाबत और किसी साजिश के तहत धराशायी हुए होटल सीव्यू की बाबत आपके तलब किए खाकसार आपके ऑफिस में आपके हुजूर में पेश हुआ था और अपना परिचय राजा साहब के प्राइवेट सेक्रेटरी अरविंद कौल के पर्सनल असिस्टेंट विमल के तौर पर दिया था। खाकसार उम्मीद करता है कि आप उसे भूल नहीं गए होंगे। भूल गए हैं तो ये मेल बेमानी है, नहीं भूले तो बाउम्मीद मैं आगे बढ़ता हूँ।
सर, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि होटल सीव्यू के ढह जाने की वजह से 200 आदमी मरे थे, जिनमें सवा सौ से ज्यादा होटल स्टाफ था। उस हादसे के बाद उन सवा सौ आदमियों के भाईबंदों ने जिस वाहिद शख्स को उस हादसे का जिम्मेदार ठहराया था, वो राजा गजेंद्र सिंह थे, जबकि हादसे के दौरान वो मुंबई में भी नहीं थे, मुंबई से हजार किलोमीटर दूर राजनगर में थे। फिर भी स्टाफ के भाईबंद सिर्फ और सिर्फ राजा साहब को हादसे में हुई सवा सौ मौतों के लिए जिम्मेदार ठहराने लगे थे और नतीजतन राजा साहब के खून के प्यासे हो उठे थे। ऐसी विकट स्थिति में आपने खाकसार को पुलिस हेडक्वार्टर में अपने ऑफिस में बुलाकर तस्लीम किया था कि आप राजा साहब से मुतासिर थे, उनको दोस्त मानते थे। होटल ढहने की वजह से उनके सिर पर मंडराते खतरे से वक्त रहते उनको आगाह करना अपना फर्ज मानते थे और आपने बाजरिया खाकसार राजा साहब को ये पैगाम भिजवाया था जिसका लुबोलुआब ये था कि मुंबई का माहौल उनके लिए गर्म था, इसलिए वो जहां से आए थे वहां वापस चले जाएं, यानी फौरन फौरन से पेशतर नैरोबी वापस लौट जाएं। कहना न होगा कि फौरन ही राजा साहब ने आपकी माकूल वक्त रहते हासिल हुई राय पर अमल किया था और हमेशा के लिए मुंबई को अलविदा बोलकर नैरोबी वापस लौट गए थे। सीव्यू की ट्रेजेडी के दौरान राजा साहब के private secretary Arvind Times Kaul Kathmandu में थे, जो होटल की ट्रेजेडी और राजा साहब के नैरोबी लौट जाने की खबर सुनकर मुंबई लौटे ही नहीं थे, सीधे कहीं और शायद दिल्ली चले गए थे। पीछे अकेला खाकसार, अरविंद कौल का पर्सनल असिस्टेंट विमल रह गया था, जो कुछ अरसा सायन में एक दोस्त के पास रहा था, फिर कूपर कंपाउंड में इरफान और शोहाब के साथ, जिनसे आप वाकिफ हैं, अपने ऑफिस में रूबरू मिल चुके हैं, रहने लगा था और खाकसार अभी भी वहां रहता है। सर, आपके सामने कूपर कंपाउंड की, जो आज ही पैदा हुई, दुश्वारी का जिक्र करने की हिम्मत इसलिए कर रहा हूँ कि आपको राजा साहब की दोस्ती की कद्र थी और रूबरू मुलाकात के दौरान आपने मुझे अभयदान दिया था कि मैं जब चाहता सीधा आपसे संपर्क कर सकता था। उस आश्वासन के ज़ेरे साया मैं अर्ज करना चाहता हूँ कि तुकाराम के स्थापित किए चैरिटेबल ट्रस्ट को, जिससे कि आप वाकिफ हैं, गुस्ताखी की माफी के साथ अर्ज है, लोकल गैंगस्टर्स टेकओवर कर चुके हैं और उनकी पेश इसलिए चल गई है और चल रही है क्योंकि उनको रोकने वाला कोई नहीं।
फिर भी वहाँ हम तीन जनों को चैन से नहीं रहने दिया जा रहा। आज सवेरे एक बावर्दी इंस्पेक्टर नाम रामदास महाडिक कूपर कंपाउंड पधारे और उधर की प्रॉपर्टी को लेकर गड़े मुर्दे उखाड़ने लगे। ज्यादतियों से पिरोई उनकी विजिट की पूरी रिपोर्ट इस मेल के साथ संलग्न है। अब वो हमें हुक्म दे के गए हैं कि दो दिन में हम प्रॉपर्टी की खरीद के तमाम कागजात उन्हें दिखाएँ, साबित करके दिखाएँ कि वो मनी लॉन्ड्रिंग का केस नहीं था, इन्वेस्टमेंट वाइट मनी से थी। सर, इंस्पेक्टर साहब की उस विजिट का मकसद साफ है कि जैसे हाल में तुकाराम चैरिटेबल ट्रस्ट को हाईजैक कर लिया गया, वैसे वो आइंदा कूपर कंपाउंड को ही हज्म कर जाने की फिराक में थे। सर, सारी मुंबई को मालूम है कि तुकाराम चैरिटेबल ट्रस्ट ने मुंबई के गरीब गुरबा की कितनी मदद की है, कितनी खिदमत की है। लोग बाग इस हद तक कृतज्ञ हैं कि नहीं जानते असल में मदद कहाँ से हासिल हुई, लेकिन समवेत स्वर में कहते हैं चैम्बर से हासिल हुई, चैम्बूर का दाता से हासिल हुई। सर, गुस्ताखी की फिर माफी के साथ अर्ज है, पुलिस गैंगस्टर नेक्सस का कोई भला आदमी मुकाबला नहीं कर सकता, लिहाजा अगर आप हमारी फरियाद को अनसुनी करेंगे तो नतीजा चैम्बूर का दाता नाम की जो मिथ खड़ी है उसकी असामयिक मौत होगा। Vineet Vimal X P A to P S of Raja Gajendra Singh. Commissioner साहब ने मेल एक बार फिर पढ़ी, फिर फोन उठाकर लाइन पर अपने प्राइवेट सेक्रेटरी को लिया और बोले, इंस्पेक्टर रामदास महाडिक, पता करो कौन से थाने में ड्यूटी करता है, फिर जिस जोन में वो थाना आता है उसके डीसीपी से मेरी बात कराओ। कमिश्नर साहब ने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। वो कुछ देर यूं मेज खटखटाते रहे जैसे किन्हीं पुराने ख्यालों में खो गए हों। What a man! आखिर उनके मुंह से निकला what a man. चार बजे के करीब विमल के पास मौजूद ज्वेलर कालसेकर का फोन बजा। उसने कॉल रिसीव की। कुबेर पुजारी बोलता है, कर्कश आवाज आई, अभी भाई बात करता है, लाइन पर रहने का। यस, विमल बोला। भाई, जो कोई भी वो था कालसेकर की आवाज पहचानता नहीं हो सकता था और उसके विमल की आवाज पहचानता होने का तो कोई मतलब ही नहीं था। फिर भी विमल ने अपनी आवाज भरसक छुपाने की कोशिश करते उससे बात करने का फैसला किया। हल्लो। थोड़ी देर बाद नई धृष्ट आवाज आई, कालसेकर बोलता है। हाँ, विमल बोला।
ज्वेलर? हाँ। मेरे से बात करना माँगता था तुम? हाँ। किस वास्ते? कुबेर पुजारी जो है, सब ठीक से एक्सप्लेन नहीं किया। किया, लेकिन बड़ा प्रोजेक्ट था, ज़िम्मेदारी का प्रोजेक्ट था, इसलिए ऊपर से कंफर्मेशन होती तो बेहतर होता। अभी हुई न ऊपर से जो है, कन्फर्मेशन। मैं बात करता है न। शुक्रिया। मांग की बाबत जो है, मेरी जुबानी सुनना माँगता था न, ताकि कन्फर्म होता कि मेरे हवाले से है, रोकड़ा जो है, बिचौलिए न हज्म कर जाएँ। हाँ। अभी मांग जो है, मैं जारी करता है, तो तुम्हारे को तसल्ली रोकड़ा जो है, बिचौलिए नहीं हज्म कर सकते। हाँ। बढ़िया, अभी बाकी बात मेरे से सुनने का, रोकड़े के इंतज़ाम के वास्ते कुबेर दो दिन दिया जो तुमको कमती लगा, मैं टाइम जो है, चार दिन करता है। लेकिन मैं कुबेर भाई को एक हफ़्ता बोला। पाँच दिन बोला, अभी चार दिन। लेकिन सुनता नहीं है तुम चार दिन, एक शर्त के साथ। सशर्त के साथ। हाँ। हफ़्ते से चार दिन। वो भी शर्त के साथ। हाँ, अभी शर्तें सुनने का, टोटल रोकड़ा जो है, पाउंड या डॉलर या यूरो में तो टाइम की मोहलत चार दिन वरना दो दिन। मेरे को दो करोड़ की पेमेंट का इंतज़ाम फॉरेन करेंसी में करने का। सबको सबको जो है, दो करोड़ की पेमेंट का इंतज़ाम फॉरेन करेंसी में करने का और ऑनवर्ड डिलीवरी के लिए जो है, तुमको सबसे कलेक्ट करने का। क्या? लेकिन मैं कलेक्शन की इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी अकेला कैसे ले सकता हूँ? सोचना कोई तरकीब ऐसी नहीं करेगा तो मोहलत जो है, दो दिन बोले तो परसों शाम तक। ये ज्यादती है। है ना? तुम साला जब भाई के साथ शानपंती किया तो नतीजा जो है, सोच के किया था। अभी बोले तो सजा, खामियाजा सब नई रकम की अदायगी में शामिल है। अभी ये नहीं बोलने का कि शानपंती सबने न किया, जिन्होंने न किया वो तुम्हेरी, तुम्हेरे जैसों की सजा को जो है, अपने लिए वार्निंग जाने, फैसला अभी करने का कि टाइम जो है, दो दिन माँगता है या चार दिन। मैं वेट करता है। चार दिन।
बढ़िया, अभी पिछले दो टाइम की तरह जो होगा, रात को नहीं, दिन में होगा, दिन में रश ओवर में जो है, फॉरेन करेंसी में तमाम का तमाम रोकड़ा जो है, अपनी निगरानी में खुद शिवाजी चौक पहुँचाने का। क्या? अभी ये बोल के तुम्हारा लिहाज करता है कि तब तुम्हारे साथ हमेरे भीड़ू भी होंगे जो जब टाइम आएगा तो तुम्हारे शोरूम पर जो है, तुमको रिपोर्ट करेंगे। वो तुम्हारी मेहरबानी है, मैं उसके लिए थैंक यू बोलता हूँ लेकिन कैश ट्रांजैक्शन में आखिरकार ज़िम्मेदारी किसकी होगी? तुम्हारी। नो। नेवर। क्या बोलता है तुम? जब पहले ही मेरे पर शक किया जा रहा है और मेरे लिए सजा तजवीज की जा रही है, खामियाजा तजवीज किया जा रहा है, तो इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी भला मैं कैसे ले सकता हूँ? तुम्हारे इसरार पर, तुम्हारे हुक्म पर मैं बाकी पंद्रह ट्रेडर्स के लिए बैंक बनने को तैयार हूँ लेकिन डिलीवरी की ज़िम्मेदारी ओढ़ने के लिए मैं बिल्कुल तैयार नहीं, गड़बड़ी न करें, फिर कोई ऊंच नीच हो जाए तो तुम्हारा क्या जाएगा? तुम तो फिर नई मांग खड़ी कर दोगे, फिर के बाद फिर मांग खड़ी कर दोगे। अभी खुद इंसाफ करने का क्या ये जायज़ होगा, मुनासिब होगा? कुछ क्षण खामोशी रही। ओके। आखिर आवाज़ आई डिलीवरी जो है, हमारे भीड़ हैंडल करेंगे, पर डिलीवरी के ठिकाने तक तुम्हें उनके साथ मौजूद रहना होगा। जब ज़िम्मेदारी मेरी नहीं होगी तो साथ मौजूद किस लिए रहना होगा? क्योंकि मैं ऐसा बोला, अब इसके बाद जो है, आगे हुज्जत नहीं करने का, क्या? अच्छी बात है। अच्छी बात है तो फिनिश करें मैं। नहीं, अभी नहीं, प्लीज़। सुनता है। मैं दो बातें जानना चाहता हूँ, ज़रूरी जान के जवाब देने का गुजारिश है। बोलो। तुम्हारा नाम क्या है? क्यों पूछता है तुम? जिसको बत्तीस करोड़ रुपया नजर करना हो, उसका नाम तो मालूम होना चाहिए। क्या पता दोबारा कभी फिर वास्ता पड़ जाए। मिस्टर क्वीन, एल्फ्रेड क्वीन, दूसरी बात बोलो तुम। गैंग का टॉप बॉस है, तत्काल जवाब न मिला। मैं जो है फिर शुष्क जवाब मिला बिग बॉस है, लाइन कट गई। विमल ने मोबाइल करीब बैठे इरफान के सामने मेज पर रखा, क्या समझे? फिर बोला, तू बोल बापा। इरफान बोला, मैं तो औना पौना ही समझा, क्योंकि तरफ की बात तो मैं नहीं सुन सकता था न। दूसरी लाइन पर वही आदमी था जो परसों रात हम जुहू के बंगला नंबर सात में मिला था। कैसे जाना?
उसकी आवाज़ पहचानी और आवाज़ से ज़्यादा उसके तकिया कलाम से जाना जो बोलता था, उसके बीच बीच में आतन जो है पिरोता था। उसकी ये आदत मैंने बंगले में भी नोट की थी जबकि बाजरिया ट्रांसमीटर मैंने उसे लंबा सुना था। फिर तो अच्छा किया, बाप, कि फोन पर आवाज़ बदल कर बोला। हाँ, शुक्र है, ऐसा न हुआ। वो जान जाता लाइन पर ज्वेलर कालसेकर नहीं था क्योंकि भले ही वो कालसेकर की आवाज़ से वाकिफ नहीं था लेकिन तेरी आवाज़ तो पहचान लेता। फिर वो कालसेकर की आवाज़ कैसे होती? वही तो। नाम मिस्टर क्वीन। शंघाई मून के मैनेजर जमशेद कड़ावाला ने इसी नाम से उसका हवाला दिया था। जूहू के बंगले में बुलावे की जो जनाना काल मेरे को आई थी, उसमें भी जिस बिग बॉस से मिलने का मैं तमन्नाई था, उसका नाम मिस्टर क्वीन बताया गया था। बिग बॉस। लेकिन टॉप बॉस नहीं, टॉप बॉस के बारे में दो टूक सवाल किया तो मिस्टर जो है बड़ी सफ़ाई से टाल गया। टॉप बॉस कोई और? अब यकीन है मेरे को, भाई लोगों का गैंग का निज़ाम सीढ़ी दर सीढ़ी चलता है, जैसे बखिया के टाइम में कंपनी का निज़ाम चलता था, तीन पायदान से तो हमारा वास्ता पड़ ही चुका है, मसलन बॉटम में चिल्लर, फ़ील्ड वर्कर, वैसे प्यादे जैसे पाँच कर्टसी इरफान अहमद खान चंगेजी, हाय हाय करते घर में या अस्पताल में पड़े हैं। अगली पायदान के खास खलीफा एहसान कुरला को भूल गया जो पास्कल के बार के तेरे करतब की वजह से अभी भी अस्पताल में है, जो पता नहीं अभी कब उठकर पैरों पर खड़ा होगा। उसे नहीं भूला था, उसके अंजाम को भूल गया था। बहरहाल प्यादों से ऊपर अनिल विनायक उर्फ़ अनिल चिकना, एहसान कुरला उर्फ़ रिजवी, उमर सुल्तान वगैरह, और ऊपर की पायदान पर कुबेर पुजारी, अब और ऊँचे रखे खलीफा की खबर हमें अब लगी जो अपना नाम मिस्टर क्वीन बताता है और जो खुद को बिग बॉस बोलता है, यानी टॉप बॉस के हवाले से बचता जान पड़ता है। इस लिहाज से मिस्टर क्वीन के ऊपर कोई मिस्टर किंग भी होना चाहिए, क्या कहता है?
यही कि चोर की खबर लगी, चोर की माँ से हम अभी भी शायद अब न रहें। वजह? रात को मेरी जेकब परेरा से अपॉइंटमेंट है। शोहाब कुछ बोला? हाँ। मैं किधर था? ध्यान नहीं, बात करना शोहाब से, क्योंकि शाम को शोहाब की जगह तूने मेरे साथ चलना है। कहा। शोहाब बोलेगा न। बात करना, लेकिन जब दाव लगे, एक काम और करना। बोले तो? ज्वेलर का मोबाइल, विमल ने उसे फोन थमाया लौटा के आना, हमारे जितना काम आना था, आ चुका। ठीक। District Mumbai suburb zone five के डीसीपी का नाम बी आर पाटिल था, वो आईपीएस का टॉपर था, पुलिस में सीधा डीसीपी भर्ती हुआ था, इसलिए उस घड़ी अपने सामने मौजूद अधेड़ इंस्पेक्टर के मुकाबले में नौजवान था। डीसीपी ने आंख भरकर अपने सामने खड़े इंस्पेक्टर को देखा, फिर बोला, बैठो। कृतज्ञ भाव से इंस्पेक्टर अपने आला अफसर के सामने एक विजिटर्स चेयर पर स्थापित हुआ। महाडिक। डीसीपी बोला, Ramdas Mahadik. Yes sir. Chembur थाने में तैनात? Yes sir. जो जोन फाइव में आता है? Yes sir. As additional station house officer? Yes sir. Cooper compound क्या करने गए थे? उस अप्रत्याशित सवाल से इंस्पेक्टर गड़बड़ाया। उसने बेचैनी से पहलू बदला। वो जी वो, फिर हकलाता सा बोला, वो गए थे तो थानाध्यक्ष को खब करके क्यों नहीं गए थे? अपनी फील्ड मूवमेंट रोजनामचे में दर्ज करके क्यों नहीं गए थे? जी वो वो या किसी पर्सनल एरेंड पर थे? ऐसा था तो ड्यूटी आवर्स में क्यों था? इंस्पेक्टर ने फिर बेचैनी से पहलू बदला, अपने एकाएक सूख आए होठों पर जुबान फेरी। अभी तो वो इसी तथ्य से समझौता नहीं कर पा रहा था कि डीसीपी को उसकी सुबह की कूपर कंपाउंड की विजिट की खबर थी। जवाब दो भाई। सर, वो क्या है कि मेरे को उधर कुछ अनलॉफुल एक्टिविटीज की खबर लगी थी। कैसे? कैसे खबर लगी थी? एक गुमनाम काल के जरिए लगी थी सर। आप जानते ही हैं कि ऐसी काल्स थाने में आम आती है जो।
इंस्पेक्टर, उसी बात का जवाब दो जो तुमसे पूछी जाए, जवाब में दाएँ बाएँ की बातों को शामिल करने से परहेज रखो। Yes, sir. ऐसी कॉल थानाध्यक्ष को आती है या फ्रंट डेस्क पर तैनात ड्यूटी ऑफिसर को आती है, तुम्हें कैसे आ गई ऐसी कॉल? सर, अब आ गई तो मैं कैसे रोक सका था? मेरे से पूछ रहे हो? इंस्पेक्टर से जवाब देते न बना। पूछ रहे हो तो ठीक, नहीं रोक सकते थे, कॉल कहाँ आई? तुम्हारे मोबाइल पर या थाने की लैंडलाइन पर? लैंडलाइन पर, मेरे ऑफिस की लैंडलाइन पर। थानाध्यक्ष को खबर की। जजी, जी नहीं। ऐसी कोई गुमनाम टिप अगर इम्पोर्टेंट हो तो उसे थानाध्यक्ष के नोटिस में लाया जाता है, तुमने ऐसा किया। नहीं। वजह? मैं मैं जल्दी में था। क्यों जल्दी में थे? क्यों जल्दी में थे इतनी सुबह सवेरे की अपने इंचार्ज को खबर न कर सके? कमबख्त को ये भी मालूम था मैं सुबह सवेरे कूपर कंपाउंड गया था। कैसे मालूम था? खैर, डीसीपी आगे बढ़ा। गुमनाम कॉल में जिक्र आया था कि अनलॉफुल एक्टिविटीज की किस्म क्या थी? जी नहीं। नो प्रॉब्लम, तुमने वहां जाकर क्या जाना? वो जगह स्मगलर्स डेन थी? प्रोस्टिट्यूशन का अड्डा था? ड्रग्स डिस्ट्रीब्यूशन का ठिकाना था? कोई गैर कानूनी जुआघर चलता था वहां? क्या जाना अपनी अनअप्रूव्ड विजिट के जरिए? वो खामोश रहा, उसने जोर से थूक निगली। इंस्पेक्टर। इस बार डीसीपी का स्वर शुष्क हुआ, क्या तुम्हें जवाब के लिए बार बार प्रॉम्प्ट किया जाना पड़ेगा? इंस्पेक्टर फिर जवाब न दे सका, उसके गले की घंटी जोर से उछली, अगर ऐसी कोई पूर्व सूचना तुम्हें थी तो क्या भूल गए थे कि ऐसे मुहिम पर अकेला नहीं जाया जाता? सर, वहां वैसा कुछ नहीं था जैसे का आपने जिक्र किया। और इस हकीकत से तुम पहले से वाकिफ थे? इल्हाम हुआ था तुम्हें कि वहां ऐसा कुछ नहीं था? इंस्पेक्टर फिर गड़बड़ाया। ओके, तुम अपनी कहो, क्यों गए? क्या पाया? सर, पता लगा था कि वहां संदिग्ध किस्म के लोग पनाह पाते थे। मुमकिन है, कितने मिले? खामोशी। इंस्पेक्टर।
सर, तब तो कोई न मिला लेकिन खबर पक्की थी, वहाँ के बाशिंदों ने भी तस्दीक की थी कि अक्सर वहाँ लोग पनाह पाए थे। कैसे लोग? गुंडे बदमाश, मवाली और पनाह देने वाले भी ऐसे ही थे? नहीं। उन्होंने बोला नहीं, पनाह पाने वाले कौन थे? जी, बोला। क्या? एक बार में बात कंप्लीट किया करो। बोला, कैब ड्राइवर होते थे जो किसी वजह से घर नहीं पहुंच पाते थे, इसलिए ओवरनाइट वहां ठहर जाते थे, लेकिन मुझे उनकी बात पर यकीन नहीं था। मेरे ख्याल से वो जराइम पेशा लोग होते थे जिनको कवर अप के लिए कैब ड्राइवर बताया गया था। आखिर क्या फैसला किया तुम्हारे डीसीपी ने? एक क्षण को अपलक इंस्पेक्टर को देखा सुपीरियर जजमेंट ने। यूं वहां पनाह पाने वाले लोग कौन होते थे? गुंडे बदमाश या कैब ड्राइवर? सर, कोई मिला नहीं इसलिए इस बारे में कुछ कहना मुहाल था। ठीक। ऐसा कोई मिला नहीं इसलिए तुम लौट आए। नो, इंस्पेक्टर फिर बेचैन दिखाई देने लगा। लगता है डीसीपी उसे घूरता बोला कुछ और भी किया? कुछ भी जाना? जजी, जी हाँ, क्या? सर, कूपर कंपाउंड में आठ इमारतें थी जिनका एक मालिक बताया जाता था जो यहाँ से हजार किलोमीटर दूर सोनपुर में रहता था। मेरे को वो मनी लॉन्ड्रिंग का केस लगा था, वो दो नंबर का रोकड़ा ठिकाने लगाने का केस हो सकता था। इतनी पते की बात तुमने गुमनाम टेलीफोन कॉल से जानी? अब था तो ऐसा ही। ऐसी तफ्तीश तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट करता है, सीबीआई का इकोनॉमिक ऑफेंसेस विंग करता है, तुम क्यों वहां पहुंच गए? सर, मेरा इरादा टिप की तस्दीक करने का था और फिर उन महकमों को खबर करने का था। तो तुमने टिप की तस्दीक कर ली और उन महकमों को खबर कर दी? इंस्पेक्टर की जुबान जैसे फिर लॉक हो गई। वहां प्रॉपर्टी अटैचमेंट की धमकी छोड़कर आए, अल्टीमेटम छोड़कर आए कि दो दिन बाद फिर लौटकर आओगे और वहां मौजूद सबको गुंडा एक्ट के तहत गिरफ्तार कर लोगे। इससे तो नहीं लगता कि तुम्हारी आगे मुनासिब महकमों को खबर करने की मंशा थी? इंस्पेक्टर से जवाब देते न बना। दो दिन बाद भी अकेले ही जाते? खुद ही जो मिलता उसे गिरफ्तार कर लाते? वो खामोश रहा।
इंस्पेक्टर महाडिक, आज सुबह कूपर कंपाउंड जाकर वर्दी की आड़ में खुद तुमने ऐसे काम किए जिनकी तुमसे उम्मीद नहीं की जाती थी, जो तुम्हारी ड्यूटी का हिस्सा नहीं थे। लगता है तुम्हारी निष्ठा पुलिस के महकमे के साथ नहीं है, जहाँ से कि तुम तनख्वाह पाते हो, कहीं और ही है जहाँ से तुम शुक्राना पाते हो, गुलदस्ता थामते हो। सर, ऐसी कोई बात नहीं है। इंस्पेक्टर आवेश से बोला, जरूर नहीं होगी। डीसीपी शांत था, जरूर नहीं होगी, शायद मेरे से गलती हुई, गलती आखिर इंसान से ही होती है, जो कि डीसीपी भी हो सकता है, इंस्पेक्टर भी हो सकता है। डीसीपी एक क्षण ठिठका, फिर बोला, तुम हो ना? क्या? इंसान। सर, मैं समझा नहीं। नेवर माइंड। डीसीपी ने मेज के दराज से दो कागज निकाले और उसके सामने रखे, ये तुम्हारे लिए है, ओरिजिनल पास रखो, कॉपी पर रिसीव्ड के साइन करो। ये ये क्या है? तुम्हारा ट्रांसफर ऑर्डर है। जी। इत्मीनान से पढ़ना, कॉपी साइन करो। लेकिन लेकिन You are transferred to police headquarter with immediate effect. Sir. Sir. Please. ये ट्रांसफर टेम्परेरी है, बाद में तुम्हें ऐसी जगह पोस्ट किया जाएगा कि तुम कहोगे कि काश तुम पुलिस के महकमे में न होते। Hurry up now, receive the original and get out of my sight. Inspector ने यूं ट्रांसफर ऑर्डर रिसीव किया जैसे वो किसी करीबी रिश्तेदार की मौत की खबर हो। अगली और आखिरी कड़ी गैंग ऑफ फोर और बुक रीडर के द्वारा अतिशीघ्र प्रकाशित।